हेलो फ्रेंड्स, क्या आप एक ही Video देखकर Complete Microsoft Excel सीखना चाहते हैं? तो यह Video आपके लिए। इस Video में मैंने आपको Microsoft Excel बिल्कुल बिगिनर लेवल से एडवांस लेवल तक सिखाया है। साथ ही इस Video के अंदर मैंने आपको Microsoft Excel के जितने भी मेन्यूज़ होते हैं, उनके अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट ऑप्शन होते हैं, उन सभी को स्टेप बाय स्टेप सिखाया है। तो फ्रेंड, यदि आपने इस Video को शुरू से लेकर एंड तक देख लिया तो उसके बाद आप MS Excel को इतना अच्छा सीख जाएंगे कि आप किसी भी कंपनी में जहां भी एक्सेल की रिक्वायरमेंट है वहां पर काम करने के लिए बहुत अच्छे से तैयार हो जाएंगे। साथ ही फ्रेंड, मैंने आपको इस Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी मेन्यूज़ के टाइम स्टैम्प दिए हुए हैं, तो आप जिस भी मेन्यू के ऑप्शन को पहले सीखना चाहते हैं तो आप टाइम स्टैम्प पे क्लिक करना, आप डायरेक्ट Video के अंदर उस सेक्शन पे जंप कर जाएंगे और आप वहां से सीखना स्टार्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड देखिए, इतने बड़े Video को बनाने में मुझे काफ़ी मेहनत लगी होगी, तो आप यदि मुझे अप्रिशिएट करना चाहते हैं तो इस Video को एक लाइक कर दीजिए, और यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और फ्रेंड्स, इस Video को बनाने में मुझे काफ़ी मेहनत लगी, इसलिए मैं आपसे एक रिक्वेस्ट भी करूंगा कि इस Video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि इस Video को रैंक करने में हेल्प मिल सके। तो चलिए अब शुरू करते हैं। मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं micro solution. ओके फ्रेंड्स, तो एक्सेल सॉफ्टवेयर सीखना स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक्सेल के बारे में थोड़ी सी थियोरेटिकली जानकारी देना चाहूँगा। एक्सेल सॉफ्टवेयर माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के द्वारा बनाया गया माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस सॉफ्टवेयर पैकेज का ही एक सॉफ्टवेयर है। वैसे तो फ्रेंड्स, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के काफ़ी सारे वर्जन हैं, जैसे ऑफिस 2007, ऑफिस 2010, ऑफिस 2013, ऑफिस 2016 और ऑफिस 2019। लेकिन आप इस Video को देखने के बाद इनमें से ऑफिस के किसी भी वर्जन के एक्सेल में काम करना सीख जाएंगे। तो यदि आपके कंप्यूटर में इनमें से ऑफिस का कोई भी वर्जन है तो आपको इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब हम बात करते हैं एक्सेल का यूज़ कहाँ-कहाँ किया जा सकता है। तो एक्सेल का यूज़ उस हर जगह पर किया जा सकता है जहां भी मैनेजमेंट या अकाउंटिंग से संबंधित कोई भी काम किया जा रहा हो, जैसे स्कूल में स्टूडेंट का रिकॉर्ड मेंटेन करने में और फीस मैनेजमेंट में। अगर किसी कंपनी की बात करें तो एम्प्लॉय का रिकॉर्ड मेंटेन करने में, सेल परचेज रिकॉर्ड मेंटेन करने में और डिफरेंट टाइप की बैलेंस शीट बनाने में। तो यदि आप भी यह सभी काम सीखना चाहते हैं और एक्सेल की हेल्प से एक अच्छी job करना चाहते हैं तो बस आपको इस Video को बिना स्किप करे पूरा देखना है। तो चलिए अब प्रैक्टिकली सीखना स्टार्ट करते हैं। ओके फ्रेंड, तो अब मैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर आ चुका हूँ और यहाँ पर मैं बिना टाइम को गवाए सबसे पहले Microsoft Excel के सॉफ्टवेयर को ओपन करूँगा। तो यदि आप भी अपने कंप्यूटर में Microsoft Excel के सॉफ्टवेयर को ओपन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको अपने कीबोर्ड से विंडो बटन के साथ आर प्रेस करना है। तो विंडो बटन देखिए कहाँ पर होता है, अल्ट बटन के पास। तो उसके साथ मैंने क्या करा, आर को प्रेस करा, जिससे रन विंडो ओपन होगी। रन विंडो के अंदर आपको टाइप करना है एक्सेल। देख, देखिए मैंने यहाँ पर टाइप किया हुआ है एक्सेल। अब मैं ओके पर क्लिक कर दूंगा, इससे क्या होगा, एक्सेल सॉफ्टवेयर ओपन हो जाएगा।
तो यहाँ पर अब मैं क्या करूँगा, ब्लैंक वर्कबुक पर क्लिक करूँगा और देखिए एक्सेल सॉफ्टवेयर जो है वो ओपन हो चुका है। आप चाहें तो सर्च में जाकर भी एक्सेल को सर्च करके ओपन कर सकते हैं। ओके, अब देखिए फ्रेंड्स, एक्सेल के अंदर आपको बाय डिफ़ॉल्ट एक शीट मिलती है। तो देखिए यहाँ पर शीट वन दिखाई दे रही है आपको, शीट वन। अगर आप एक से ज़्यादा शीट लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको प्लस बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप प्लस बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने देखिए शीट टू आ गई है। ऐसे आप और भी शीट्स ले सकते हैं यहाँ से, तो इट्स योर चॉइस आप कितनी शीट लेना चाहते हैं। तो एक्सेल के अंदर आप जो भी काम करते हैं वो शीट में ही करते हैं, तो इसे क्या बोलते हैं, शीट बोलते हैं। एक्सेल शीट के नाम से भी जाना जाता है। इसे ही हम एक्सेल वर्कबुक के नाम से भी जानते हैं और इसे स्प्रेडशीट भी कहा जाता है। ओके, एक्सेल के अंदर अगर आप ऐसे आगे की ओर सेलेक्ट करते हैं, रोज़ कहलाती हैं। तो ये क्या है, रोज़। तो ये जो अगर हम ऊपर सेलेक्ट कर रहा हूँ, मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए सेलेक्ट करके, यह है वन नंबर की रो और यह है टू नंबर की रो, ठीक है, यह है थ्री नंबर की रो। तो इस तरफ ये क्या है, one two three four five, ये सब है रोज़। ओके, अगर आप ऊपर से ऐसे सेलेक्ट करते हैं तो कहलाता है कॉलम। ये क्या है, column, A column, B column, C column, D column, तो ये क्या है, कॉलम्स हैं। ओके, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आपके वाले एक्सेल के वर्जन में नंबर ऑफ कितनी रोज़ हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना है, कंट्रोल बटन को कीबोर्ड से दबाना है, सी टी आर एल बटन होता है कीबोर्ड पर, उसको दबाना है। उसके साथ आपको डाउन एरो की को दबाना है। जैसे आप डाउन एरो की को दबाएंगे कंट्रोल के साथ, तो देखिए आपके वाले वर्जन में जितनी भी नंबर ऑफ रोज होंगी वो आ जाएगी। फ्रेंड्स मैं देखिए एक्सेल का 2013 वर्जन यूज़ कर रहा हूँ, इसलिए देखिए यहाँ पर नंबर ऑफ रोज दिखाई दे रही है, वो है ten lakh forty eight thousand five hundred seventy six. हो सकता है आपके वर्जन में कम या ज़्यादा हो, इससे ये डिपेंड करेगा आपके वर्जन के ऊपर। अब अगर मुझे वापस से फर्स्ट वाली रो पर जाना हो तो उसके लिए मैं कीबोर्ड से कंट्रोल बटन के साथ अप एरो की को दबाऊंगा। तो जैसे मैं अप एरो की को प्रेस करूंगा तो देखिए मैं वन नंबर की रो पर आ जाऊंगा। ऐसे अगर आपको लास्ट कॉलम चेक करने के आपके वाले वर्जन में लास्ट कॉलम कितना है, तो उसके लिए आपको कंट्रोल के साथ राइट एरो की को दबाना है। तो जैसे आप राइट एरो की दबाएंगे तो देखिए यहाँ पर एक्स एफ डी तक ये क्या है, कॉलम्स है। ओके, अब मुझे शुरुआत में जाना है वापस फर्स्ट कॉलम पर, तो मैं इसके लिए लेफ्ट एरो की दबा रहा हूँ कंट्रोल के साथ, तो ये देखिए शुरुआत में आ गया। तो इस तरह से आप रो एंड कॉलम चेक कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यदि आप किसी एक बॉक्स को सेलेक्ट करते हैं, देखिए यहाँ एक बॉक्स बन गया, इसे बॉक्स नहीं कहते हैं, इसे कहते हैं सेल। एक्सेल के अंदर इसे सेल कहते हैं। तो इस सेल का क्या होता है, एक एड्रेस होता है। तो ऊपर से देखिए किस वाले कॉलम में है, ये बी कॉलम में है, और इधर से देखिए आप ये थ्री रो पर है, तो इसका, इस सेल का एड्रेस कहलाएगा बी थ्री। अगर मैं यहाँ रखूँ तो कहलाएगा डी फाइव, अगर मैं यहाँ रखूँ तो कहलाएगा सी एट। अगर आप एक साथ काफ़ी सारी सेल्स को सेलेक्ट कर लेते हैं तो इसका देखिए एड्रेस कैसे बनेगा। अब देखिए सेलेक्ट कैसे करूँगा मैं, यहाँ पर सेल के बीच में ले जाऊँगा माउस के पॉइंटर को और बटन दबाकर ऐसे खींचूंगा तो क्या होगा, सेलेक्ट हो जाएगा। अब अगर मुझे इस सेलेक्ट किए गए एरिया का एड्रेस निकालना है तो एड्रेस कहलाएगा, कहाँ से स्टार्ट है, बी वाले कॉलम से थ्री वाले रो से स्टार्ट है, तो बी थ्री से और जी थर्टीन तक, बी थ्री से जी थर्टीन तक ये इसका एड्रेस कहलाएगा। अगर मैं ऐसे सेलेक्ट कर लूँ तो अब कहलाएगा ये एच टू से एच फिफ्टीन, ठीक है। इस तरह से इसका एड्रेस हम निकालते हैं, तो इसे क्या कहते हैं, सेल कहते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया था कि एक्सेल का यूज़ आप अकाउंटिंग में, कैलकुलेशन में करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम अगर कैलकुलेशन वगैरह करना चाहते हैं, बेसिक कैलकुलेशन कैसे करते हैं, तो उसके लिए देखिए मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस सेल के अंदर थ्री टाइप कर दिया, इधर मैंने आगे बढ़ाया। देखिए आगे बढ़ाने के लिए चाहे तो आप जो एरो कीज़ होती हैं कीबोर्ड पर, टॉप डाउन लेफ्ट राइट, उनका यूज़ कर सकते हैं, या टैब बटन कीबोर्ड से आप प्रेस करेंगे तो टैब बटन से भी ये आगे बढ़ जाता है। लेकिन अगर आपको अगर इसको ऊपर नीचे ले जाना है तो आपको कीबोर्ड पर एरो कीज़ का यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। चाहे तो आप माउस के क्लिक से भी कर सकते हैं, आप माउस से जहाँ क्लिक करेंगे वहाँ पर ही सेलेक्ट हो जाएगा। बट मैं कीबोर्ड का यूज़ कर रहा हूँ तो मैंने यहाँ पर राइट की दबाया तो ये आगे बढ़ गया। अब मैं इसमें फाइव एंटर कर देता हूँ। अब देखिए यहाँ पर मैं क्या करूँगा, थ्री और फाइव का टोटल लगाकर आपको दिखाऊंगा, यानी यहाँ पर मैं सम करूँगा। तो एक्सेल के अंदर अगर आप कोई भी फॉर्मूला अप्लाई करना चाहते हो तो उससे पहले आपको इक्वल का साइन लगाना है, इज इक्वल टू लगाना है, यानी आप इसे बराबर कहते हैं हिंदी में, तो आपको ये लगाना है। अगर आप ये नहीं लगाएंगे, ये सिंबल नहीं लगाएंगे, तो आपका जो भी फॉर्मूला है वो एक टेक्स्ट बनकर रह जाएगा। तो आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि एक्सेल में अगर आप कोई भी फॉर्मूला अप्लाई करना चाहते हैं तो उससे पहले आपको इज इक्वल टू लगाना कंपलसरी है। अब देखिए क्या करूँगा मैं, अब मुझे थ्री और फाइव का टोटल निकालना है, तो सबसे पहले मैं यहाँ पर क्लिक कर दूंगा। जैसे ही मैंने यहाँ पर क्लिक करा तो ऑटोमेटिक इस सेल का एड्रेस यहाँ पर लिख गया। देखिए सी सिक्स आ गया। चाहे तो आप टाइप भी कर सकते थे खुद से। उसके बाद आपको अपने कीबोर्ड से प्लस बटन दबाना है, तो मैंने भी प्लस बटन दबा दिया। उसके बाद मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ और अब मैं एंटर कर दूंगा, तो ऑटोमेटिक सी सिक्स में और डी सिक्स में जो भी है उनका एड यहाँ पर आ जाएगा, यानी एडिशन देखिए यहाँ पर आ गया है। तो इस तरह से आप एडिशन वगैरह कर सकते हैं। अब मान लीजिए आपको सब्ट्रैक्शन करना हो, यानी एट में से मैं देखिए फोर माइनस करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं चलिए मैं दोबारा लिख देता हूँ। यहाँ पर मैंने लिख दिया फिफ्टीन, फिफ्टीन माइनस एट मैंने यहाँ पर, यहाँ मुझे शो करना है। तो उसके लिए मैं सबसे पहले तो इक्वल लगाऊंगा, फिर मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, फिर मैंने कीबोर्ड से माइनस का साइन लगाया, उसके बाद मैंने यहाँ पर क्लिक करा और कीबोर्ड से एंटर कर दिया। देखिए यहाँ पर क्या आ गया, सेवन आ गया। तो ऐसे आप कोई भी अर्थमेटिक सिंबल का यूज़ करके आप क्या कर सकते हैं, कैलकुलेशन कर सकते हैं। जैसे देखिए मुझे 500 का 5% निकालना हो, 500 का क्या 5% यहाँ पर निकालना है। देखिए निकाल के दिखाता हूँ मैं आपको। सबसे पहले इक्वल लगाऊंगा, इसका किसका 500 का कितना 5%, तो परसेंट निकालने के लिए आपको पहले तो किसका वो मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया भाई 500 का, फिर इंटू का साइन, फिर कितना मैं बोल रहा हूँ 5%, फिर डिवाइडेड, फिर मैंने लगा दिया हंड्रेड और फिर मैंने एंटर कर दिया। तो देखिए 500 का 5 परसेंट कितना होता है, 25 होता है। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप यहाँ पर देखिए कोई भी कैलकुलेशन कर सकते हैं, आप डिवाइड कर सकते हैं। ये सब काम आप यहाँ पर अगर इसे एज ए बेसिक कैलकुलेशन के रूप में यूज़ लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। अब मैं यहाँ पर आपको एक एग्जाम्पल दिखाता हूँ जिससे आपको ये पता लग जाएगा कि इन फॉर्मूलाज का यूज़ आप कैसे कर सकते हैं एक्सेल के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको एक एग्जाम्पल दिखाता हूँ। एग्जाम्पल के लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मान लीजिए किसी स्कूल के अंदर में टेंथ क्लास के लिए, यानी टेंथ क्लास में जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, एक रिजल्ट तैयार कर रहा हूँ। यहाँ पर एक डेटाबेस तैयार कर रहा हूँ, एक एक्सेल शीट तैयार कर रहा हूँ जिसके अंदर मैं स्टूडेंट का डेटा को अरेंज करके रखना चाहता हूँ। अब मान लीजिए मेरे पास एक पेपर पर एक शीट है जिसमें स्टूडेंट के नाम हैं, उनके रोल नंबर हैं, उनके जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उनके मार्क्स हैं। अब मुझे क्या करना है, इसके अंदर एक ऐसा टेम्पलेट तैयार करना है जिसमें टोटल मार्क्स आ जाएं, उनकी परसेंटेज आ जाए और रिजल्ट शो हो जाए। तो देखिए एक्सेल में इस काम को कैसे करूँगा मैं। तो एक्सेल में इस काम को करने के लिए पहले मैं क्या करूँगा, टेम्पलेट तैयार कर लूँगा, यानी परफॉर्मा तैयार कर लूँगा। तो यहाँ पर पहले मैं कर लेता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर क्या करा, जो ए नंबर का कॉलम है इसमें मैंने लिखा सीरियल नंबर, उसके बाद है स्टूडेंट नेम, फिर है रोल नंबर, फिर Hindi marks, English marks, maths marks, science marks, social science marks, total marks, percentage और रिजल्ट। लेकिन आप यहाँ पर एक चीज़ नोटिस करना, देखिए मैं इसको पहले जूम कर देता हूँ, थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेता हूँ। थोड़ा सा जूम करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल बटन को दबा के रखना है। उसके बाद जो माउस में बीच में व्हील होता है, जो स्क्रॉल व्हील होता है, उसको आपको आगे की ओर बढ़ाना है जिससे जूम हो जाएगा, ठीक है। तो मैंने इसको थोड़ा सा जूम कर लिया। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आप एक चीज़ नोटिस कर रहे होंगे कि यहाँ पर देखिए स्टूडेंट नेम लिखा हुआ है जो कि पूरा नहीं दिखाई दे रहा है, ऐसे यहाँ पर हिंदी मार्क्स लिखा हुआ है जो कि पूरा नहीं दिखाई दे रहा। तो आपको कॉलम की साइज़ बढ़ाना पड़ेगा। कॉलम की साइज़ आप चाहें तो मैनुअली एक एक कॉलम की साइज़ बढ़ा सकते हैं, कुछ इस तरह से करना पड़ेगा आपको। आपको दोनों कॉलम के बीच में अपने माउस का पॉइंटर रखना है, उसके बाद आपको माउस का बटन दबा के इसे आगे की ओर बढ़ाना है, इससे क्या होगी, साइज़ बढ़ जाएगी। देखिए कॉलम की साइज़ बढ़ गई, बट ये एक अच्छा तरीका नहीं है। मैं आपको एक तरीका और बताता हूँ जिससे आप एक साथ ही सभी कॉलम की साइज़ को बढ़ा सकते हैं और ये जो टेक्स्ट है उसके अंदर बिल्कुल फिट हो जाएगा। उसके लिए देखिए आपको क्या करना है। उसके लिए देखिए आपको क्या करना है, पहले तो सभी को एक साथ सेलेक्ट कर लेना है जिन भी कॉलम की आपको साइज़ बढ़ानी है। अब देखिए इसके बाद मैं क्या करूँगा, होम मेन्यू के अंदर इस फॉर्मेट ऑप्शन के अंदर जाऊँगा और यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है ऑटो फिट कॉलम विड्थ, मैं इस पर क्लिक करूँगा। जैसे ही मैंने इस ऑप्शन पर क्लिक करा तो आप नोटिस करिए ऑटोमेटिक सब सेट हो चुके हैं। अब मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, मैंने कंट्रोल बटन दबाया कीबोर्ड से, थोड़ा सा इसे फिट कर दिया ताकि ये एकदम सामने ही रहे हमारे। अब देखिए यहाँ पर है सीरियल नंबर। अब अगर यहाँ पर आप सीरियल नंबर को एंटर करना चाहते हैं तो देखिए मैं आपको एक तरीका बताता हूँ। आपको बार बार ऐसे वन टू थ्री ऐसे लिखने की ज़रूरत नहीं है।
अगर आप कंटिन्यूसली सीरियल नंबर चाहते हैं तो आपको केवल वन और टू लिखना है, ओनली आपको वन और टू लिखना है। उसके बाद आप इन दोनों को सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद देखिए सेलेक्ट कैसे करते हैं, पहले तो आपको उस पर भी ध्यान देना है। सेलेक्ट करने के लिए आपको अपने माउस का पॉइंटर सेल के बिल्कुल बीच में रखना है और उसके बाद आपको नीचे खींचना है। जैसे आप नीचे खींचेंगे तब सेलेक्ट होगा, ठीक है। अब सेलेक्ट आपने कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद आप अपने माउस के पॉइंटर को इस कोने पे ले जाएं जहाँ पर ये आपको एक छोटा सा डॉट दिखाई दे रहा है, आपको इस कोने पर ले जाना है। उसके बाद आपको अपने माउस का बटन दबाकर फिर नीचे की ओर खींचना है। तो आप जितना नीचे खींचेंगे उतने ही ऑटोमेटिक यहाँ पर देखिए सीरियल नंबर आ जाएंगे। तो देखिए नाइन तक सीरियल नंबर आ गए। मैं थोड़ा सा एक टेन तक बढ़ा देता हूँ, तो मैंने यहाँ पर टेन तक सीरियल नंबर ले लिए। तो इससे देखिए बेनिफिट क्या हुआ कि हमें मैनुअली टाइप नहीं करना पड़ा। ऐसे देखिए अगर आपको कहीं पर मंथ लिखना हो, जैसे मैंने यहाँ पर जनवरी लिखा, जनवरी के लिए मैंने लिखा जे ए एन ओनली। अब देखिए आगे के मंथ्स अगर आपको कंटिन्यूसली चाहिए तो बस आप ऐसे ही कोने पर माउस का पॉइंटर ले जाएं, जब आपका प्लस छोटा प्लस में बदल जाए तब आप माउस के बटन से ऐसे खींच लीजिए, आगे के मंथ्स अपने आप आ जाएंगे। देखिए आ गए। ऐसे अगर आप संडे मंडे कहीं आपको ज़रूरत पड़ रही है तो देखिए वीक डेज को भी आप ऐसे कर सकते हैं। लेकिन मैं लिख देता हूँ पहले पूरा संडे। अब अगर आपको कंटिन्यूसली आगे वीक डेज को प्रिंट करना है तो बस आप सेल को सेलेक्ट करिए, कोने पर माउस का पॉइंटर ले जाइए, छोटा प्लस बदलेगा, फिर खींच लीजिए। देखिए automatic Sunday Monday Tuesday Wednesday आ गया। तो इस तरह से आप कहीं पर भी सीरियल नंबर और इन चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं और ऑटोमेटिक ये आगे का अपने आप आ जाता है, अपने आप फील हो जाता है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर सीरियल नंबर तो लिख दिया है। अब देखिए यहाँ पर आएगा स्टूडेंट नेम, तो स्टूडेंट नेम अभी फ़िलहाल मैं ए लिख देता हूँ। उसके बाद रोल नंबर स्टूडेंट का कुछ लिख देता हूँ, मैंने वन जीरो वन लिख दिया। हिंदी के मार्क्स आएंगे इसमें, इसमें आएंगे इंग्लिश के मार्क्स, इसमें आएंगे मैथ्स के मार्क्स, साइंस के मार्क्स, सोशल साइंस के मार्क्स और टोटल मार्क्स। अब देखिए मैं आपको एक बात बताता हूँ, जहाँ टोटल मार्क्स है ना, यहाँ पर मुझे ऑटोमेटिक चाहिए कि यहाँ पर मैं जैसी मार्क्स फीड करूँ Hindi, English, maths, science, social science के, तो टोटल मार्क्स में अपने आप टोटल लग जाए। तो अगर आप अपने आप टोटल चाहते हैं, आपके पास देखिए एक शीट है, आपके हाथ में एक शीट है जिसमें स्टूडेंट्स का सीरियल नंबर है, स्टूडेंट का नाम है, रोल नंबर है और उसके मार्क्स है। लेकिन टोटल मार्क्स आपको कैलकुलेटर से कैलकुलेट करके फीड करने पड़ते हैं अगर ये एक्सेल सॉफ्टवेयर नहीं होता। लेकिन एक्सेल में अगर हम काम कर रहे हैं तो कैलकुलेटर की कोई ज़रूरत नहीं है, हम यहाँ पर एक फॉर्मूला लगा लेंगे, हम तो केवल मार्क्स को फीड करेंगे, अपने आप यहाँ पर टोटल लग जाएगा, परसेंटेज आ जाएगी और उसका रिजल्ट शो हो जाएगा। बस हमें तो एक एक बार इनमें फॉर्मूला पुट करना है। कैसे करना है तो वही मैं आपको सिखा रहा हूँ, ध्यान से सीखिए, ठीक है। तो टोटल निकालना अभी मैंने आपको एक सिंपल तरीके से सिखाया था, प्लस करके दिखाया था ना टोटल निकालना, लेकिन यहाँ पर हम एक फॉर्मूला का यूज़ करेंगे और वो है सम का फॉर्मूला।
तो कोई भी फॉर्मूला आपको लगाना है, सबसे पहले आपको लगाना है इक्वल। मैंने इक्वल लगा दिया। इक्वल लगाते ही फॉर्मूला बार जो यहाँ पर है वो एक्टिवेट हो जाती है। इसके बाद टाइप करना है सम। देखिए मैंने टाइप करा सम, फिर मैंने ब्रैकेट स्टार्ट करा। ब्रैकेट स्टार्ट करने के बाद आप ये ध्यान दीजिए कि आपको टोटल कहाँ से कहाँ तक लगाना है, यानी हिंदी के मार्क्स से लेकर सोशल साइंस के मार्क्स तक का आपको टोटल यहाँ पर शो करना है। तो मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक सेलेक्ट कर लिया। कैसे करा, पहले यहाँ क्लिक करा, यहाँ पर क्लिक करने के बाद बीच में माउस का पॉइंटर ले जाकर ऐसे खींच रहा हूँ मैं, कोने से नहीं खींच रहा हूँ, कभी भी कोने से नहीं खींचना है, कोने से तब खींचना है जब आपको एक ही फॉर्मूला बार बार अप्लाई करना है तभी खींचना है। लेकिन अभी हम क्या कर रहे हैं, सेलेक्ट कर रहे हैं, तो सेलेक्ट बीच में से खींचना है, ठीक है। बीच में से हम ऐसे आगे की ओर बढ़ा रहे हैं तो ये यहाँ तक आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सेल का एड्रेस भी आ गया डी टू से लेकर एच टू तक। तो आप चाहें तो टाइप भी कर सकते थे डी टू और एच टू तक का टोटल हमें यहाँ पर शो करना है। फिर मैंने ब्रैकेट को क्लोज कर दिया और एंटर कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर अभी जीरो क्यों आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर अभी कोई मार्क्स नहीं है। चलिए मैं आपको इसी फॉर्मूले को यहाँ पर अलग से लगा कर दिखाता हूँ। देखिए नीचे मैंने यहाँ पर लिखा फाइव, यहाँ पर लिखा सिक्स। अगर मुझे यहाँ पर इन दोनों का टोटल चाहिए तो क्या करूँगा, अभी मैंने आपको सिखाया, सबसे पहले इक्वल, फिर आपको टाइप करना है सम, फिर आपको ब्रैकेट स्टार्ट करना है। फिर देखिए यहाँ पर आप चाहें तो मैनुअली भी टाइप कर सकते हैं, मैंने आपको बताया था सेलेक्ट करके अभी, तो अब मैं मैनुअली टाइप कर देता हूँ। तो यहाँ पर एड्रेस क्या बनेगा, ई थर्टीन, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ई थर्टीन। फिर कोलोन लगाना है आपको शिफ्ट के साथ। देखिए शिफ्ट के साथ आप ये यहाँ पर एल के पास सेमी कोलोन और कोलोन होता है, तो मैंने कोलोन यहाँ पर शिफ्ट के साथ दबाया बटन तो कोलोन लग गया। उसके बाद हम क्या लिखेंगे, एफ थर्टीन, तो एफ थर्टीन लिख दिया। तो फ्रेंड्स इतना करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे लिखने से बेटर मैं आपको जो बता रहा था वो यही है। आप क्या करें, सेलेक्ट कर लें, लिख कर भी कर सकते हैं बट सेलेक्ट कर लें, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद आप ब्रैकेट क्लोज कर दें और उसके बाद मैंने एंटर कर दिया, तो देखिए यहाँ पर इलेवन आ गया। ऐसे यहाँ पर जीरो आ रहा है, अभी यहाँ पर भी टोटल आ जाएगा। इसे मैं डिलीट कर देता हूँ। तो चलिए टोटल मैंने यहाँ पर फॉर्मूला लगा लिया। अब इस फॉर्मूले को मैं चाहता हूँ कि नीचे भी अप्लाई हो जाए, मुझे यहाँ पर बार बार फॉर्मूला नहीं लिखना पड़े, क्योंकि अभी मैंने फॉर्मूला केवल यहाँ लगाया है, यहाँ पर फॉर्मूला अपने आप आ जाएगा। कैसे, देखिए मैंने यहाँ पर क्लिक करके इसे सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद मैं अपना माउस का पॉइंटर इस छोटे वाले डॉट पर ले जाऊँगा और यहाँ से मैं आगे की ओर बढ़ाकर ऐसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए क्या आ गया, फॉर्मूला यहाँ तक देखिए फॉर्मूला अप्लाई हो गया और जीरो जीरो इसलिए दिखाई दे रहा है क्योंकि अभी हमने मार्क्स नहीं डाले। तो अब देखिए मैं यहाँ पर आपको मार्क्स को एंटर करके दिखाता हूँ ताकि मैं आपको बता पाऊँ कि यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिक टोटल लग जाएगा। मान लीजिए मेरे पास कोई एक शीट है जिसमें मैं मार्क्स को देखकर एंटर कर रहा हूँ, टोटल अपने आप होता जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं ये सब मार्क्स को एंटर कर देता हूँ।
ठीक है, तो यहाँ पर देखिए आप नोटिस करिए ऑटोमेटिक टोटल मार्क्स आ गए हैं। ठीक है, कैसे हो पाया ये? फॉर्मूले की वजह से। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, रोल नंबर, मैंने दूसरा रोल नंबर डाला आगे का, और उसके जो हिंदी के मार्क्स हैं वो मैं यहाँ पर एंटर कर दूंगा। और तो देखिए टोटल अपने आप लगता जा रहा है, कितना मेरे लिए काम आसान हो गया है। बस मुझे तो मार्क्स एंटर करने और टोटल अपने आप लग गया है। तो देखिए हुआ ना यहाँ पर हमें बेनिफिट। तो देखिए एक्सेल का यही यूज़ है, एक्सेल टाइम को बहुत बचाता है। और हम इस शीट को सेव करके रख लेंगे, चाहे तो हम इसका प्रिंट निकाल सकते हैं बाद में। अब देखिए यहाँ पर आगे मुझे अगर परसेंटेज निकालनी हो तो कैसे निकालूंगा। परसेंटेज निकालने के लिए भी सबसे पहले आपको इक्वल लगाना पड़ेगा। अब आपको एक बात मालूम होगी कि परसेंटेज टोटल पर डिपेंड करती है, तो टोटल किस सेल के अंदर है, फर्स्ट टोटल इस सेल के अंदर है ना, तो मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया। इसके बाद आपको डिवाइड का साइन लगाना है। इसके बाद आपके जो मार्क्स है टोटल कितने में से आए हैं, तो मैं यहाँ मान लेता हूँ 500 में से आए। इसके बाद इंटू हंड्रेड, तो ये क्या है, परसेंटेज निकालने का एक्चुअल फॉर्मूला है। ठीक है, तो आप यहाँ पर ये डिपेंड करेगा कि आपके आउट ऑफ मार्क्स कितने में से आए, उस हिसाब से आपकी परसेंटेज निकलेगी। तो मैंने यहाँ पर फाइव सब्जेक्ट्स लिए थे और जितने भी मार्क्स हैं मैं हंड्रेड में से मान के चल रहा हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पर फाइव हंड्रेड ले लिया। अब मैं एंटर कर देता हूँ, तो यहाँ पर देखिए सेवेंटी वन आ गया है। अब मैं इसी फॉर्मूले को यहाँ सब के लिए अप्लाई करना चाहता हूँ, तो अभी मैंने आपको तरीका बताया था, इसके लिए जो तरीका बताया था वही इसके लिए भी है। यहाँ पर क्लिक करा और यहाँ कोने पर माउस का पॉइंटर ले जाऊंगा और नीचे खींच लूंगा, तो मुझे बार बार फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आगे की परसेंटेज देखिए अपने आप लगती जाएगी। यहाँ पर देखिए रिजल्ट के लिए भी मैं आपको एक बेसिक फॉर्मूला लगाकर दिखाता हूँ और आगे चल के मैं आपको इसी फॉर्मूले को डिफरेंट तरीके से लगाकर भी दिखाऊंगा। बट अभी देखिए हम यहाँ पर अगर ये रिजल्ट शो कराना चाहते हैं कि थर्टी तक किसी की परसेंटेज है तो वो पास कहलाए, थर्टी से कम है तो वो फेल कहलाए, या ऑटोमेटिक ये डिसाइड हो जाए थर्टी से ज़्यादा है तो पास, थर्टी से कम है तो फेल। क्राइटेरिया आप अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं। तो देखिए मैंने सबसे पहले इक्वल लगाया, दिखाई दे रहा है आपको? देखिए यहाँ पर सबसे पहले मैंने इक्वल लगा लिया। इक्वल लगाने के बाद मैंने लिखा इफ़, इसके बाद ब्रैकेट स्टार्ट करना है। ब्रैकेट स्टार्ट करने के बाद ये जो रिजल्ट है वो परसेंटेज पर डिपेंड करेगा। तो यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ क्योंकि जो फर्स्ट परसेंटेज है वो जिस सेल के अंदर है वो यहाँ पर है, तो मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया। उसके बाद मैंने यहाँ एक लॉजिक बनाया कि जो परसेंटेज है वो अगर ग्रेटर देन है या इक्वल है किसके, थर्टी के, तो एक कोमा नीचे लगाया, डबल इन्वर्टेड कोमा में मैंने लिख दिया पास, ठीक है। फिर मैंने एक कोमा नीचे लगाया, फिर डबल इन्वर्टेड कोमा में मैंने लिख दिया फेल, ठीक है। फिर डबल इन्वर्टेड कोमा मैंने बंद कर दिया और एक ब्रैकेट क्लोज कर दिया। तो देखिए फॉर्मूला ये कह रहा है कि अगर परसेंटेज इस वाले जो ये कॉलम है, इस कॉलम में जो भी परसेंटेज आएगी, ठीक है, परसेंटेज वाला कॉलम है, इन सेल्स के अंदर जो भी परसेंटेज आएगी, अगर वो परसेंटेज थर्टी से ज़्यादा हुई या थर्टी तक भी हुई तो पास प्रिंट करेगा, नहीं तो इससे कम होने पर फेल प्रिंट करेगा। आप फॉर्मूला यहाँ पर नोट कर लेना। अब मैं एंटर कर देता हूँ तो देखिए यहाँ पर पास आ गया। पास क्यों आ गया? क्योंकि ये थर्टी से ज़्यादा है। अब देखिए मैं इसको आगे खींच के सबके लिए अप्लाई कर देता हूँ।
देखिए बाकियों के लिए फेल आ रहा है क्योंकि अभी जो यहाँ पर परसेंटेज है वो जीरो है और जीरो मतलब थर्टी से कम, थर्टी से कम मतलब फेल। अब यहाँ पर देखिए हम आगे और रिकॉर्ड एंटर कर लेते हैं। तो कुछ इसी तरीके से रिकॉर्ड एंटर होते जाएंगे और ये जो मैंने यहाँ पर टेम्पलेट बनाई है मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगी। अगर मेरे पास एक शीट है, उस शीट में देखकर मेरे को अगर टोटल निकालना पड़ता कैलकुलेटर से या परसेंटेज निकालनी पड़ती तो काफ़ी मेहनत लगती, तो मैंने उसके लिए एक एक्सेल शीट तैयार कर ली है। तो इस तरह से नॉट ओनली इसी काम के लिए आप बहुत सारे डिफरेंट टाइप के वर्क्स के लिए इस तरह की शीट तैयार कर सकते हैं जिसमें आप डिफरेंट टाइप के फॉर्मूले लगा सकते हैं। अब जैसे जैसे आप इस Video में आगे बढ़ते जाएंगे मैं आपको और एग्जांपल देता जाऊंगा कि कैसे आप एक्सेल के अंदर काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं बाकी के रिकॉर्ड को भी फीड कर देता हूँ। ओके फ्रेंड्स, तो देखिए यहाँ पर मैंने इस शीट के अंदर कंप्लीट एंट्री कर दी है। अब देखिए यहाँ पर इस शीट को मैं आपको डिज़ाइन करके दिखाऊंगा और साथ ही मैं होम टैब या Home Menu का यूज़ करूँगा और इसके अंदर जितने भी ऑप्शन है मैं आपको यूज़ करना सिखाऊंगा कि कैसे आप अपनी एक्सेल शीट के अंदर इन ऑप्शंस का यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए सबसे पहले मैं आपको जो बता रहा हूँ वो ये है कि अगर आप अपनी इस टेबल को, मतलब अभी देखिए ये टेबल फॉर्मेट में जो आपको दिखाई दे रहा है डाटा, एक्चुअल में आपको बॉर्डर्स नहीं दिखाई दे रही और बॉर्डर्स नहीं दिखाई देने की वजह से ये प्रॉपर टेबल नहीं लग रहा, ठीक है। तो प्रॉपर टेबल बनाने के लिए इसको इसके चारों तरफ बॉर्डर्स लगाने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले अपनी शीट में डेटा को सेलेक्ट कर लेना है। तो डेटा सेलेक्ट करने के लिए आपको फर्स्ट सेल पर रखना है, कोने पर रखना है, जैसे मैंने रख लिया सीरियल नंबर के ऊपर, और बीच में माउस का क्लिक करके मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया। आफ्टर सेलेक्टिंग मैंने क्या किया कि यहाँ पर देखिए आपको ये बॉर्डर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, होम टैब के अंदर हूँ मैं, और यहाँ पर देखिए ये आपको बॉर्डर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसके कोने पर क्लिक करूंगा और यहाँ से देखिए ऑल बॉर्डर का आपको ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर मैं क्लिक करूंगा। जैसे मैंने इस पर क्लिक करा तो देखिए यहाँ पर ये बॉर्डर अप्लाई हो चुकी है और कितना अच्छा लग रहा है ये। आप टेबल पूरा प्रॉपर जैसे टेबल का फॉर्मेट होता है वैसा ही ये हमारी शीट दिखाई दे रही है। अब इसके अंदर आपको और भी काफ़ी सारे बॉर्डर लगाने के ऑप्शन मिल जाएंगे, तो यहाँ पर जैसा नाम लिखा हुआ है वैसा ही काम हो जाएगा। तो एक बार आप ट्राई करके देखना, आपको समझ में आ जाएगा। अब जैसे यहाँ पर और भी ऑप्शन है, जैसे आपको इसे बोल्ड करना हो, यहाँ पर ये जो हमने रो सेलेक्ट करी ऊपर, इसका जो डेटा है अगर इसे आपको डार्क करना है तो यहाँ से आप बी पर क्लिक कर दें, इससे बोल्ड हो जाएगा। अगर आप तिरछा करना चाहते हैं तो उसके लिए आप इटैलिक पर क्लिक कर दें, तिरछा हो जाएगा, बट मैं नहीं कर रहा। वापस मैंने क्लिक करा तो हट गया। आप अंडरलाइन लगाना चाहते हैं कहीं टेक्स्ट के नीचे तो आप सेलेक्ट करके अंडरलाइन लगा सकते हैं। देखिए अंडरलाइन लग गई, तो यहाँ से आप कुछ इस तरह से कर सकते हैं। तो अंडरलाइन मैं हटा देता हूँ सेलेक्ट करके, तो अंडरलाइन मैंने हटा दी। बाकी कुछ बेसिक ऑप्शन है जैसे कट कॉपी पेस्ट, इन्हें आई थिंक आप जानते होंगे। जैसे अगर आपको कोई डाटा कहीं से हटाकर दूसरी जगह ले जाना है, जैसे मान लीजिए पहले तो मैं आपको कॉपी करके दिखाता हूँ। यहाँ पर जो नेम लिखे हैं इनकी मुझे ज़रूरत है दूसरी जगह पर, तो मैंने नाम्स को सेलेक्ट कर लिया है। सेलेक्ट करने के बाद मैंने यहाँ पर कॉपी पर क्लिक करा। कॉपी पर क्लिक करने के बाद मुझे जहाँ भी ले जाना है, जैसे मान लीजिए नीचे रखना है, तो मैंने यहाँ पर क्लिक करा और उसके बाद पेस्ट कर दिया। तो पेस्ट करने से क्या होगा, वो नेम कॉपी होकर यहाँ पर आ गए। देखिए आ गए। तो इस तरह से आप कॉपी कर सकते हैं। देखिए कट में क्या होता है कि आप उस डेटा को हटाकर दूसरी जगह ले जा सकते हैं। जैसे मान लीजिए इसको ही मैं यहाँ पर नहीं, यहाँ पर रखना चाहता हूँ, तो मैंने सेलेक्ट करा, यहाँ से कट किया, कट करने के बाद यहाँ पर रखा और यहाँ से पेस्ट कर दिया। तो पेस्ट करते ही देखो यहाँ पर आ गया। तो कट और कॉपी में एक डिफरेंस है, कॉपी में डेटा वहाँ पर भी रहता है जहाँ से हमने कॉपी करा है, दूसरी जगह पर लाने के लिए आप पेस्ट करेंगे। कट में वो डेटा वहाँ से हट जाता है और दूसरी जगह आ जाता है, और लाने के लिए तो हमें पेस्ट करना ही पड़ेगा। तो इसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, इसलिए मैं इसे वापस सही कर देता हूँ। इसके बाद देखिए एक बहुत ही ज़्यादा कमाल का ऑप्शन है जिसका नाम है फॉर्मेट प्रिंटर, और ये बहुत ही काम आता है। कैसे, जैसे देखिए यहाँ पर स्टूडेंट नेम मैंने सेलेक्ट किया हुआ है और मैंने इस पर कोई कलर अप्लाई किया, जैसे बैकग्राउंड में कलर आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ से मैंने येलो कलर अप्लाई किया और इसका जो टेक्स्ट का कलर है वो यहाँ से बदल सकते हैं। टेक्स्ट का कलर मैं ब्लैक ही कर देता हूँ, येलो पर ब्लैक अच्छा लगता है। तो यहाँ से आप टेक्स्ट का कलर बदल सकते हैं और यहाँ से आप बैकग्राउंड कलर चेंज कर सकते हैं। ये बात आपको ध्यान रखनी है, ये बैकग्राउंड कलर चेंज करने के लिए, टेक्स्ट कलर चेंज करने के लिए। अब देखिए यहाँ पर जो आपने स्टाइल अप्लाई करी है, कलर चेंज करा है बैकग्राउंड का और आपने टेक्स्ट का कलर चेंज करा है। टेक्स्ट का कलर मैंने ब्लैक ही रखा है, आपने अगर और कोई अदर कलर रखा हो तो इसका मतलब ये हो गया कि आपने टेक्स्ट का कलर चेंज करा है। अब अगर आपको हिंदी मार्क्स में, इंग्लिश मार्क्स में, मतलब इन टेक्स्ट का कलर भी और इनकी स्टाइल भी बिल्कुल ऐसी ही करनी है जैसे आपने यहाँ पर करी है, ठीक है। वैसे तो आप इस काम को सेलेक्ट करके भी कर सकते थे, बट देखिए बीच में कहीं पर आपको सेम स्टाइल चाहिए। जैसे मैंने यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है, जैसे मैंने यहाँ पर लिख दिया टेस्ट, ठीक है। अब देखिए आपको इसकी स्टाइल भी बिल्कुल ऐसी ही चाहिए जैसी इसकी स्टाइल है। स्टूडेंट नेम के पीछे जो बैकग्राउंड कलर है वही हो, टेक्स्ट का कलर वही हो, साइज़ वही हो, फॉन्ट वही हो, मतलब सब कुछ आपको इसका भी वैसा ही चाहिए। तो आपको फिर से मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर कलर भरने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ से टेक्स्ट का कलर चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। इसकी जो स्टाइल है वो सेम इस पर अप्लाई हो सकती है। कैसे, आपको यहाँ पर रखना है, जो स्टाइल आपको कॉपी करनी है यहाँ रखना है, उसके बाद आपको फॉर्मेट प्रिंटर पर कॉपी करना है और यहाँ आकर बस क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे देखिए सेम स्टाइल इस पर अप्लाई हो गई। तो इससे टाइम जो है वो बच जाता है। अगर आपको कहीं पर सेम स्टाइल अप्लाई करनी है, बस आपको क्या करना है, जैसे मैं यहाँ एक बार और लिख के दिखा देता हूँ, यहाँ जैसे डेमो लिख दिया मैंने, ठीक है। यहाँ पर आपको सेम स्टाइल चाहिए तो पहले आपको यहाँ रखना है कर्सर जिसकी स्टाइल कॉपी करनी है, उसके बाद आपको फॉर्मेट प्रिंटर पर क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद आपको जहाँ पर स्टाइल अप्लाई करनी है वहाँ पर क्लिक कर देना है। देखिए सेम स्टाइल हो गई। देखिए बैकग्राउंड कलर येलो हो गया, टेक्स्ट का कलर ब्लैक है और बोल्ड भी हो गया क्योंकि हमने बोल्ड भी अप्लाई कर रखा था। तो ये चीज़ आप फॉर्मेट प्रिंटर की हेल्प से कर सकते हैं और इससे काफ़ी समय बच जाता है जब हम फॉर्मेटिंग वगैरह करते हैं। तो, तो इस ऑप्शन का क्या यूज़ है वो आपको समझ में आ गया, ठीक है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर फॉन्ट वगैरह साइज़ वगैरह तो मैंने आपको बता दिया, बॉर्डर लगाना बता दिया, कलर चेंज करना आपको बता दिया, यहाँ से हो जाएगा। यहाँ से मैंने आपको बता दिया कि यहाँ से टेक्स्ट का कलर चेंज हो जाता है, जिसे मैं आपको एक बार करके दिखाई देता हूँ। टेक्स्ट का कलर मैं यहाँ पर चेंज कर देता हूँ, और यहाँ से मैं थोड़ा सा लाइट ब्लू कर देता हूँ, ठीक है। देखिए टेक्स्ट का कलर चेंज हो गया, तो मैं डिफ़ॉल्ट कलर कर देता हूँ वापस, ब्लैक अच्छा लग रहा था। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये जो आपको ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं बहुत ही ज़्यादा काम के ऑप्शन है, यह है अलाइनमेंट। अब अलाइनमेंट समझाने के लिए देखिए पहले मैं आपको रो की साइज़ बढ़ा के दिखाता हूँ। रो की साइज़ बढ़ानी है तो आपको आपके माउस का पॉइंटर फर्स्ट और सेकंड के बीच में रखना है और यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ी सी रो की साइज़ को बढ़ा दिया है, नीचे की तरफ खींचा है दबा के बटन तो रो की साइज़ बढ़ गई। अब आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, सीरियल नंबर से लेकर रिजल्ट तक जो टेक्स्ट लिखा हुआ है इस फर्स्ट रो के अंदर, इसे अगर आप मिडिल में करना चाहते हैं, टॉप टू बॉटम के बीच में यानी मिडिल में करना चाहते हैं यहाँ पर, तो कैसे करेंगे? पहले आप सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है, ठीक है, मिडिल अलाइनमेंट पर। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे देखिए मिडिल पर आ गया। यहाँ से आप सेलेक्ट करने के बाद देखिए टॉप पे भी कर सकते हैं, आप बिल्कुल बॉटम में रख सकते हैं, यहाँ से आप मिडिल कर सकते हैं, इट्स योर चॉइस. इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको ये अलाइनमेंट दिखाई दे रहे हैं, लेफ्ट सेंटर राइट। इनका यूज़ करके दिखाने से पहले मुझे यहाँ पर एक जगह बनानी पड़ेगी ताकि आपको और अच्छे से समझ में आएगा। तो ये जो यहाँ पर टाइटल्स लिखे हुए हैं, सीरियल नंबर, स्टूडेंट नेम, तो इस रो के ऊपर मुझे एक नई रो चाहिए, इसके ऊपर एक नई रो चाहिए। तो नई रो इंसर्ट करने के लिए मान लीजिए आपको कहीं रो कॉलम वगैरह इंसर्ट करना हो, ज़रूरत पड़ रही हो बीच में आपको, आपने अपनी टेबल कंप्लीट कर ली उसके बाद, तो कैसे करेंगे उसके लिए देखिए यहाँ पर आपको ये इंसर्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसमें जाना है। इसमें जाने के बाद मुझे किसकी ज़रूरत पड़ रही है, एक रो की। तो यहाँ पर दिख रहा है आपको इंसर्ट रो, इस पर क्लिक करूँगा। देखिए इंसर्ट रो पर क्लिक करने के बाद आपने देखा यहाँ पर एक नई रो आ गई है। अब देखिए मैं क्या करूँगा कि जितने भी कॉलम्स हैं यहाँ से लेकर के तक, ए से लेकर के तक जितने भी कॉलम हैं इनको आपस में मर्ज कर लूँगा और एक ही को पूरा क्या बना लूँगा, सेल बना लूँगा। तो मैंने इसे सेलेक्ट करा, सेलेक्ट करने के बाद ए से लेकर के तक सेलेक्ट कर लिया। फिर यहाँ पर आपको ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है मर्ज एंड सेंटर, मैं इस पर क्लिक कर दूंगा। जैसे इस पर क्लिक करा तो यहाँ पर ये देखिए एक ही सेल बन चुका है, कंप्लीट एक ही सेल हो गया। अब मैं इसके अंदर टाइप कर देता हूँ स्टूडेंट रिजल्ट। अब मैं आपको बहुत ही अच्छे से अलाइनमेंट समझा पाऊंगा। तो पहले मैं इसको थोड़ा सा बोल्ड कर देता हूँ, इसकी थोड़ी सी साइज़ बढ़ा देता हूँ यहाँ से। अब देखिए अभी तो ये बाय डिफ़ॉल्ट किस में आ रहा है, सेंटर में आ रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि यहाँ पर देखिए सेंटर अलाइनमेंट सेलेक्ट हो रहा है बाय डिफ़ॉल्ट। अगर लेफ्ट में हो तो देखिए लेफ्ट में आ गया। अब अगर आपको सेंटर में लेना है तो आपको फिर से इसी अलाइनमेंट पर यानी इस ऑप्शन पर क्लिक करना है, यह है सेंटर अलाइनमेंट, इस पर क्लिक कर दिया। अब अगर राइट में करना चाहते हैं आप तो इस पर क्लिक कर दीजिए, देखिए राइट में आ गया। तो यहाँ से मैं इसे सेंटर कर देता हूँ। अब देखिए यहाँ पर ही कुछ ऑप्शन और है जिन्हें मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए थोड़ा सा मैं इसकी जगह यहाँ पर कर देता हूँ। अब मान लीजिए ये जो स्टूडेंट रिजल्ट लिखा हुआ है इसको आपको ऐसे तिरछा करना हो कहीं, ऐसा कई बार करना पड़ सकता है। देखिए मैं इसे ही करके दिखा देता हूँ आपको। मैंने सेलेक्ट किया यहाँ से सीरियल नंबर से लेकर रिजल्ट तक, और यहाँ से देखिए मैं ये वाली स्टाइल सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो देखिए हो गया।
देखिए मैं थोड़ी सी साइज़ बढ़ा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। बट ये देखिए मेरी शीट में अच्छा नहीं लग रहा, तो आपको जब इस तरह के एंगल्स की रिक्वायरमेंट हो तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे एंगल दिए गए हैं, आप जिस भी एंगल पर क्लिक करेंगे उसी हिसाब से ये आपका टेक्स्ट सेट हो जाएगा। तो मैं वापस इसे डिफ़ॉल्ट कर देता हूँ। कंट्रोल के साथ जेड दबा रहा हूँ मैं, इससे अंडू हो रहा है। ठीक है, कंट्रोल के साथ जेड दबाने से क्या होता है, अंडू होता है। आप चाहें तो यहाँ से भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर ये अंडू का ऑप्शन है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर हमारे पास, वो है रैप टेक्स्ट का, और ये काफ़ी काम आता है। जैसे देखिए मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ इसका एग्जाम्पल। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा दिस इज़ एक्सेल ट्यूटोरियल, तो यहाँ पर आप एक चीज़ नोटिस करेंगे कि जो एक्सेल ट्यूटोरियल लिखा हुआ है ये आगे चला गया। देखिए मतलब एक सेल में फिक्स नहीं हुआ। अगर आप इसे एक ही सेल के अंदर फिक्स करना चाहते हो तो आप यहाँ से रैप टेक्स्ट के इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक ये एक ही सेल के अंदर फिक्स हो जाएगा। मतलब कई बार जब आप टेक्स्ट लिखेंगे और वो आपको लगता है कि एक ही सेल में फिट नहीं हो रहा, तो यहाँ से आप रैप टेक्स्ट से फिट कर सकते हैं। इसके बाद मैंने आपको मर्ज एंड सेंटर बता ही दिया है। यहाँ पर अप्लाई करके अगर आपको सेल को कहीं मर्ज करना हो तो आप कुछ इस तरह से कर सकते हैं, किधर भी कर सकते हैं आप। जैसे मान लीजिए आपको ऐसे मर्ज करना हो, आपने ऐसे सेलेक्ट किया और यहाँ पर मर्ज एंड सेंटर पे क्लिक करा तो देखिए यहाँ पर कंप्लीट एक ही सेल बन चुकी है, यानी रोज़ को मैंने मर्ज कर लिया है। ठीक है, इसके बाद देखिए मैं आपको करेंसी वगैरह अप्लाई करके दिखाता हूँ कि कैसे करते हैं इसके अंदर। मान लीजिए कि आपने एक सैलरी नाम की फील्ड बनाई हुई है और यहाँ पर सैलरी एंटर की हुई है, जैसे सब मान लीजिए सैलरी है, बट अभी प्रॉब्लम ये है कि ये सैलरी लग नहीं रही, क्योंकि अगर ये अमाउंट अगर आपको एज ए करेंसी शो करना है ना कि वैल्यू, अभी ये five thousand, six thousand, seven thousand as a value show हो रहा है। अगर आप इसे as a amount, as a currency show करवाना चाहते हैं तो उसके लिए आप इसे सेलेक्ट करें। तो यहाँ से आप अगर डॉलर वाले साइन पर क्लिक करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर देखिए डॉलर का साइन आ गया है, तो ये डॉलर में शो होने लग गई करेंसी। लेकिन अगर आप इसे इंडियन करेंसी में शो कराना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ इस कोने पर क्लिक करना है। कोने पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर मोर अकाउंटिंग फॉर्मेट्स में जाना है। उसके बाद देखिए आपके सामने एक विंडो ओपन हो जाएगी, आपको इसके अंदर सिम्बॉल्स में जाना है, यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको I N R, I N R ढूंढना है। तो यहाँ पर देखिए मुझे आई एन आर मिल गया है। तो ये इंडिया की करेंसी होती है, इंडिया की करेंसी आई एन आर में होती है। तो यहाँ, तो यहाँ पर देखिए मैंने आई एन आर को सेलेक्ट कर लिया, तो यहाँ पर देखिए आई एन आर इंडिया की करेंसी आ गई है। इस तरह से आप करेंसी वगैरह का यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद देखिए अगर आप परसेंटेज का साइन दिखाना चाहते हैं कहीं भी, तो आप अगर डायरेक्ट क्लिक करते हैं तो वो बिल्कुल सही नहीं आएगा। उसके लिए देखिए मैं आपको बताता हूँ, जैसे यहाँ पर देखिए परसेंटेज वाले इस कॉलम के अंदर ये सभी परसेंटेज है। अगर आप इन्हें सेलेक्ट करके परसेंटेज वाले इस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो देखिए सब यहाँ पर जो कि ये ख़राब हो चुका है, ये अच्छा नहीं लग रहा। तो परसेंटेज कैसे अप्लाई करते हैं मैं आपको बताता हूँ। अगर आपको इनके सामने परसेंटेज का साइन लाना हो, आप ये सोच रहे होंगे इससे आ जाएगा, क्योंकि जब इससे डॉलर का साइन आ सकता है तो इससे परसेंटेज का साइन आ सकता है, बट वो नहीं होगा। तो परसेंटेज का साइन लाने का मैं आपको एक तरीका बताता हूँ, अगर कहीं भी आपको परसेंटेज का साइन लाना हो तो। तो यहाँ पर सही रहेगा हमारे इस कॉलम में। तो मैंने इस कॉलम को सेलेक्ट कर लिया, मतलब डेटा को सेलेक्ट करना है जहाँ भी आपको परसेंटेज का साइन लाना है, तो मुझे यहाँ से लेकर यहाँ तक लाना था, मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद राइट क्लिक करा।
राइट क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पर जाऊँगा, देखिए फॉर्मेट सेल्स दिख रहा है आपको फॉर्मेट सेल्स, इस पर क्लिक करूँगा। इस पर क्लिक करते ही विंडो ओपन होगी। इस विंडो के अंदर देखिए मैं कहाँ जाऊँगा, कस्टम के अंदर। देखिए कस्टम में जाऊँगा। कस्टम में जाने के बाद मैं यहाँ से जीरो सेलेक्ट करूँगा। ध्यान देना आप क्या सेलेक्ट कर रहा हूँ मैं, जीरो। जीरो के बाद मुझे यहाँ पर टाइप करना है बैक स्लैश। मैंने यहाँ पर एक बैक स्लैश लगा दिया, ठीक है, बैक स्लैश लगाना है। उसके बाद मैंने यहाँ पर परसेंटेज का साइन लगा दिया, कीबोर्ड से मैंने परसेंटेज का साइन यहाँ पर लगा दिया, ठीक, और ओके कर दिया। जैसे मैं ओके करूँगा तो देखिए यहाँ पर परसेंटेज का साइन आ चुका है। लेकिन देखिए कई बार परसेंटेज ऐसी भी होगी 71.02, तो वो ऐसे डायरेक्ट दिखाई नहीं देगा। उस केस में आपको क्या करना पड़ेगा, छोटा सा चेंजेस करना है। अगर आप आगे पॉइंट में भी दिखाना चाहते हैं तो वापस से हम राइट क्लिक करेंगे डेटा सेलेक्ट करने के बाद, और यहाँ से वापस से हम जाएंगे फॉर्मेट सेल्स के अंदर और यहाँ से कस्टम में जाएंगे। ये विंडो ओपन होगी ना, इसके अंदर कस्टम में जाना है। और ये जो हमने परसेंटेज का साइन लगाया है यहाँ पर, तो यहाँ पर देखिए मैंने क्या करा था, यहाँ पर जीरो और जो डिवाइड का साइन लगाया था, तो जो जीरो है ना उससे पहले मैं क्या लगा दूंगा, पॉइंट जीरो जीरो, ठीक है। पॉइंट जीरो जीरो लिखने से क्या होगा, उसके बाद मैं ओके कर दूंगा। अब देखिए यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है कंडीशनल फॉर्मेटिंग। कंडीशनल फॉर्मेटिंग में काफ़ी अच्छे ऑप्शन है जो आपको काफ़ी सारी हेल्प करते हैं। सबसे पहला ऑप्शन है हाईलाइट सेल्स रूल। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी ऑप्शन है, ग्रेटर देन, लेस देन, तो ये डिपेंड करेगा कि आप किस डाटा पर इनको यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको एक डेटा पर यूज़ करके दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं टोटल मार्क्स पे इसको अप्लाई करके दिखाता हूँ, ठीक है। टोटल मार्क्स को सेलेक्ट करने के बाद मैं कंडीशनल फॉर्मेटिंग में गया, हाईलाइट सेल्स रूल में गया और यहाँ से मैंने ग्रेटर देन पर क्लिक करा। ग्रेटर देन पर क्लिक करने के बाद देखिए बाय डिफ़ॉल्ट तो यहाँ पर ये कलर जो भी है अपने हिसाब से सेलेक्ट करेगा। तो मैंने यहाँ पर ये, अगर यहाँ पर मैं हाईलाइट करना चाहता हूँ कि जिसके भी 400 से ज़्यादा मार्क्स है वही हाईलाइट हो केवल, जिसके भी 400 से ज़्यादा मार्क्स हैं। ये क्राइटेरिया आप अपने हिसाब से चुन सकते हैं, कुछ भी, जैसे मान लीजिए 300 से जिनके ज़्यादा हो वही मार्क्स शो हो, ठीक है। तो यहाँ पर हमने हाईलाइट कर लिया, लेकिन देखिए मैं यहाँ पर 400 कर देता हूँ। और यहाँ पर देखिए डिफ़ॉल्ट कलर तो देखिए कौन सा आ रहा है, डिफ़ॉल्ट कलर कुछ इस तरह का आ रहा है। तो जिनके भी मार्क्स 400 से ज़्यादा है वो अलग ही दिखने लग जाएंगे, अलग से हाईलाइट हो जाएंगे। पर अगर आप खुद से कस्टम कलर बनाना चाहते हैं, कलर अपना दिखाना चाहते हैं, उसके लिए आप दोबारा सेलेक्ट करें, कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जाएं, हाईलाइट सेल्स रूल में जाएं और यहाँ से हमने ग्रेटर देन पर क्लिक करा और यहाँ से हम 400 तो रखेंगे क्राइटेरिया हमारा। उसके बाद हम यहाँ से जाएंगे और यहाँ पर कस्टम फॉर्मेट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमें कलर वगैरह के ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ से मैं फिल में जाता हूँ, यहाँ से मैं येलो कलर ले लेता हूँ, ओके कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए 400 से जिनके भी ज़्यादा मार्क्स हैं वो यहाँ पर शो होने लग गए, हाईलाइट हो गए। तो इस तरह से आप जब कंपनी वगैरह में काम करेंगे और एक्सेल को यूज़ करेंगे कहीं भी, तो ऐसी ज़रूरत पड़ती है हमें कई बार किसी पर्टिकुलर डेटा को हाईलाइट करने की, तो आप यहाँ से कर सकते हैं कंडीशन के आधार पर। तो मैंने आपको टोटल मार्क्स में इसका एक एग्जाम्पल दिखाया है, या आप अपनी रिक्वायरमेंट पर यूज़ कर सकते हैं। जब आपको किसी तरह की ग्रेटर देन वैल्यूज़ को हाईलाइट करवाना हो तो आप करवा सकते हैं। सेम देखिए यहाँ पर ग्रेटर देन के बाद लेस देन का ऑप्शन है, तो आप लेस देन से समझ ही गए। जो आप क्राइटेरिया डिसाइड करेंगे कि इससे कम वाली वैल्यू शो हो जाए तो इससे कम वाली वैल्यू शो हो जाएंगी, ठीक है। बिटवीन में बीच वाली वैल्यू शो हो जाएंगी। चलिए मैं बिटवीन आपको यूज़ करके दिखाई देता हूँ ताकि आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि जैसा नाम है वैसे ही काम हो रहा है यहाँ पर। तो मैंने यहाँ पर बिटवीन पर क्लिक करा, तो यहाँ पर बिटवीन पर क्लिक करने के बाद हमसे बोल रहा है कहाँ से कहाँ तक, तो हम बोल रहे हैं कि 300 से जिनके मार्क्स स्टार्ट हो और जिनके मार्क्स 500 के बीच में हो टोटल, केवल वही शो हो। तो मैंने ओके कर दिया। तो यहाँ पर देखिए 300 से 300 से ज़्यादा ही है, ये देखिए 118 कम होता है इसलिए हाईलाइट नहीं हुआ। बाकी मैंने यहाँ पर 500 तक दे दिया तो सभी सेलेक्ट हो गए, ठीक है। तो इस तरह से बिटवीन वाली वैल्यूज़ को आप हाईलाइट करवा सकते हैं, तो काफ़ी काम आता है ये वाला ऑप्शन। इसके बाद देखिए इसमें और भी ऑप्शन है, देखिए मैं आपको बताता हूँ। इसमें जाता हूँ मैं और यहाँ पर देखिए text the text that contains, इस पर क्लिक करता हूँ। बट उससे पहले मुझे डेटा सेलेक्ट करना पड़ेगा कि किस पर इसे अप्लाई करना है। तो मैं यहाँ से रिजल्ट में जो डेटा है ना, ये पास फेल वाला, इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर से जाता हूँ इसके अंदर और यहाँ से मैं टेक्स्ट डेट कंटेंट्स पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मुझे एक टेक्स्ट एंटर करना पड़ेगा और ये बताना पड़ेगा कि मुझे उस टेक्स्ट को ही हाईलाइट करना है। तो मैंने बोल दिया कि जो पास वाला हो सिर्फ वो ही, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर पास लिख दिया और ओके कर दिया। तो जो पास है ना केवल वही हाईलाइट होगा। देखिए चलिए काम करते हैं कि हम फेल वालों को शो करते हैं, पास वालों को रहने देते हैं। तो हम दोबारा से सेलेक्ट करते हैं और कंडीशनल फॉर्मेटिंग दोबारा से हम गए यहाँ से, इसमें गए टेक्स्ट डेट कंटेंट्स में और यहाँ से हम लिख देते हैं फेल। जो फेल हैं केवल वही हाईलाइट हो और यहाँ से उनका कलर चेंज कर देते हैं। कस्टम में जाते हैं, फिल में जाते हैं और यहाँ से रेड कलर ले लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हो गया, फेल वाला अलग से हाईलाइट हो रहा है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, कंडीशनल फॉर्मेटिंग से अपनी टेबल के डेटा को अलग से हाईलाइट कर सकते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पर एक डेट के लिए आपके पास कोई सेल रिपोर्ट है जिसके अंदर आप डेट को अलग से हाईलाइट करना चाहते हैं तो ये सिर्फ डेट पर अप्लाई होगा। आप कुछ दो चार डेट्स को लिखना, उनके ऊपर आप इसको अप्लाई करके देखना हो जाएगा। उसमें टुमारो, यस्टरडे का ऑप्शन आएगा तो आप अलग से हाईलाइट कर सकते हैं डेट को, ठीक है। इस वाले ऑप्शन के अंदर कुछ ऐसा है, आप समझ जाएंगे जब आप करेंगे। डुप्लीकेट वैल्यूज़ इसके बाद नेक्स्ट है, तो डुप्लीकेट वैल्यूज़ को मैं बता देता हूँ। मैं नेम पर अप्लाई करके देख लेता हूँ।
यहाँ से सेलेक्ट करा और यहाँ से मैं डुप्लीकेट वैल्यूज़ पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। पर अभी आप देखना कोई डुप्लीकेट वैल्यू नहीं है, नहीं है ना, सब एक एक सिंगल बार ही लिखा हुआ है। लेकिन मान लीजिए मैं जे की जगह दोबारा से ए कर देता हूँ तो ऑटोमेटिक कलर देखना यहाँ पर हाईलाइट हो जाएगा। देखिए हो गया, कलर चेंज हो गया यहाँ पर और ये हाईलाइट हो गया। तो इस तरह से आप डुप्लीकेट वैल्यूज़ को कंडीशनल फॉर्मेटिंग के थ्रू हाईलाइट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये डुप्लीकेट वैल्यू हाईलाइट हो रही है, तो मैं वापस इसे जे कर देता हूँ ताकि ये डुप्लीकेट वैल्यू से बाहर आ जाए। समझ में आ गया आपको? इस तरह से आप अपनी टेबल के अंदर इसको यूज़ करके देखना, काफ़ी काम आता है ये, काफ़ी ज़रूरत पड़ती है इस तरह की ऑप्शन की। जैसे मान लीजिए आप क्या कर रहे हैं, कस्टमर का मोबाइल नंबर एंटर करते जा रहे हैं, तो आप मोबाइल नंबर वाली फील्ड में इसे अप्लाई कर लें, यानी मोबाइल नंबर वाले पूरे कॉलम में इसको अप्लाई कर लें। तो आप एक नंबर को अगर दोबारा गलती से एंटर करेंगे तो वो हाईलाइट हो जाएगा, तो आपको पता लग जाएगा कि ये वाला मोबाइल नंबर पहले ही एंटर किया जा चुका है, तो डुप्लीकेट एंट्री होने से बच जाएगी। देखिए काफ़ी कमाल का ऑप्शन है ना ये। इसके बाद देखिए यहाँ पर कंडीशनल फॉर्मेटिंग में ऐसे एक नेक्स्ट ऑप्शन है टॉप टू बॉटम रूल। तो यहाँ पर टॉप बॉटम में आपको समझ में आ जाएगा टॉप टेन आइटम्स आपको सेलेक्ट करने हैं। ये सब आप अपने हिसाब से करके देख सकते हैं। देखिए मैं आपको टॉप टेन वाला सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ ताकि आपको समझ में और अच्छे से। यहाँ से मैं देखिए टॉप टेन सेलेक्ट कर लेता हूँ, मतलब जिनके भी मार्क्स टॉप टेन के अंदर आते हैं वो यहाँ पर हाईलाइट हो जाएंगे। तो मैं कंडीशन फॉर्मेटिंग में गया, यहाँ पर गया और टॉप टेन आइटम को सेलेक्ट कर लेता हूँ और ओके कर देता हूँ। तो देखिए टॉप टेन सभी सेलेक्ट हो गए, क्योंकि क्योंकि देखिए टोटली टेन डाटा है मेरे पास, इसलिए सभी सेलेक्ट हो गए। तो थोड़ा सा कम करते हैं हम। तो मैंने यहाँ से इसे सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद मैं इसमें गया, यहाँ से मैं आपकी बार टॉप फाइव करूँगा, ओके कर दिया। तो देखिए केवल टॉप फाइव ही सेलेक्ट हुए हैं। देखिए तो इस तरह से आप यहाँ से जैसा ही हुआ वैसे ही काम होगा। तो एक बार आप अप्लाई करके देखना, एक टेबल बना लेना, उसमें डेटा एंटर कर लेना और यहाँ से आप देखना अप्लाई करके आपको समझ में आ जाएगा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है उसके अंदर डेटा बार्स का। तो यहाँ से मैं टोटल मार्क्स को पहले सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से जाता हूँ मैं डेटा बार्स के अंदर। और यहाँ पर देखिए काफ़ी अच्छे क्या है ग्राफिकल बार्स हैं जो कि ये प्रेजेंट करेंगे कि आपका जो डेटा है वो बार्स के हिसाब से सेट हो जाएगा। देखिए मैं यहाँ से कोई सा भी एक कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे डिफ़ॉल्ट में या फर्स्ट वाला ही ले लेता हूँ। तो देखिए जितने कम मार्क्स हैं टोटल मार्क्स उतना ही यहाँ पर देखिए बार्स जो है वो कम दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो आप अपने डेटा को ऐसे बार्स के रूप में रिप्रेजेंट कर सकते हैं अपनी टेबल के अंदर। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर कोई भी बार्स को लगा कर देखना, काफ़ी कमाल की बार्स आ जाती हैं यहाँ से, कलर भी काफ़ी सारे हैं, ठीक है। तो यहाँ से कुछ इस तरह से आप कर सकते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पर आप चाहें तो कलर देखिए कुछ अलग-अलग तरह के कलर्स हैं, आप यहाँ से बदल सकते हैं, कलर काफ़ी तरह के हैं। आप चाहें तो यहाँ से आइकन सेट्स के थ्रू आइकन्स लगा सकते हैं। देखिए इस तरह से मैं लगा देता हूँ, यहाँ पर ये वाला ले लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए कलर के साथ आइकन भी आ रहे हैं। तो जितना कम मार्क्स हैं उतने देखिए सिग्नल्स जो हैं वो कम दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से आप काफ़ी सारे आइकन्स वगैरह भी वहाँ से चेंज कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप ये कंडीशनल फॉर्मेटिंग वाले इस ऑप्शन को यूज़ करके देखना अपनी टेबल पर, तब आपको और अच्छे से समझ में आएगा। नेक्स्ट मैं चलता हूँ फॉर्मेट एज ए टेबल पर।
इसके थ्रू आप अपनी टेबल को डिज़ाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पर कुछ पहले से बनी हुई डिज़ाइंस हैं जो टेबल पर डायरेक्ट अप्लाई हो जाती है, बट मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप खुद से डिज़ाइन करें। बट अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप यहाँ से प्री डिफाइंड क्या कर सकते हैं, फॉर्मेट को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है उसके लिए यहाँ पर अपनी टेबल को सेलेक्ट करने के बाद फॉर्मेट एज ए टेबल में जाना है और यहाँ से आप कोई सी भी डिज़ाइन सेलेक्ट कर सकते हैं और ओके करेंगे तो आपकी टेबल बिल्कुल वैसी ही हो जाएगी जो डिज़ाइन आपने सेलेक्ट करी थी। इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है वो है सेल स्टाइल। सेल स्टाइल के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, अपनी सेल की स्टाइल को बदल सकते हैं। आप सेल किसे कहते हैं मैंने आपको बताया था, केवल आप जब एक किसी पर्टिकुलर ब्लॉक को सेलेक्ट करते हैं तो वो सेल कहलाता है। तो यहाँ से मैं जहाँ पर स्टूडेंट रिजल्ट लिखा हुआ है इसे सेलेक्ट करता हूँ, उसके बाद मैं सेल स्टाइल पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मुझे देखिए काफ़ी सारी सेल की स्टाइल मिल जाएगी। तो मैं यहाँ से कोई भी स्टाइल को सेलेक्ट करूँगा तो वैसे ही मेरी सेल हो जाएगी। तो देखिए मैंने इस पर क्लिक करा तो देखिए सेल की स्टाइल कुछ ऐसी हो गई। तो यहाँ से कुछ प्री डिफाइंड आपको सेल की स्टाइल मिल जाएगी जिन्हें आप अपनी सेल पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट जो काम का ऑप्शन है वो है हमारा इंसर्ट। इंसर्ट में अभी मैंने जैसा कि रो को इंसर्ट करके आपको दिखाया था, ऐसे आप कॉलम को इंसर्ट कर सकते हैं। मान लीजिए आपको यहाँ पर कोई बीच में कोई नया कॉलम इंसर्ट करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। देखिए मैं करके दिखाता हूँ आपको एक कॉलम इंसर्ट। जैसे मैंने कॉलम यहाँ पर इंसर्ट शीट कॉलम पर क्लिक करा तो यहाँ पर देखिए एक नया कॉलम इंसर्ट हो गया, ठीक है। ऐसे आप रो को इंसर्ट कर सकते हैं, कॉलम को कर सकते हैं, एक पूरी नई शीट को इंसर्ट कर सकते हैं और एक पर्टिकुलर सेल को भी इंसर्ट कर सकते हैं। मान लीजिए आपको यहाँ पर कहीं एक सेल की रिक्वायरमेंट है तो उसके लिए आपको यहाँ पर इंसर्ट सेल्स पर क्लिक करना है। अभी आपसे पूछेगा, एक डायलॉग बॉक्स, एक विंडो ओपन होगी, इसके अंदर पूछा जाएगा कि आपको सेल कहाँ चाहिए, डाउन में चाहिए, आपको रो एंटायर रो में चाहिए, कहाँ चाहिए। तो मैंने बोल दिया भाई शिफ्ट सेल्स डाउन, ओके किया। तो यहाँ पर देखिए मेरा नंबर आगे खसक गया और यहाँ पर एक सेल आ गई, ठीक है। इस तरह से आप एक नई सेल इंसर्ट कर सकते हैं और ये इंसर्ट ऑप्शन आपको रो, कॉलम, सेल और शीट को इंसर्ट करने में हेल्प करता है। अब मान लीजिए जो आपने यहाँ पर कॉलम इंसर्ट करा है इसे डिलीट करना है, आपको बीच में से कोई कॉलम डिलीट करना हो, चाहे ब्लैंक हो चाहे भरा हुआ हो, ये डिपेंड करेगा आपके ऊपर। तो उसके लिए आपके पास ये नेक्स्ट ऑप्शन है डिलीट। डिलीट में आपको ऑप्शन मिल जाएंगे डिलीट सेल, किसी आपको एक ही सेल को डिलीट करना है, पूरी रो को डिलीट करना है या कॉलम को करना है। फिलहाल तो मुझे कॉलम को करना है तो मैंने यहाँ पर डिलीट शीट कॉलम पर क्लिक करा तो देखिए वो कॉलम डिलीट हो गया, ठीक है। बाकी का काम आपको ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा, जैसा कॉलम ने किया वैसे रो डिलीट हो जाएगी। डिलीट शीट पर क्लिक करने से पूरी शीट डिलीट हो जाएगी, जो कि मुझे अभी नहीं करनी है। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आता है हमारे पास फॉर्मेट का, और फॉर्मेट के अंदर मैंने आपको देखिए जैसे ये वाला ऑप्शन बताया था कॉलम के अंदर ऑटो फिट का। ऑटो फिट से क्या हुआ था, ये पूरा कॉलम पूरा फिट हो गया था, ठीक है। ये सारे कॉलम्स फिट हो गए थे और उसके अंदर का टेक्स्ट भी फिट हो गया था। तो चलिए मैं दूसरी शीट पर जाकर आपको कुछ और ऑप्शन दिखा देता हूँ।
यहाँ पर मैं फॉर्मेट में जाता हूँ। अगर मुझे रो की हाइट बढ़ानी है तो दो तरीके हैं। एक तो मैं यहाँ से रो की हाइट बढ़ा सकता हूँ, ठीक है, यहाँ से तो बढ़ा ही सकता हूँ। ऐसे मैं कॉलम की हाइट यहाँ से बढ़ा सकता हूँ, बट मैं इन अंदर के जो ऑप्शन है इनसे भी बढ़ा सकता हूँ। तो यहाँ से पहले मैं अगर रो की हाइट बढ़ाना चाहता हूँ तो मैंने रो हाइट पर क्लिक करा और यहाँ से मुझे जितनी हाइट बढ़ानी है उतना एंटर करना पड़ेगा। मैंने यहाँ से थर्टी एंटर किया और ओके पर क्लिक करा ना, तो देखिए थोड़ी सी हाइट बढ़ गई। तो ऐसे ही सेम ये काम कॉलम के लिए भी किया जाएगा। कॉलम विड्थ में जाएंगे आप, कॉलम विड्थ जितनी एंटर करेंगे, जैसे मैंने यहाँ पर फिफ्टीन एंटर कर दिया तो देखना फिफ्टीन हो गया। तो जो सेलेक्टेड है केवल वही कॉलम की हाइट बढ़ेगी, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। वापस अगर आप डिफ़ॉल्ट विड्थ पर क्लिक करते हैं तो जैसा शुरुआत में था वैसा ही हो जाएगा। ऐसे अगर आप डिफ़ॉल्ट रो पर क्लिक करते हैं तो जैसे ही शुरुआत में रो थी वैसी हो जाएगी। तो ये सब काम आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है हाइड एंड अनहाइड। तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, हाइड कर सकते हैं, अनहाइड कर सकते हैं। देखिए मैंने इस पर क्लिक करा, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा कि आपको रो को हाइड करना है, कॉलम को करना है, शीट को करना है। तो मैंने बोला रो को करना है, तो देखिए सैलरी लिखा था ना वो हाइड हो गया। वापस लाना है, इसी में जाऊंगा और यहाँ से मैं अनहाइड रो पर क्लिक करूँगा। तो आप चाहें तो शीट को अनहाइड कर सकते हैं। शीट किसे कहते हैं, देखिए शीट वन टू थ्री, इसे भी हाइड अनहाइड कर सकते हैं। देखिए करके दिखाई देता हूँ मैं, ये क्या मैंने शीट हाइड शीट पर क्लिक, तो देखिए यहाँ पर टू नंबर की शीट जो है वो हाइड हो चुकी है, इसमें है बट वो दिखाई नहीं दे रही। तो वापस लाना हो तो फॉर्मेट में जाएंगे आप, हाइड एंड अनहाइड में जाएंगे और यहाँ से अनहाइड शीट पर क्लिक करेंगे और ओके करेंगे तो देखिए शीट आ चुकी है। इसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है, वो है रीनेम शीट का। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए जो शीट सेलेक्ट है वो आपको रीनेम करने के लिए अवेलेबल हो जाएगी। मतलब आप इन शीट का नाम भी रख सकते हैं, ये शीट वन शीट टू की जगह आप इन शीट को नाम दे सकते हैं। जैसे देखिए शीट वन पर क्या है, ये मेरे पास स्टूडेंट का रिजल्ट है, तो मुझे ऐसे देखने पे पता नहीं लग रहा। अगर मैं शीट टू पर हूँ और बहुत सारी मैंने यहाँ पर शीट ले रखी, मुझे ये पता नहीं लगेगा कि किस काम के लिए बनी हुई शीट है। तो मैं यहाँ पर इन्हें नाम दे सकता हूँ ताकि देख के पता लग जाए कि भाई ये जो शीट नंबर वन है ना, ये स्टूडेंट का रिजल्ट है, तो इसे मैं रीनेम कर सकता हूँ। तो दो तरीके हैं, एक तरीका तो आप यहाँ से रीनेम कर सकते हैं शीट को, और एक आप इसी शीट पर राइट क्लिक करेंगे माउस का तो आपको यहाँ पर रीनेम का ऑप्शन दिखाई देगा, आप इस पर क्लिक करें तो यहाँ पर आप अपनी शीट को नाम दे सकते हैं। मैं स्टूडेंट रिजल्ट दे देता हूँ, तो यहाँ पर मैंने देखिए इसको नाम स्टूडेंट रिजल्ट दे दिया। अब देखिए देखने मात्र से ही पता लग रहा है कि ये स्टूडेंट रिजल्ट वाली शीट है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है फॉर्मेट के अंदर, वो है मूव और कॉपी शीट। उसके लिए देखिए यहाँ पर मैं कुछ डेटा को लेकर आता हूँ पहले। अब इस डेटा को मुझे मान लो एक नई शीट में भेजना हो तो कैसे भेज सकता हूँ। यहाँ पर एक ऑप्शन है जिसका नाम है फॉर्मेट के अंदर, वो है मूव और कॉपी शीट। इस पर मैं क्लिक करूँगा। इस पर क्लिक करने के बाद कौन सी शीट का डाटा, मैंने बोला भाई शीट टू का डाटा, शीट टू का डाटा कहाँ भेज दो, तो यहाँ तो मैं यहाँ से एक न्यू वर्कबुक में भेज सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं न्यू बुक सेलेक्ट कर लेता हूँ और जैसे ही मैं ओके पर क्लिक करूँगा तो ये डेटा देखिए एक नई एक्सेल शीट में आ गया है। तो देखिए दो एक्सेल हो गया, एक एक्सेल तो ये रहा ठीक है, वहाँ से हट जाएगा, उस शीट में से हट जाएगा और ये पूरी शीट देखिए यहाँ से शीट नंबर टू हट गई है और शीट नंबर टू एक दूसरी एक्सेल में चली गई है, देखिए यहाँ पर आ गया। तो आपको समझ में आ गया, इस तरह से आप शीट को मूव कर सकते हैं एक नई शीट के अंदर। इसके बाद देखिए यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है ऑटो सम। अब auto sum, average, count number, maximum, minimum, ये सब क्या है, फॉर्मूलेज हैं। इनमें से मैंने आपको सम वाला फॉर्मूला लगाना सिखा दिया है। जैसे अभी हमने जो फॉर्मूला लगाया था यहाँ पर, देखिए मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। यहाँ पर हमने फॉर्मूला लगाया था ना अभी थ्री फाइव फोर, इनको ऐड करने के लिए सम फॉर्मूला लगाया था। तो वही सम फॉर्मूला हम मैनुअली टाइप भी कर सकते हैं और चाहें तो हम यहाँ से डायरेक्ट भी लगा सकते हैं। तो जैसे हम ऑटो सम पर क्लिक करेंगे ऑटोमेटिकली सेलेक्ट कर लेगा और हम एंटर कर देंगे, बस अपने आप टोटल आ जाएगा, हमें टाइप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बट हमें खुद से टाइप कर कर लगाना आना चाहिए, वो बहुत काम आता है। तो यहाँ से ऑटो सम से आप सम का फॉर्मूला लगा सकते हो। ऐसे यहाँ पर और भी कई सारे फॉर्मूले हैं, जैसे एवरेज। अब आपको इन सब का एवरेज निकालना हो, मान लो यहाँ पर एवरेज निकालना हो, तो यहाँ पर आप एवरेज पर क्लिक कर दें तो एवरेज का फॉर्मूला लग जाएगा। देखिए यहाँ पर एवरेज निकल गया, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट मैं आपको फॉर्मूला लगा के दिखाता हूँ काउंट नंबर्स। तो यहाँ पर मैं जैसे क्लिक करूँगा तो ये टोटल जितने भी नंबर हैं इन्हें काउंट कर लेगा। काउंट का मतलब टोटल नहीं है, काउंट का मतलब क्या है, जितने नंबर लिखे हुए हैं उन्हें काउंटिंग कर लेगा। यहाँ से मैं एंटर कर रहा हूँ तो इसने देखिए काउंटिंग कर ली। तो यहाँ पर फाइव कैसे आया, देखिए काउंट करिए वन टू थ्री फोर फाइव, तो फाइव नंबर है ना, तो इसने यहाँ पर रिजल्ट कितना दे दिया, फाइव दे दिया, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आगे आपको और दिखाता हूँ, आगे रख रहा हूँ, मैं एक ही लाइन में सारे फॉर्मूले अप्लाई कर रहा हूँ तो आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। नेक्स्ट फॉर्मूला है मैक्स। जैसा कि नाम से पता लग रहा है कि इन नंबर में से जो सबसे बड़ी वैल्यू वो यहाँ पर शो हो जाएगी। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा मैक्स पर, तो ट्वेल्व है ना, इनमें से सबसे बड़ी वैल्यू देखना ट्वेल्व आ जाएगा आंसर। पहले तो फॉर्मूला लगा, उसके बाद जैसे मैंने एंटर किया तो देखिए ट्वेल्व आ गया। अब इनमें से सबसे छोटी वैल्यू जो है वो शो हो जाएगी किससे, अगर मैं मिनी पर क्लिक करता हूँ तो। जैसे मैंने मिनी पर क्लिक किया तो फॉर्मूला लगा नहीं, फॉर्मूला लगने के लिए सेलेक्ट हुआ और मैंने एंटर किया कीबोर्ड से तो थ्री यहाँ पर आ गया, क्योंकि थ्री क्या है सबसे छोटी वैल्यू थी इनमें से। तो इस तरह से आप इन फॉर्मूलेज का यूज़ कर सकते हो अगर आपको कहीं पर ज़रूरत पड़ रही है तो। इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है वो है फिल। फिल का यूज़ करते हुए आप क्या कर सकते हो, देखिए मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर जैसे कुछ लिखा हुआ है, जैसे मैं लिख देता हूँ excel tutorial. अब मान लो यहाँ पर और कुछ भी लिखा हो सकता है। अब जैसे यहाँ पर जो आपने लिखा है इसको आपको आगे फिल करना है या ऊपर करना है या नीचे करना है या राइट में करना है, तो जहाँ भी फिल करना है आप ऐसे सेलेक्ट कर लो। सेलेक्ट करने के बाद आपको फिल में जाना है और यहाँ पर राइट में क्लिक कर देना है। तो देखिए राइट में फिल हो गया। अगर आपको ये दोनों नीचे फिल करना है तो यहाँ से आप पहले सेलेक्ट करो और नीचे भी सेलेक्ट करना है आपको, जहाँ फिल करना है वहाँ नीचे भी सेलेक्ट करना है। फिर आपको यहाँ से डाउन पर क्लिक कर देना। तो देखिए डाउन में फिल हो गया। तो ये देखिए कहाँ काम आता है जब आपको डेटा सेम डेटा अगर आपको दूसरी जगह भी आसपास ही फिल करना हो तो बस आपको आगे सेलेक्ट कर लेना। जैसे देखिए इस पूरी लाइन को मुझे इसके नीचे फिल करना हो तो क्या करा मैंने, इस लाइन को सेलेक्ट करा, साथ में नीचे भी सेलेक्ट करा, क्योंकि अगर नीचे फिल करना है तो नीचे सेलेक्ट करना पड़ेगा एक खाली।
फिर मैंने फिल पर क्लिक करा और यहाँ से डाउन पर क्लिक कर दिया, तो देखिए डाउन में भी सेम फिल हो गया। इस तरह से आप इस ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद एक क्लियर, क्लियर से आप पूरा फॉर्मेटिंग आपने जो करी है वो क्लियर कर सकते हैं। कमेंट वगैरह आपने लगा रखे हैं, हाइपर लिंक लगा रखे हैं, उन्हें क्लियर कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ें मैं आपको आगे चल के लगाना सिखाऊंगा, तब आप क्लियर करना भी सीख जाएंगे। फिलहाल मैं आपको ये बता देता हूँ कि अगर आपने इसे कोई जैसे बोल्ड कर रखा है, कलर लगा रखा है, इन सबको आपको रिमूव करना हो, बिल्कुल शुरुआत में जैसा था वैसा करना हो, तो आप सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्लियर में जाना है। क्लियर में जाने के बाद आपको यहाँ ऑप्शन दिखाई दे रहा है क्लियर फॉर्मेट्स, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो जो भी आपने डेकोरेशन किया था वो सब हट जाएगा, जैसा आपका बिल्कुल शुरू में था वैसा ही हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर शॉर्ट एंड फिल्टर। इस ऑप्शन को अप्लाई करके दिखाने के लिए मुझे यहाँ पर एक एग्जाम्पल क्रिएट करना पड़ेगा। तो एग्जाम्पल मैं बना लेता हूँ, जिससे मैं यहाँ पर नेम लिख लेता हूँ। तो मान लीजिए ये कोई नेम है, जैसे ए से, सी से, एफ से, आर से, ई से, डी से स्टार्ट होने वाले यहाँ पर कोई नेम है। ओके, अब अगर आप चाहते हैं कि नेम को ए से लेकर जेड में अरेंज करना, मतलब ए टू जेड आपके नेम अरेंज हो जाए, मतलब ए के बाद बी वाला नाम आए, बी के बाद सी वाला नाम आए, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर शॉर्ट एंड फिल्टर वाले इस ऑप्शन में जाना है और यहाँ से शॉर्ट ए टू जेड पर क्लिक करना है। बट पहले आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है, उन नाम्स को सेलेक्ट करना है जिन्हें आपको ए टू जेड ऑर्डर में जमाना है। तो यहाँ से मैंने शॉर्ट एंड फिल्टर पर क्लिक करा और यहाँ से ए टू जेड पर क्लिक करा। उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यूसली करंट सिलेक्शन इसे सेलेक्ट करना है और स्टार्ट पर क्लिक करना है। तो यहाँ से आप देखिए ए के बाद सी, सी के बाद डी, ई, एफ, आर जम गया, पहले ऐसा नहीं था। तो इस तरह से आप ए टू जेड ऑर्डर में अपने नेम को अरेंज कर सकते हैं, यानी असेंडिंग ऑर्डर में। डिसअसेंडिंग ऑर्डर में जमाना है तो आप उल्टा भी कर सकते हैं। यहाँ पर जाएंगे और यहाँ से आप जेड टू ए सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आप यहाँ से continuously with the current selection पर क्लिक करिए, तो ये देखिए जेड टू एड ऑर्डर में जम गया, ठीक है। तो इस तरह से आप इन्हें अरेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है इसके अंदर, वो बहुत ही ज़्यादा काम का है, वो है हमारा फिल्टर, ठीक है। फिल्टर बताता हूँ मैं आपको। तो फिल्टर लगाने के लिए मुझे वापस से अपने इस स्टूडेंट रिजल्ट वाली टेबल पे जाना है और यहाँ से मैं शॉर्ट एंड फिल्टर में जाऊँगा और यहाँ से फिल्टर पर क्लिक करूँगा। फिल्टर पर क्लिक करते आप ये नोटिस करना कि यहाँ पर देखिए इस तरह से फिल्टर अप्लाई हो गया है। ये पहले नहीं आ रहा था, ये फिल्टर की वजह से आया। अब आप ये देखिए कि फ़िल्टर आपको कैसे हेल्प करेगा डेटा को फ़िल्टर करने में। अब मान लीजिए आपको टोटल मार्क्स के अंदर ये देखना है कि वो स्टूडेंट कौन से हैं जिनके मार्क्स 300 से ज़्यादा है। तो उसके लिए आप देखिए यहाँ पर क्लिक करेंगे हम टोटल मार्क्स के इस फिल्टर में और यहाँ पर हम सेलेक्ट ऑल को हटाएंगे। अब यहाँ से आपको दिखाई दे रहा है नंबर फिल्टर्स, आपको इसमें जाना है और यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे ग्रेटर देन। तो देखिए यहाँ पर जब ब्लैंक आपको कर्सर दिखाई दे रहा है, टोटल मार्क्स 400 से ज़्यादा है, मैंने यहाँ पर 400 टाइप कर दिया और ओके पर क्लिक करा तो केवल दो ही ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके 400 से ज़्यादा मार्क्स हैं यहाँ पर शो हो गए। तो अगर आपके पास एक बहुत बड़ा डेटा है, उस डेटा में से आप किसी पर्टिकुलर कंडीशन पे डेटा को फिल्टर करना चाहते हैं और केवल उसी डेटा को प्रिंट करना चाहते हैं या देखना चाहते हैं, तो आप फिल्टर ऑप्शन के थ्रू कर सकते हैं। अब वापस से अगर आप सभी डेटा को देखना चाहते हैं, यहाँ से सेलेक्ट ऑल पर क्लिक करें, ओके करें, पूरा डाटा यहाँ पर शो हो जाएगा।
तो आप काफ़ी तरीके से फ़िल्टर कर सकते हैं। यहाँ से मैं देखिए आपको और तरीके से फ़िल्टर करके दिखा देता हूँ। यहाँ मैं रिजल्ट पे क्लिक करता हूँ। अब रिजल्ट पे मेरे पास दो ऑप्शन है, पास और फेल। मैं केवल ये देखना चाहता हूँ कि कौन कौन से स्टूडेंट फेल है, तो मैंने यहाँ पर फेल को सेलेक्ट रहने दिया, सेलेक्ट ऑल हटाया। देखिए सबसे पहले सेलेक्ट ऑल हटाया, फेल को सेलेक्ट रहने दिया और ओके कर दिया। तो केवल जो स्टूडेंट फेल होंगे ना वही स्टूडेंट दिखाई दे जाएगा। और मुझे केवल उनका प्रिंट निकालना है जो स्टूडेंट फेल हो चुके हैं। तो मैं क्या करूँगा, अब मेरे पास तो सारे स्टूडेंट मिक्स हैं, पास भी और फेल भी, तो उससे पहले मुझे फ़िल्टर ऑप्शन के थ्रू यहाँ से सेलेक्ट ऑल हटाकर फेल को सेलेक्ट करना है, ओके करना है, तो केवल फेल स्टूडेंट सामने आएंगे। मेरे इस रिकॉर्ड में केवल एक ही स्टूडेंट फेल था। अब मैं इसे प्रिंट कर सकता हूँ, ठीक है। अब मुझे मान लो केवल पास स्टूडेंट का प्रिंट करना है कि जो स्टूडेंट पास हो चुके हैं, सेलेक्ट ऑल हटाऊंगा, यहाँ से पास पर क्लिक करूँगा और ओके कर दूंगा, तो केवल जो स्टूडेंट पास है उनका लिस्ट सामने आ जाएगी, मैं केवल उन्हें प्रिंट कर सकता हूँ, या मैं उनके अलग से टेबल बना के सेव करके रख सकता हूँ। तो I think आपको फिल्टर ऑप्शन का यूज़ समझ में आ गया होगा कि डाटा को आप अलग अलग तरीके से फिल्टर कर सकते हो अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। देखिए परसेंटेज में से देखते हैं हम, परसेंटेज में से हम सेलेक्ट ऑल हटाते हैं और जिनकी भी परसेंटेज 81.40% है वही सेलेक्ट करते हैं, तो केवल वही डेटा सामने आएगा, ठीक है। सेलेक्ट ऑल करते हैं, वापस सभी डाटा सामने आ जाएगा। इस तरह से आप फिल्टर का यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर, वो है find and select. Find and select option के अंदर आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलता है, वो है फाइंड। फाइंड की हेल्प से आप अपनी शीट के अंदर किसी भी पर्टिकुलर डेटा को ढूंढ सकते हैं कि वो डेटा आपने कहाँ पर फीड किया हुआ है या वो नेम आपने कहाँ पर फीड किया हुआ है। जैसे एग्जांपल के लिए मैं आपको दिखाता हूँ कि मान लीजिए स्टूडेंट नेम के अंदर मैंने कहीं पर कोई नेम लिखा हुआ है, जैसे मैं लिख देता हूँ अंकित। अब मुझे ये नहीं मालूम कि मैंने अंकित कहाँ लिखा हुआ है और ये काफ़ी बड़ी टेबल है, तो इसके अंदर मुझे अंकित फाइंड करने में थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। तो मैं यहाँ पर फाइंड एंड सेलेक्ट के अंदर जाऊँगा और यहाँ पर फाइंड पर क्लिक करूँगा और यहाँ फाइंड what जहाँ लिखा हुआ है यहाँ पर मैं टाइप कर दूंगा Ankit A N K I T और यहाँ पर मैं फाइंड नेक्स्ट पर क्लिक करूंगा। तो जैसे ही फाइंड नेक्स्ट पर क्लिक करा तो इसने देखिए इस सेल को सेलेक्ट कर दिया। It means ये बोल रहा है कि यहाँ पर अंकित लिखा हुआ है। अब नेक्स्ट ऑप्शन है फाइंड एंड सेलेक्ट के अंदर, वह है रिप्लेस। रिप्लेस की हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, किसी भी वर्ड को चेंज कर सकते हैं एक नए वर्ड से। जैसे देखिए जहाँ पर ये मार्क्स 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 लिखा हुआ है वहाँ पर मैं अगर चाहूँ तो नंबर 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 कर सकता हूँ। मान लीजिए मुझे मार्क्स की जगह नंबर करना है, तो यहाँ पर देखिए मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ पहले। सेलेक्ट करने के बाद मैंने यहाँ पर रिप्लेस में गया। रिप्लेस में जाने के बाद मैंने ये बोला कि जहाँ पर मार्क्स लिखा हुआ है, तो यानी ऊपर वो वर्ड लिखना है जिसे बदलना है, मार्क्स लिख दिया, और नीचे वो वर्ड लिखना है जिससे बदलना है, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया नंबर, और मैंने बोला रिप्लेस ऑल कि जहाँ पर भी मार्क्स है वहाँ पर नंबर हो जाए। तो देखिए आप जहाँ पर भी मार्क्स था वहाँ पर क्या हो गए, नंबर हो गए, ठीक है। तो इस तरह से आपको अगर कहीं पर भी एक साथ रिप्लेस करना हो किसी नए वर्ड को तो आप कर सकते हैं। तो मैं वापस कंट्रोल जेड दबाकर यानी अंडू कर दूंगा, जिससे वापस से पहले जैसा हो जाए। इसके बाद देखिए फाइंड एंड सेलेक्ट के अंदर नेक्स्ट ऑप्शन आता है गो टू, और गो टू में आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। नाम से पता लग रहा है गो टू। अगर आप किसी पर्टिकुलर सेक्शन पे डायरेक्ट जंप करना चाहते हैं तो आप गो टू की हेल्प से कर सकते हैं। उसके लिए देखिए मैं स्पेशल पे क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। अगर आपने कहीं कमेंट लगा रखा है तो आप कमेंट पर डायरेक्ट जंप कर सकते हैं। अभी कमेंट लगाना मैंने आपको बताया नहीं है, इसलिए मैं आपको इस ऑप्शन का यूज़ करके नहीं दिखाऊंगा। मैं यहाँ से देखिए एक ऑप्शन सेलेक्ट करता हूँ, वह है लास्ट सेल। इसको आप समझ पाएंगे। बाकी जब आप और अदर एक्सेल में ऑप्शन सीख जाएंगे यूज़ करना, तब आप इनमें से किसी भी ऑप्शन का यूज़ कर पाएंगे। तो मैंने यहाँ से लास्ट सेल सेलेक्ट कर लिया और अभी देखिए मैं फर्स्ट सेल पर हूँ, यानी सीरियल नंबर पर हूँ। जैसे ही मैं ओके पर क्लिक करूँगा तो मैं देखिए लास्ट सेल पर आ गया। यहाँ पर जो भी सामने डिस्प्ले हो रहा था उसमें लास्ट सेल पर मैं चला गया। वैसे गो टू ऑप्शन का यूज़ करके काफ़ी सारे ऐसे काम आप कर सकते हैं, किसी पर्टिकुलर सेक्शन पे जंप कर सकते हैं, पर उसके लिए हमें और भी कई चीज़ें सीखनी पड़ेगी जो हम इस Video में आगे चल के सीखेंगे। देखिए फ्रेंड्स, बाकी के ऑप्शन मैं आपको तभी इसके अंदर समझा पाऊंगा जब मैं आपको एक्सेल थोड़ा और आगे सिखा दूंगा। तो फिलहाल अभी हम फाइंड एंड रिप्लेस के अंदर केवल इतना ही रखते हैं। ओके फ्रेंड, तो देखिए Home Menu के अंदर सभी ऑप्शन खत्म हो चुके हैं। अब हम चलते हैं Insert Menu के अंदर। Insert Menu सिखाना स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यदि आपको Video पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इस Video को एक लाइक कर दीजिए, और यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो Insert Menu के अंदर हम आते हैं तो यहाँ पर हमें फर्स्ट ऑप्शन मिलता है, वो है pivot table. और pivot table को दिखाने के लिए मैंने यहाँ पर एक ऑलरेडी एग्जाम्पल बना लिया है और इस शीट का डाउनलोड लिंक मैं आपको इस Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा ताकि आप भी प्रैक्टिस कर पाएँ। देखिए pivot table की हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, डिफरेंट टाइप्स की रिपोर्ट तैयार कर सकते हैं। जब आप किसी कंपनी के लिए काम करेंगे, यानी वहाँ पर आप एक्सेल का यूज़ करेंगे, तो वहाँ पर आपके पास क्या हो सकता है, डिफरेंट टाइप की शीट हो सकती है। तो आप क्या कर सकते हैं, pivot table की हेल्प से कस्टमाइज रिपोर्ट तैयार कर सकते हैं। जैसे देखिए मान लीजिए एक टेबल है और इसमें देखिए ये सब फील्ड्स हैं, seller name, product name, quantity, price और सेल। अब मैं अगर चाहता हूँ कि मैं एक ऐसी रिपोर्ट तैयार करना चाहता हूँ जिसमें प्रोडक्ट नेम के साथ कितनी क्वांटिटी सेल हुई है यह पता लग जाए और टोटल सेल अमाउंट मेरे सामने आ जाए और मैं उसका प्रिंट निकाल लूँ। तो मतलब एक कस्टमाइज रिपोर्ट तैयार करना चाहता हूँ और जो मेरे पास ये मेन टेबल है इसमें कोई चेंजेस नहीं करना चाहता मैं, तो उस काम को मैं pivot table की हेल्प से कर सकता हूँ। कैसे, देखिए मैं आपको जब एग्जांपल दिखाऊंगा तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगी ये बात। तो चलिए pivot table को यूज़ करके देखते हैं। उसके लिए सबसे पहले मैं क्या करूँगा, इस टेबल को सेलेक्ट कर लूँगा। ठीक है, मैंने इस टेबल को सेलेक्ट कर लिया, यानी इस डेटा को सेलेक्ट कर लिया। कुल मिला के यहाँ पर मैंने इस डेटा को सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद मैं यहाँ पर pivot table वाले इस ऑप्शन पर क्लिक करूँगा और उसके बाद एक विंडो ओपन होगी, यानी अलग से एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। इसके अंदर आपको यहाँ पर न्यू वर्कशीट सेलेक्ट कर लेना है। इससे एक बेनिफिट होगा कि ये जो ये जो टेबल है जिस शीट के अंदर है उस शीट में कोई चेंजेस नहीं होगा, अलग से एक नई शीट बन जाएगी। ठीक है, और उसके बाद मैंने ओके पर क्लिक कर दिया। तो यहाँ पर देखिए शीट फाइव ऑटोमेटिक आ गया है।
अब देखिए, अब आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए सभी फील्ड्स दिखाई दे जाएंगी जो आपकी टेबल में थी। ओके, अब आपको ये देखना है कि आपको रिपोर्ट किन फील्ड्स के साथ बनानी है। जैसे मैंने बोला मुझे ये बना, रिपोर्ट तैयार करना है कि कितने प्रोडक्ट सेल हुए और टोटल सेल अमाउंट मेरे सामने आ जाए। ठीक है, तो एक तो सबसे पहले तो हम प्रोडक्ट का नाम ले लेते हैं, इसके बाद क्वांटिटी और टोटल सेल। तो देखिए यहाँ पर साइड में आप देख पा रहे हैं, मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आपके लिए। देखिए यहाँ पर एक अलग से टेबल बन गई है और इसके अंदर मुझे क्या मिल गया है, आ, कौन से प्रोडक्ट सेल हुए, कितनी उनकी क्वांटिटी सेल हुई है, साथ में मेरे को यहाँ पर लास्ट में देखिए टोटल सेल अमाउंट भी मिल गया कि इतने का माल टोटल सेल हुआ है। ठीक है, और टोटल क्वांटिटी प्रोडक्ट कितनी सेल हुई है। तो मैंने कस्टमाइज रिपोर्ट तैयार कर ली। अब मैं इस रिपोर्ट का प्रिंट निकाल सकता हूँ। तो जब आप किसी कंपनी में काम करेंगे ना, तो आपके पास भी डिफरेंट टाइप की शीट होगी, उस शीट से भी आपको कुछ इसी तरीके से क्या करना होगा, रिपोर्ट को तैयार करना होगा। तो रिपोर्ट को तैयार करने के लिए आप pivot table का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस एग्जाम्पल में मेरे पास यही फील्ड्स थी, तो मैंने आपको ऐसे बनाकर दिखा दिया। तो जब आपके पास डिफरेंट टाइप की कोई शीट हो जिसमें अलग अलग टाइप का डेटा हो, तो आप ऐसे करके देखना, आपको समझ में आ जाएगा। अब मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि यहाँ पर देखिए, आप नीचे नोटिस करिएगा इस जगह पर, यहाँ पर फिल्टर्स, कॉलम्स, रोज, वैल्यूज़। तो यहाँ पर जो प्रोडक्ट का नाम है, जिसमें भी टेक्स्ट से रिलेटेड फील्ड हो, जिसमें भी टेक्स्ट हो, देखिए यहाँ पर प्रोडक्ट के नाम में क्या है, टेक्स्ट, उसको आप हमेशा रोज़ में रखिए। देखिए मैं आपको एक बार और बताता हूँ pivot table बनाकर आपको और अच्छे से बात समझ में आ जाएगी। यहाँ से मैंने सभी जो टिक मार्क्स थे इनको हटा दिया। अब देखिए प्रोडक्ट नेम में क्या है, टेक्स्ट है, तो टेक्स्ट वाली इस फील्ड को मुझे ड्रैग करके कहाँ छोड़ना है, इसके अंदर, रोज़ के अंदर। तो ऑटोमेटिक देखिए यहाँ पर आ जाएगा। क्वांटिटी, जिसमें भी वैल्यूज़ हो, वैल्यूज़ वाली फील्ड हो, जिसमें भी आपने कोई नंबर्स वगैरह डाला हो, उसको आपको वैल्यूज़ में छोड़ना है। तो यहाँ से मैंने क्वांटिटी को वैल्यूज़ में छोड़ा और यहाँ से मैं सेल को भी वैल्यूज़ में छोड़ूंगा, क्योंकि सेल में भी क्या है, वैल्यूज़ है। ठीक है, तो इस तरह से आपको काम करना है, ये मैंने आपको बता दिया। लेकिन एक्सेल एक स्मार्ट सॉफ्टवेयर है, आप यहाँ से जस्ट सेलेक्ट करेंगे ना तो भी वो ऑटोमेटिक ले लेगा। लेकिन मान लो वो नहीं ले पाए तो आप ऐसे इसको एडजस्ट भी कर सकते हो। ठीक है, अब इस रिपोर्ट को हम सेव कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर शीट फाइव है, शीट फाइव को मैं रीनेम कर देता हूँ, क्योंकि जब मैं आपको डाउनलोड करने के लिए इसका लिंक दूंगा तो आप भी इसको समझ पाएंगे। तो यहाँ पर मैं इसको नाम दे देता हूँ pivot table. Okay, pivot table मैंने इसको नाम दे दिया है। तो जब आप इसे डाउनलोड कर लो तो आप समझ जाना इस वाले टैब के अंदर यानी शीट के अंदर pivot table बनी हुई है। इसके बाद देखिए यहाँ पर रिकमेंडेड pivot table है, तो ये यहाँ पर कुछ बनी बनाई pivot table आपको रिकमेंड करेगा, बट हम खुद से बनाना सीख गए तो हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बाद देखिए यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है, वो है टेबल। टेबल ऑप्शन बहुत ही ज़्यादा काम का ऑप्शन है। इसे समझाने के लिए मैंने यहाँ पर शीट नंबर थ्री पर एक छोटा सा एग्जाम्पल बनाया है। देखिए यहाँ पर प्रोडक्ट का नाम आएगा, यहाँ पर क्वांटिटी है, यहाँ पर रेट है, यहाँ पर टोटल है। थोड़ा सा मैं इसे सेंटर में कर देता हूँ, यहाँ से मैंने इसे सेंटर में कर दिया और बोल्ड कर देता हूँ।
ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मैंने क्या किया है, यहाँ पर प्रोडक्ट का नाम, यहाँ पर क्वांटिटी, यहाँ पर रेट, ठीक है। और यहाँ पर जैसे मैं रेट डालूँ या क्वांटिटी डालूँ तो यहाँ पर टोटल में ऑटोमेटिक क्या हो जाए, क्वांटिटी मल्टीप्लाई हो जाए रेट से और यहाँ पर टोटल आ जाए, यानी टोटल अमाउंट है ये। एक्चुअल में क्या है, टोटल अमाउंट, AMT लिख देता हूँ शॉर्ट में, ठीक है। तो अब यहाँ तो मैंने फॉर्मूला लगा दिया, देखिए B two into C two, यानी बी टू में जो भी है वो सी टू से मल्टीप्लाई हो जाए या आ जाए। अब अगर मैं देखिए यहाँ पर सेकंड रिकॉर्ड एंटर करता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पर कोई प्रोडक्ट का नाम डाला, प्रोडक्ट की क्वांटिटी डाली और यहाँ पर मैंने रेट डाली और जैसे टैब दबाया ना देखो कुछ भी नहीं हुआ। तो देखिए यहाँ पर अभी प्रॉब्लम क्या आ रही है कि यहाँ पर हम जैसे डेटा एंटर कर रहे हैं तो यहाँ पर फॉर्मूला अपने आप अप्लाई नहीं हो रहा। या तो हम फॉर्मूला यहाँ पर दोबारा अप्लाई करें या फिर हम यहाँ से खींच के यहाँ तक फॉर्मूला लेकर आएँ, जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में समझाया था। बट अगर हम इसको जो नॉर्मल यहाँ पर स्ट्रक्चर बनाया हुआ है इसे टेबल में बदल लें तो फिर ये काम अपने आप होता रहेगा, सभी फॉर्मूले अपने आप अप्लाई होते रहेंगे। कैसे? Insert Menu में जाते हैं, यहाँ से हम क्या करते हैं, इसे सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से टेबल पर क्लिक कर देते हैं। बस हमें हमारे डाटा को सेलेक्ट करके टेबल पर क्लिक कर देना है, उसके बाद ओके कर देना है। तो देखिए टेबल में बदल गया। अब बेनिफिट समझिए, बेनिफिट क्या हुआ इससे। पहले जब मैंने डेटा एंटर किया था तो यहाँ पर टो, जो टोटल अमाउंट था ना वो नहीं आ रहा था, लेकिन अब देखिए अपने आप आ जाएगा। मैं जैसे यहाँ पर बी लिखता हूँ, यहाँ पर मैं कोई भी क्वांटिटी डालता हूँ, जैसे मैंने 200 यहाँ 300 डाल देता हूँ, 300 डाला, यहाँ पर मैं 5 डालता हूँ। जैसे ही मैंने टैब बटन दबाया ना कीबोर्ड से, तो देखिए यहाँ पर आ गया 1500। तो ये क्यों संभव हो पाया है? ये संभव इसलिए हो पाया क्योंकि हमने नॉर्मल जो टेबल का फॉर्मेट था उसे एक्चुअल टेबल फॉर्मेट में बदल दिया है। वो तो क्या था, सिर्फ एक्सेल के अंदर हमने डेटा को फीड कर रखा था। अब जो ये हमने बनाया ना डिज़ाइन क्या है यहाँ पर, ये टेबल है। तो इसको अगर हम टेबल में कन्वर्ट कर लेते हैं तो फिर फॉर्मूले अपने आप आगे से आगे काम करते रहते हैं, फिर हमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती, हमें बार बार ड्रैग करके ड्रॉप करने की ज़रूरत भी नहीं है। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया इस ऑप्शन से क्या होता है। तो आप चाहें तो टेबल में बदल के रख सकते हैं और आप चाहें तो प्लेन भी रख सकते हैं। तो मैंने इसको टेबल में बदल लिया है और मैं इसको नाम दे देता हूँ ताकि आपको याद रहेगा कि यहाँ पर मैंने टेबल को सिखाया था। यहाँ लिख देता हूँ एग्जाम्पल टेबल। इसके बाद देखिए यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है, ये जो picture, online picture, shapes, smart art, screenshot, ये सब ऑप्शन मैंने आपको अपने एम एस वर्ड वाले Video में डिटेल में सिखा दिए हैं। वैसे तो सब बेसिक ऑप्शन है। देखिए पिक्चर ऑप्शन से आप कोई भी यहाँ पर इमेज लेकर आ सकते हैं, ऑनलाइन पिक्चर से आप कोई ऑनलाइन पिक्चर डाउनलोड कर सकते हैं। शेप के अंदर देखिए आपको काफ़ी सारी शेप्स मिल जाती है ड्रॉ करने के लिए, अगर आपको कहीं पर कोई शेप ड्रॉ करनी हो। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर देखिए एक सर्कल बना के दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। तो इस तरह से आप कोई भी शेप ड्रॉ कर सकते हैं शेप के अंदर से। कलर वगैरह चेंज करने के लिए ऑटोमेटिक फॉर्मेट मेन्यू एक्टिवेट हो जाता है। तो आप मेरा एम एस वर्ड के अंदर फॉर्मेट मेन्यू वाला कंप्लीट Video देख सकते हैं, जिसके अंदर मैंने आपको फॉर्मेट मेन्यू समझाया है। तो जो ऑप्शन एम एस वर्ड में मैंने आपको डिटेल में समझा दिए हैं उन्हें मैं एक्सेल में कवर नहीं कर रहा हूँ, आप एम एस वर्ड से सीख लें। यहाँ पर मैं एक्सेल में जो है, जो एम एस वर्ड में नहीं है वही मैं आपको सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप फॉर्मेट मेन्यू के सभी ऑप्शन मेरे एम एस वर्ड वाले Video से सीख सकते हैं। मैंने काफ़ी समय पहले एम एस वर्ड पर Video बना दिया था। तो फ्रेंड्स ये सब ऑप्शन आई होप आप सीख लेंगे। तो हम यहाँ पर चलते हैं और यहाँ पर हमें काफ़ी सारे चार्ट बनाने के ऑप्शन मिल जाते हैं, ठीक है। और ये बहुत ही ज़्यादा काम आता है क्योंकि जब हम रिपोर्ट को, जो हमने रिपोर्ट तैयार करी है उसे अगर हम चार्ट के साथ डिस्प्ले करते हैं, चार्ट के साथ प्रेजेंट करते हैं तो काफ़ी अच्छा लगता है और कंपनीज़ में इसकी डिमांड काफ़ी होती है, इसलिए आपको चार्ट को बनाना आना चाहिए। तो देखिए चार्ट बनाकर दिखाने के लिए मैंने यहाँ पर जो ये मेन टेबल बनाई थी ना, इसके साथ ही मैं आपको बनाकर दिखा देता हूँ। सबसे पहले आप क्या करें, अपनी टेबल को सेलेक्ट कर लें। जो pivot table के लिए मैंने एग्जाम्पल तैयार करा था ना, वही वाली टेबल है, इसे मैंने सेलेक्ट कर लिया। तो देखिए सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर काफ़ी तरह के चार्ट बनाने के ऑप्शन मिल जाएंगे। तो मैं यहाँ से आपको कोई भी एक टाइप का चार्ट बना के दिखा देता हूँ। यहाँ से मैं ये बार वाला टू डी कॉलम वाला ले लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप नोटिस करें जो डेटा इस टेबल में था उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर चार्ट बनकर आ गया है। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे ज़्यादा सेल हुई है वो है यूएसबी फ़ैन की। तो यूएसबी फ़ैन के अंदर जाके देखिए आप, यहाँ पर आपको दिखाई देगा फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड की सेल हुई है। तो यहाँ पर देखिए ग्राफ में भी सबसे ऊपर आपको ये दिखाई दे रहा होगा। तो देखिए हमने क्या करा, यह जो यहाँ पर डेटा है इस टेबल के अंदर, इस डेटा के लिए हमने एक चार्ट तैयार कर लिया और चार्ट को देखने से जो रिपोर्ट होती है वो काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाती है। तो चार्ट वगैरह के भी कंपनी में काफ़ी डिमांड होती है, तो आपको चार्ट बनाना आना चाहिए, ठीक है। तो चार्ट आप कहाँ से बना सकते हैं, इंसर्ट में आपको काफ़ी तरह के चार्ट बनाने के ऑप्शन दिए गए हैं। जैसे मैं इसे डिलीट कर देता हूँ और आपको एक टाइप का और कोई सा चार्ट बनाकर दिखा देता हूँ। इस बार मैं यहाँ से देखिए इस तरह का बना देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर हमने कुछ इस तरह का चार्ट बना दिया। तो ऐसे आप काफ़ी तरह के चार्ट्स यहाँ से बना सकते हैं, ठीक है। इंसर्ट के अंदर जाना है आपको और यहाँ पर आपको चार्ट्स का ये ऑप्शन मिल जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है स्लाइसर। और स्लाइसर की हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, अपनी टेबल में से डेटा को बहुत ही ज़्यादा फास्ट फिल्टर कर सकते हैं। लेकिन इस ऑप्शन को यूज़ करने से पहले आपको अपनी मेन टेबल में से डेटा की एक रिपोर्ट बनानी पड़ेगी, और यानी आपको pivot table का यूज़ करके एक रिपोर्ट तैयार कर लेनी है। तो इसी एग्जाम्पल में मैं आपको अप्लाई करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर इस एग्जाम्पल से मैंने एक pivot table क्रिएट करी थी, देखिए यहाँ पर है वो टेबल, और इसी में सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसे मैंने सेलेक्ट करा, सेलेक्ट करने के बाद मैंने यहाँ पर स्लाइसर पर क्लिक करा। जैसे स्लाइसर पर क्लिक करा तो अलग से एक विंडो ओपन होगी। अब आपको किस फील्ड के लिए स्लाइसर चाहिए, जैसे मैं बार बार प्राइस चेक करना चाहता हूँ और सेल चेक करना चाहता हूँ, प्रोडक्ट का नाम आ जाए, बस ये तीन चीज़ें मैं चेक करना चाहता हूँ। तो मैंने तीनों को टिक कर लिया, ठीक है। उसके बाद ओके करा। ओके पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर मुझे तीन अलग अलग विंडो मिल गई है। तो मैं इन्हें अरेंज कर लेता हूँ पहले। देखिए यहाँ से आप इसे छोटा वगैरह कर सकते हैं, तो यहाँ से थोड़ा छोटा कर लेते हैं हम, और साइड में से पहले सेट कर लेता हूँ, ठीक है। तो मुझे देखिए यहाँ पर स्लाइसर की हेल्प से मुझे यहाँ पर तीन ये अलग विंडो मिली है। अब देखिए यहाँ पर इसका बेनिफिट क्या है, बेनिफिट समझिए। यहाँ पर सभी डेटा आपको दिखाई दे रहा है। अब मुझे देखना है कि कूलिंग पैड कितने सेल हुए। मान लीजिए ये जो लिस्ट है काफ़ी बड़ी होती और मुझे केवल ये चेक करना है कि कूलिंग पैड कितने सेल हुए, तो मैं जस्ट यहाँ पर क्लिक करूँगा, देखिए ऑटोमेटिक फिल्टर करके इसने मुझे बता दिया कूलिंग पैड की जो क्वांटिटी है वो इतने सेल हुए। अब मुझे एक साथ देखना है कूलिंग पैड और कीबोर्ड कितने सेल हुए। मैं कंट्रोल बटन कीबोर्ड से दबा के रखूँगा और यहाँ पर कीबोर्ड पर क्लिक करूँगा तो ये बता देगा अच्छा कूलिंग पैड और कीबोर्ड इतने सेल हुए।
इसके बाद अगर मुझे फ़िल्टर हटाना है तो यहाँ पर देखिए क्रॉस दिखाई दे रहा है, मैं इस पर क्लिक करूँगा, सभी डाटा एक साथ शो हो जाएगा। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, स्लाइसर से अलग अलग स्लाइसर यहाँ पर तैयार कर सकते हैं। आप डेट वाइज देखना चाहते हैं तो यहाँ पर डेट वाइज स्लाइस स्लाइसर बन जाएगा। तो ऐसे आप स्लाइसर अपनी वाली टेबल पर बनाकर देखना, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। यहाँ पर मैं स्लाइसर के अंदर एक और ऐड कर लेता हूँ। देखिए स्लाइसर पे क्लिक करता हूँ मैं वापस, पहले मैं सेलेक्ट करूँगा। सेलेक्ट करने के बाद मैंने स्लाइसर पे जैसे ही क्लिक करा तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, सेलर नेम, सेलर नेम भी सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है, ओके कर देते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, आप देखिए इसे मैं छोटा कर देता हूँ, साइड में सेट कर देता हूँ, आपको और अच्छे से स्लाइसर का यूज़ समझ में आ जाएगा। अब मुझे ये चेक करना है कि जो ए नाम का सेलर है इसने कितना प्रोडक्ट सेल करे। तो मैंने इस पर जस्ट क्लिक करा, पता लग गया ए ने कीबोर्ड सेल करें वो भी 500 विद क्वांटिटी मुझे यहाँ पर पता लग गया। मैं देखना चाहता हूँ बी ने कितने सेल करें, मान लीजिए बी कोई नाम है तो यहाँ पर पता लग गया कि बी ने माउस सेल करें 300। तो फ्रेंड्स स्लाइसर की हेल्प से आप बहुत ही ज़्यादा फास्ट एक बहुत बड़ी टेबल में से डेटा को फिल्टर कर सकते हैं। फिल्टर हटाना है आपको, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, सभी डाटा एक साथ शो हो जाएगा। आई होप आपको स्लाइसर का यूज़ समझ में आ गया हो। इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है हमारे पास, वो है यहाँ पर टाइमलाइन। और टाइमलाइन का यूज़ करके दिखाने के लिए मैंने यहाँ पर एक अलग से टेबल बनाई हुई है, यानी एक नया एग्जाम्पल तैयार किया हुआ है। अब मैं आपको एक बात बता देता हूँ, वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर आप टाइमलाइन का यूज़ करना चाहते हैं तो आपकी टेबल के अंदर एक ऐसी फील्ड होना चाहिए जिसमें डेट की एंट्री हो, मतलब डेट से रिलेटेड कोई काम किया हो आपने। इसलिए मैंने यहाँ पर अलग से एक एग्जांपल बनाया। तो देखिए यहाँ पर मैंने कुछ डेट एंटर कर लिए, मतलब एक कॉलिंग रिपोर्ट मैंने यहाँ पर तैयार करी है जिसके अंदर नंबर ऑफ कॉल्स हैं कि इस डेट को कितनी कॉल की गई है। अब देखिए टाइमलाइन को यूज़ करने से पहले आपको इस डेटा की एक रिपोर्ट तैयार करनी है और रिपोर्ट तैयार करने के लिए हम pivot table की हेल्प लेंगे। तो यहाँ पर मैंने pivot table पर क्लिक करा, ठीक है, और उसके बाद मैंने न्यू वर्कशीट पर क्लिक करा। जैसे इस पर क्लिक करा तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आपको क्या करना है, ये डेट और नंबर ऑफ कॉल इन्हें एंटर कर लेना है, यानी इन्हें हमने सेलेक्ट करा तो यहाँ पर देखिए pivot table की हेल्प से हमने एक नई रिपोर्ट तैयार कर ली है। ये pivot table की हेल्प से करी। अब हम क्लिक करेंगे Insert Menu में जाकर किस पर, टाइमलाइन पर, तभी टाइमलाइन वाला ऑप्शन काम करेगा। आपको क्या करना है, एक तो सबसे पहले एक ऐसी टेबल आपके पास होनी चाहिए जिसमें डेट की एंट्री हो, दूसरा आपको pivot table से एक रिपोर्ट तैयार कर लेनी है और उस रिपोर्ट में भी डेट होना जरूरी है। उसके बाद आपको टाइमलाइन पर क्लिक करना है। तो देखिए अब टाइमलाइन पर क्लिक करा तो अलग से एक विंडो खुली और उसमें यहाँ पर डेट सेलेक्ट करने की फैसिलिटी हमें मिल गई है। हमने यहाँ से डेट को सेलेक्ट कर लिया और ओके कर दिया। अब देखिए टाइमलाइन से हमें एक ऐसा स्लाइडर मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर मैं इसे बड़ा कर लेता हूँ।
अब देखिए इससे बेनिफिट क्या है, हम यहाँ पर जस्ट क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए रिपोर्ट में चेंजेस होगा। तो यहाँ पर ये जो मैंने रिपोर्ट तैयार करी है इसमें जो डेट की एंट्री है ना वो डे वाइज है, ना कि मंथ वाइज या ईयर वाइज। अगर मंथ वाइज होती तो मैं यहाँ पर मंथ ही रहने देता, लेकिन तो डे वाइज है वन टू थ्री फोर फाइव, तो मुझे यहाँ से चेंज करना पड़ेगा। मंथ्स की जगह मैं क्या कर लेता हूँ, डेज़ कर लेता हूँ। जैसे मैंने डेज़ करा तो यहाँ पर देखिए डेज़ के लिए डेट आ चुकी हैं। अब अगर मैं चेक करना चाहता हूँ कि तीन तारीख के दिन कितने कॉल किए गए, तो जस्ट मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा ना तो देखिए यहाँ पर सिर्फ तीन तारीख का रिकॉर्ड शो हो जाएगा। अब यहाँ पर तो ये टेबल देखिए छोटी सी टेबल है, मैं यहाँ पर फिल्टर को हटाता हूँ पहले तो। देखिए यहाँ से यहाँ पर जरा सा डाटा डाला हुआ है, तो आप सोच रहे होंगे हम तो यहीं से देख के बता देंगे, लेकिन फ्रेंड्स ये इतने से एग्जाम्पल पे काम में लेने के लिए नहीं बना ये ऑप्शन। ये ऑप्शन बना है बहुत लार्ज डेटा पर, मतलब डाटा इतना लार्ज है कि आपको ढूंढने में बहुत टाइम लग रहा है डेट वाइज, तो उस कंडीशन में आप इस टाइप के ऑप्शन का यूज़ ले सकते हैं। अदरवाइज छोटी सी टेबल में तो हम खुद ही आंखों से देखकर बता देंगे कि भाई इतनी तारीख को इतने कॉल किए गए। लेकिन ये तो सिर्फ एग्जाम्पल मुझे आपको समझाना था, इसलिए मैंने इतनी सी एंट्री करी इस टेबल के अंदर। लेकिन जब आप किसी कंपनी के लिए काम करते हो तो वहाँ पर आपको बहुत हैवी डाटा मिलता है, उस डेटा में से आपको किसी पर्टिकुलर डेटा को फिल्टर करने में बहुत टाइम लग जाएगा, तो आप इस टाइप के ऑप्शन का यूज़ ले सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ से मैंने डेज को सेलेक्ट करा। अब मुझे देखना है कि छः तारीख के दिन कितने कॉल किए गए, तो मैंने यहाँ से छः तारीख सेलेक्ट करी, तो देखिए सिर्फ छः तारीख का रिकॉर्ड मेरे सामने आ गया। अगर आपके पास मंथली एंट्री होती डेट की, ईयरली डेट होती, आपको सेल रिपोर्ट वगैरह ईयरली रिपोर्ट चेक करना होता, ईयरली आपने कितना टर्नओवर किया कंपनी ने, ईयरली कितना लॉस हुआ, तो इस तरह का जो डेटाबेस होता है, इस तरह का जो डेटा होता है, उसमें से आप फिल्टर बहुत ही ज़्यादा फास्ट कर पाते हैं इस टाइप के ऑप्शन से। समझ में आ गया आपको? इस सिर्फ एक एग्जाम्पल था, आप एक नया एग्जाम्पल क्रिएट करके देखना डेट वाइज, तो आप यहाँ से डिफरेंट टाइप से फिल्टर कर पाएंगे। डेज की जगह फिर आप मंथ को भी यूज़ ले पाएंगे, फिर आप क्वार्टरली, ईयरली ये सब भी यूज़ में ले पाएंगे। अभी मैं मंथ कर लूँगा तो कोई मतलब ही नहीं है, सिर्फ यहाँ पर जनवरी का डेटा शो होएगा। जैसे मैं फरवरी करूँगा तो कुछ भी शो नहीं होगा, क्योंकि मैंने तो एक ही मंथ की एंट्री करी हुई है। समझ में आ गई ना आपको बात? देखिए मैंने यहाँ पर फरवरी पे क्लिक करा तो कोई भी डाटा नहीं आया, तो इसलिए मैंने वहाँ पर डेज सेलेक्ट किया हुआ था। अगर मैं यहाँ से क्लोज करता हूँ तो सभी डेटा मेरे सामने आ जाएगा। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर हाइपरलिंक। हाइपरलिंक का यूज़ करते हुए आप एक शीट को दूसरी शीट के साथ लिंक कर सकते हैं। कैसे? मान लीजिए आपके पास कोई एक मेन टेबल है, यानी मेन कोई शीट है, उस शीट में आप काम कर रहे हैं और उस शीट से रिलेटेड एक और शीट है जिसमें उस शीट से रिलेटेड ही कोई डेटा है, तो आप दोनों शीट को आपस में लिंक कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर एक शीट को लिंक करके आपको दिखाता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, इस ऑप्शन को यूज़ करके दिखाने के लिए यहाँ पर मैं लिखूंगा सेल रिपोर्ट बाय डेट और उस टेक्स्ट को लिंक कर दूंगा मैं एक दूसरी शीट के साथ, और उस शीट में मान लो मैंने सेल की जो रिपोर्ट बनाई हुई है वो डेट वाइज बनाई हुई है। यहाँ पर देखिए कहीं भी डेट वाला कॉलम नहीं है। मान लीजिए डेट मैंने अलग से किसी शीट के अंदर एंटर करके रखी हुई है, तो मैं चाहूँ तो यहीं से उस शीट पे डायरेक्ट जंप कर सकता हूँ।
तो हाइपरलिंक का यूज़ करके आप दो या उससे ज़्यादा शीट्स को आपस में लिंक कर सकते हैं। कैसे? तो पहले तो मैं यहाँ पर टेक्स्ट लिख देता हूँ। ठीक है, मैंने यहाँ पर लिखा सेल रिपोर्ट बाय डेट। अब मैं इसे लिंक कर दूंगा। लिंक करने के लिए पहले इसे सेलेक्ट करिए, उसके बाद हाइपरलिंक पर क्लिक करिए और यहाँ से आप उस शीट को सेलेक्ट कर लीजिए जिसे आपको इसके साथ लिंक करना है, मतलब इस शीट के साथ। तो शीट का नाम क्या है? Main sheet for pivot table, इसके साथ मैं लिंक कर रहा हूँ। एक नई शीट मान लीजिए आपने भी क्रिएट कर रखी है, मैंने क्रिएट कर रखी है, डेस्कटॉप पर सेव है, तो मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ से सेल रिपोर्ट बाय डेट वाली शीट को सेलेक्ट कर लिया है। तो यहाँ पर देखिए एक लिंक क्रिएट हो गया है ब्लू कलर में। अब मैं जैसे ही देखिए माउस का पॉइंटर इस लिंक पर लेकर जा रहा हूँ तो ये बोल रहा है इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी शीट ओपन हो जाएगी। तो मैं इस पर क्लिक करके दिखाता हूँ आपको। तो जैसे ही मैंने इस पर क्लिक करा तो देखिए एक नई शीट ओपन हुई है जिसमें लिखा है सेल रिपोर्ट बाय डेट। अब इसमें हालांकि ऐसा कोई एंट्री मैंने नहीं की हुई है, मान लीजिए आपके पास ऐसी शीट हो तो आप लिंक कर सकते हैं, मेरे को तो सिर्फ आपको सिखाना था। ठीक है, तो इस तरह से आप इस ऑप्शन का यूज़ करते हुए शीट्स को आपस में लिंक कर सकते हैं। आप यहाँ से लिंक भी बना सकते हैं वापस उस शीट पे जाने का। ठीक है, जैसे हम उससे इस पर आए तो इससे उस पर भी जा सकते हैं। करना क्या है, आपको इंसर्ट में जाना है, यहाँ पर कोई टेक्स्ट लिखना है, उस शीट का नाम लिखना है, यहाँ से हाइपरलिंक में जाना है और उस शीट को ढूंढ के जिस भी लोकेशन पे वो शीट सेव हो बस सेलेक्ट करें और ओके पर क्लिक कर दें, उससे वो शीट लिंक हो जाएगी। समझ में आ गया आपको हाइपरलिंक का क्या यूज़ है। इसके बाद देखिए यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है, वो है टेक्स्ट बॉक्स। टेक्स्ट बॉक्स का यूज़ करते हुए आप क्या कर सकते हैं, अलग से कहीं पर भी टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट कर सकते हैं, आप टेक्स्ट लिख सकते हैं। देखिए अगर मुझे यहाँ पर कुछ लिखना है, कुछ टाइटल देना है, जैसे मैंने लिख दिया रिपोर्ट, तो टेक्स्ट बॉक्स से आप ऐसे नया अलग से टेक्स्ट लिख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है वो है header and footer. Header and footer की हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, टॉप में और बॉटम में अलग से कोई पेज नंबर, शीट का नाम, टाइटल, ये सब डिस्प्ले करवा सकते हैं। कहाँ पर? टॉप में और बॉटम में। जब ये प्रिंट निकलेगा तब आपको पता लग जाएगा, पेपर पे लिखा हुआ आएगा। तो यहाँ पर जैसे आप हेडर एंड फूटर पे क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर देखेंगे कि हेडर एंड फूटर पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे लगाने के लिए। जैसे मैंने यहाँ पर पेज नंबर पर क्लिक करा तो पेज नंबर लग जाएगा। देखिए यहाँ पर पेज नंबर वन आ गया। ठीक है, तो आप चाहे शीट का नाम शो करवा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, पिक्चर शो करा सकते हैं आप। ओके फ्रेंड, तो देखिए अब नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर आ, हमारे पास वर्ड आर्ट बोल सकते हैं आप इसे। काफ़ी तरह की आपको यहाँ पर डिज़ाइन मिल जाएगी। अगर आप इसे भी यूज़ करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर कर सकते हैं। जस्ट आपको क्लिक करना है तो, तो आप जो स्टाइल सेलेक्ट करेंगे ना उसी स्टाइल का आपको यहाँ पर टेक्स्ट मिल जाएगा। आप इसे एडिट कर सकते हैं। डबल क्लिक करिए, उसके बाद आप कंट्रोल के साथ ये दबाइए, पूरा सेलेक्ट हो जाएगा। और फिर आपको जो लिखना है आप यहाँ पर लिख सकते हैं। जैसे मैं लिख देता हूँ डेमो। देखिए यहाँ पर डेमो भी उसी स्टाइल में दिखाई दे रहा है जिस स्टाइल को हमने सेलेक्ट करा था। ठीक है, डिलीट करना है, साइज़ बढ़ाना है, आप यहाँ से सब कर सकते हैं। ये आपकी चॉइस है कि आप इसे कैसा डिज़ाइन करना चाहते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट चलते हैं सिग्नेचर। तो सिग्नेचर के लिए हम यहाँ पर इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक विंडो ओपन होगी। सिग्नेचर एक्चुअल में क्या होता है कि आप शीट पर अपने सिग्नेचर लास्ट में दिखा सकते हैं। तो सिग्नेचर सेटअप के अंदर मैं गया, यानी मैंने इस ऑप्शन पे क्लिक करा तो यहाँ पर एक विंडो खुली। इस विंडो के अंदर मैं क्या करूँगा, अपना नाम यहाँ पर जैसे लिख दूंगा। मैंने यहाँ पर अपना नाम लिख दिया। उसके बाद आपकी जो भी यहाँ पर पोस्ट है, आप अगर आप किसी कंपनी में काम करें तो यहाँ पर आप अपनी पोस्ट दे सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर मैनेजर लिख दिया और यहाँ पर आप अपना ईमेल एड्रेस दे सकते हैं। तो इसे मैं रहने देता हूँ फिलहाल और ओके पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर लास्ट में इसे आप सेट कर सकते हैं अपनी शीट के अंदर, ये भी प्रिंट में आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से आप सिग्नेचर शो कर सकते हैं। इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर, वो है इक्वेशन। इक्वेशन की अगर आपको नॉलेज है तो आप अपनी एक्सेल शीट के अंदर इसे लेकर आ सकते हैं और इसे एडिट कर सकते हैं। जस्ट आपको क्लिक करना है तो इक्वेशन देखिए यहाँ पर आ जाएगी। तो देखिए यहाँ पर एक इक्वेशन आ चुकी है, इसे आप एडिट कर सकते हैं। अगर आपको मैथ्स आती है, आपको नॉलेज है तो आप इस बात को समझ जाएंगे। इसके बाद देखिए Insert Menu के अंदर अगर हम चलते हैं तो यहाँ पर हमें सिंबल का ऑप्शन मिल जाता है। तो जो सिंबल कीबोर्ड पर नहीं है, अगर आपको उनकी रिक्वायरमेंट है तो आप सिंबल से लेकर आ सकते हैं। काफ़ी तरह के आपको सिंबल मिल जाएंगे। जैसे अगर आपको कहीं कॉपीराइट दिखाना है, टीम दिखाना है या आर का ऐसा सिंबल दिखाना है तो आप यहाँ पर जस्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे सिंबल मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ से आपको जस्ट सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको इंसर्ट पर क्लिक करना है। तो मैं यहाँ से सी वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ कॉपीराइट का और इंसर्ट पर क्लिक करता हूँ। तो जहाँ पर भी आपका कर्सर होगा ना, वहाँ पर ये देखिए सिंबल इंसर्ट हो जाएगा। तो ये था फ्रेंड्स हमारा Insert Menu या Insert Tab. अब हम चलते हैं Page layout Menu के अंदर। आप इसे Page layout Tab भी कह सकते हैं। जैसा कि नाम से पता लग रहा है पेज लेआउट, यानी यहाँ पर सब पेज से रिलेटेड ही आपको ऑप्शन मिलेंगे। जब आप प्रिंटर से प्रिंट निकालेंगे तो उस समय इन ऑप्शन की आपको काफ़ी ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है मार्जिन्स। इसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, अपने पेज की मार्जिन सेट कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट ये नॉर्मल मार्जिन पर होता है। उसके बाद देखिए देखिए नॉर्मल मार्जिन पर होता है तो देखिए क्या होता है, पहले वो समझिए। अब मैं अगर इसका प्रिंट निकालता हूँ तो प्रिंट निकालने के लिए क्या करूँगा, मैं फाइल मेन्यू में जाऊँगा, यहाँ पर मैं प्रिंट पर क्लिक करूँगा, लेकिन उससे पहले देखिए आपको यहाँ पर प्रीव्यू दिखाई दे रहा है। अब आप ये देखिए कि यहाँ पर जो आपको जगह दिखाई दे रही है ना, ये जगह भी आप यूज़ कर सकते हैं। बस आपको क्या करना है, मार्जिन बदलना है। तो यहाँ पर देखिए मार्जिन्स के अंदर जाएंगे हम और यहाँ से अगर हम नेरो कर दें, देखो मैंने नेरो कर दिया। अब मैं वापस से फाइल में जाता हूँ और यहाँ पर प्रिंट पर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर आप नोटिस करना, देखिए यहाँ पर जगह कितनी कम हो गई, यानी ज़्यादा से ज़्यादा हम जगह यूज़ कर पा रहे हैं। तो इस तरह से आप मार्जिन्स के अंदर चेंजेस कर सकते हैं। तो आपको वहाँ पर तीन मार्जिन मिलती हैं। देखिए मार्जिन्स के अंदर आपको एक तो वाइड मिल जाता है, इस पर क्लिक करके भी मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। फाइल में जाता हूँ और यहाँ पर प्रिंट पर क्लिक करता हूँ तो देखिए प्रीव्यू, आप यहाँ पर देखिए कितनी ज़्यादा स्पेसेस आ चुकी हैं। तो इस तरह से आप मार्जिन्स को एडजस्ट कर सकते हैं। आप चाहे तो यहाँ से भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर कोने में देखिए बिल्कुल नीचे यहाँ पर आपको शो मार्जिन पर क्लिक करना है, आप यहाँ से भी एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ से देखिए थोड़ा आप इधर सरका सकते हैं, इधर से सरका सकते हैं। अगर आपको लगता है कि जो ये आपकी जो टेबल है ये कट रही है, प्रिंट में नहीं आ रही है, तो आप यहाँ से भी मार्जिन सेट कर सकते हैं। कहाँ से? प्रिंट के अंदर, प्रीव्यू के अंदर जाकर, ठीक है। और यहाँ पर कोने पर आपको क्लिक करना है, यहाँ से भी आप मार्जिन को सेट कर पाएंगे। इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है वो है ओरिएंटेशन। और ओरिएंटेशन के अंदर आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, पोर्ट्रेट और लैंडस्केप। बाय डिफ़ॉल्ट ये पोर्ट्रेट पर है। पोर्ट्रेट मतलब अगर आपका जो पेज है वो बिल्कुल सीधा है तो वो कहलाएगा पोर्ट्रेट। अभी देखिए सीधा मतलब ऐसे, और अगर मैं इसको ऐसे घुमा दूं, देखिए मैं आपको समझाता हूँ। अभी इसका अगर हम प्रिंट प्रीव्यू चेक करें, प्रिंट में जाते हैं, तो ये पेज आपको कैसा दिखाई दे रहा है, देखिए मैं छोटा करूंगा तब आपको और अच्छा, बिल्कुल देखिए सीधा। अगर ये यूँ घुमा दूँ, मैं इस पेज को तिरछा कर दूँ, तो फिर उसके लिए मुझे यहाँ से ओरिएंटेशन में जाकर लैंडस्केप को सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो जैसे मैं इसको सेलेक्ट करूँगा तो देखना पेज घूम जाएगा। अब मैं अगर फाइल में जाकर प्रिंट पर क्लिक करता हूँ तो अब आप देखो पेज कैसा हो चुका है, घूम चुका है। तो अगर आपको लगता है कि आपकी जो शीट है यानी आपका जो टेबल है वो प्रिंट में इधर से कम पड़ रही है, मतलब नीचे तो उसको ज़्यादा ज़रूरत नहीं है लेकिन इस तरफ ज़्यादा ज़रूरत है, तो आप अपने पेज को घुमाकर प्रिंट निकाल सकते हैं, या पहले घुमा लीजिए डिज़ाइन करने से पहले। अगर आपको लगता है कि आपको ज़रूरत इस तरफ ज़्यादा है इधर कम है, तो फिर आप ऐसे घुमाकर यानी यहाँ पर ओरिएंटेशन में जाकर आप लैंडस्केप सेलेक्ट कर कर ही डिज़ाइन करें। देखिए इससे आपको बेनिफिट ये होगा कि आपको देखिए यहाँ पर ये डैश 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 वाली एक लाइन दिखाई दे रही है, यानी ये लाइन कह रही है कि अगर आप इसके बाहर काम करते हैं ना यहाँ पर, तो ये प्रिंट में नहीं आएगा, यानी वो एक सिंगल पेज के अंदर नहीं आएगा। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ micro solution, ठीक है। और अगर मैं इसका प्रिंट निकालता हूँ, देखिए प्रिंट निकालने के लिए पहले मैं फाइल में जाऊँगा और प्रिंट पर क्लिक करूँगा, तो यहाँ पर आप देखें वो नहीं आ रहा ना, क्योंकि हमने जो ए फोर साइज का पेज होता है ना उसका क्राइटेरिया क्रॉस कर लिया, उसका जो ए फोर साइज का क्राइटेरिया है ना वो हम क्रॉस कर चुके हैं, यानी हम बाहर लिख चुके हैं। अगर मैं इसे यहाँ से कट करके यहाँ पर रख दूँ तो ये प्रिंट में भी आएगा। चलिए मैं आपको चेक कराता हूँ, देखिए आ रहा है प्रिंट में, ये देखिए, ठीक है। इसका मतलब अगर आप काम करने से पहले ही पेज की सेटिंग कर लें, अपनी शीट की सेटिंग कर लें, तो फिर आपको प्रिंट में कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो हमेशा यही हैबिट बनाइए कि आपको अगर प्रिंट निकालना है, अगर प्रिंट नहीं निकालना तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्रिंट निकालना है आपको तो आप पहली शुरुआत में ऐसी सेटिंग्स करके काम करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। अन्यथा फिर क्या होगा, आपको क्या करना पड़ेगा, बाद में सेटिंग करके एक नए पेज पर अपने डेटा को ट्रांसफ़र करना होगा। तो उससे बेटर है कि पहली शुरुआत में सब सेटिंग्स करके आप काम करें। तो ओरिएंटेशन में आप चूज़ करें कि आपको पोर्ट्रेट रखना है या लैंडस्केप रखना है, आप शुरुआत में चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद देखिए साइज़ में जाकर आपको ये सेट करना है कि आपको जिस पेपर पर प्रिंट करना है उस पेपर की साइज़ क्या है। तो जो प्रिंटर वाला बाय डिफ़ॉल्ट जो नॉर्मल पेपर होता है जिस पर आप अधिकतम प्रिंट करते हैं वो ए फोर साइज का होता है, तो यहाँ से हम ए फोर सेलेक्ट करेंगे। जो जेरोक्स वाला पेपर होता है ना नॉर्मल, मैं ए थ्री की बात नहीं कर रहा, जेरोक्स मशीन तो क्या करती है, बड़ा वाला पेपर भी प्रिंट कर सकती है ए थ्री साइज़ का, लेकिन एक प्रिंटर की और जेरोक्स मशीन की अगर हम बात करें नॉर्मल प्रिंटिंग की, तो वो ए फोर साइज का होता है। बाकी तो काफ़ी सारी साइज़ है यहाँ पर, बट यहाँ पर आप ए फोर सेलेक्ट कर लें क्योंकि ज़्यादातर यही यूज़ में लाया जाता है, ठीक है। बाकी फिर आप अपने हिसाब से कस्टम या लेटर हेड वगैरह सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पर आपको काफ़ी सारी साइज़ मिल जाती है। इसके बाद यहाँ पर हमें नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है, वो है हमारा प्रिंट एरिया। अब प्रिंट एरिया नाम से पता लग रहा है कि अगर हम बिना कुछ सेलेक्ट करें, अभी देखिए फाइल में जाता हूँ मैं दोबारा, प्रिंट पर क्लिक करता हूँ, तो जो पूरी शीट थी ना उसमें जितना भी डेटा था ना वो एक पेज पर जितना आ सकता है उतना पूरा दिखा देगा। देखिए इस शीट पर ये पूरा डाटा एक साथ आपको दिखाई दे रहा है, मतलब ये सभी प्रिंट होगा। अब मान लीजिए कि आपको केवल इस शुरुआत के फाइव प्रोडक्ट तक ही प्रिंट करना हो, मान लो इसके नीचे के नहीं प्रिंट करना आपको, तो आप क्या करें, सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से प्रिंट एरिया सेलेक्ट कर लें, सेट प्रिंट एरिया। अब अगर आप फाइल में जाकर प्रिंट प्रीव्यू चेक करते हैं तो यहाँ पर देखिए हेडफोन तक ही मैंने सेलेक्ट करा था ना, तो देखिए हेडफोन तक ही दिखाई दे रहा है। तो इसका मतलब प्रिंट एरिया से आप क्या डिसाइड कर सकते हैं प्रिंट करने से पहले कि आपको कितना डाटा प्रिंट करना है अपनी शीट में से, अपनी टेबल में से आपको जितना डेटा प्रिंट करना हो ना उतना आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप प्रिंट कर सकते हैं। फिर आप प्रिंट पर क्लिक करेंगे तो प्रिंट निकल जाएगा। इसके बाद आप चाहें तो क्लियर प्रिंट एरिया पर क्लिक करके क्लियर कर सकते हैं, नहीं तो हमेशा क्या करेगा वो उसी एरिया का प्रिंट करने लग जाएगा अगर आपको याद नहीं रहा तो। इसलिए यहाँ से जब आपका काम हो जाए तो क्लियर प्रिंट एरिया पे क्लिक करके क्लियर कर लें। इसके बाद देखिए यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है ब्रेक्स। ब्रेक्स के अंदर आप क्या कर सकते हैं, अपने इस पेज को, मतलब ये जो शीट है इसके अंदर आप क्या कर सकते हैं, अलग एक पेज ब्रेक बना सकते हैं। मैंने क्या करा, इस वाली शीट के अंदर यानी इस टेबल के अंदर ये बी वाली सेल सेलेक्ट कर ली, यानी जहाँ मैंने बी डेटा के रूप में एंटर किया हुआ है उसे सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद मैं ब्रेक्स में गया और मैंने यहाँ से इंसर्ट पेज ब्रेक पर क्लिक करा। अब मैं आपको फाइल में जाकर इसका प्रिंट चेक कराता हूँ ताकि आपको बात समझा पाऊँ कि नोटिस करना, बी से नीचे का डेटा, मतलब मैंने जो बी सेलेक्ट करा था ना सिर्फ उसके ऊपर ऊपर का डेटा यहाँ पर शो कर रहा है, उससे नीचे का डेटा शो नहीं कर रहा क्योंकि वो एक डिफरेंट पेज बन गया है, मतलब एक अलग सेक्शन बन गया है। तो आप चाहें तो ऐसे पेज ब्रेक कर सकते हैं, यानी इतना पेज अलग है। यहाँ पर देखिए एक लाइन आ चुकी है, अगर आपको दिख रहा है Video में तो यहाँ पर देखिए एक लाइन आ चुकी है, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर एक लाइन आ रही है ना, तो इस लाइन के ऊपर का डाटा प्रिंट होगा। तो इस तरह से आप पेज ब्रेक कर सकते हैं कहीं से भी। ये आपको अगर रिक्वायर्ड हो तो आप यूज़ में लेकर देखना। तो मैं क्या करता हूँ, रिसेट ऑल पेज ब्रेक पर क्लिक करके रिसेट कर देता हूँ, सब कुछ रिसेट हो गया, ठीक है।
इसके बाद नाम से पता लग रहा है बैकग्राउंड, तो बैकग्राउंड वाले इस ऑप्शन से क्लिक करके आप बैकग्राउंड चूज़ कर सकते हैं, यानी बैकग्राउंड इमेजेस ला सकते हैं यहाँ पर। इसके बाद देखिए यहाँ पर एक प्रिंट का ऑप्शन है, प्रिंट टाइटल्स, तो यहाँ से भी आप प्रिंट वगैरह सेट कर सकते हैं। जैसे आप पेज को सेट कर सकते हैं, देखिए वही पोर्ट्रेट लैंडस्केप का ऑप्शन आ गया। यहाँ से आप पेज को फिट कर सकते हैं, यहाँ से आप पेज की साइज़ को सेलेक्ट कर सकते हैं, मार्जिन सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी आपको काफ़ी सारे पेज से रिलेटेड ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ से आप देखिए टॉप मार्जिन्स को बढ़ा सकते हैं अगर आपको लगता है कि आपका टेक्स्ट कट रहा है, लेकिन आप प्रिंट प्रीव्यू में से बढ़ाएंगे तो वहाँ पर आपको प्रीव्यू भी दिखता रहेगा, जहाँ मैंने आपको सिखा दिया है ना ऑलरेडी मार्जिन कैसे सेट करते हैं। तो यहाँ से क्या पता नहीं लग पाएगा आपको, लेकिन वहाँ पर पता लग जाएगा। ठीक है, हेडर फुटर आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको ग्रिड लाइंस का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर व्यू तो टिकी रहेगा, लेकिन प्रिंट पर अगर आप क्लिक करते हैं तो क्या होगा। तो पहले अगर हमने प्रिंट पर क्लिक नहीं किया हुआ, यानी प्रिंट को सेलेक्ट नहीं किया हुआ, तो उससे क्या होता है वो समझिए। जैसे मान लो कि ये जो टेबल है इसकी बॉर्डर मैं पहले हटा देता हूँ, क्योंकि मैंने इसमें बॉर्डर लगाई हुई है। तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, नो बॉर्डर सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब मैं देखिए अगर आपको इसका प्रीव्यू चेक कराऊँ तो यहाँ पर देखिए प्रीव्यू चेक करिए, तो ओनली डेटा डेटा शो हो रहा है। देखिए अगर आप चाहते हैं, आप बॉर्डर नहीं लगाना चाहते हैं और आप चाहते हैं जो एक्सेल में ये आपको डिफ़ॉल्ट बॉर्डर्स मिली हैं, ये देखिए सेल के अंदर आपको बॉर्डर्स दिखाई दे रही हैं चारों तरफ, यही शो हो जाए, आप खुद से बॉर्डर नहीं लगाना चाहते। अगर आप खुद से लगाना चाहते हैं तो वो मैंने आपको बता ही दिया था कि यहाँ से लगा सकते हैं, बट आप चाहते हैं कि जो डिफ़ॉल्ट है ना, जैसा यहाँ दिख रहा है ना वैसा कि वैसा ही वहाँ दिखाई दे, तो उसके लिए आप Page layout में जाएँ और यहाँ पर ये ग्रिड लाइन से नीचे जो आपको दिखाई देना है प्रिंट, इसको सेलेक्ट कर लें। इसके बाद देखिए अब आप प्रीव्यू देखिए, तो देखिए यहाँ पर आपको बॉर्डर भी दिखाई देने लग गई। तो इसका मतलब कि यहाँ से आप ये ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे ना प्रिंट वाला, तो ये जो आपको डिफ़ॉल्ट बॉर्डर्स मिलती है ना एक्सेल की तरफ से, ये भी वहाँ दिखाई देने लग जाएंगी। ठीक है, ग्रिड लाइंस बोलते हैं इन्हें। और वैसे आप चाहें तो बॉर्डर लगा सकते हैं, और फिर बॉर्डर लगाएंगे तो वो तो प्रिंट होगी, फिर इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ऐसे देखिए जब आप इस टेबल का प्रीव्यू देख रहे थे उस समय अगर आपको प्रिंट में ये भी चाहिए, क्या ये जो ऊपर आपको कॉलम दिखाई दे रहे हैं ए बी सी डी, ये भी चाहिए, इधर से वन टू थ्री फोर आपको रो की काउंटिंग दिखाई दे रही है, तो अभी ये प्रिंट में नहीं आ रहे। देखिए मैं फाइल में जाकर आपको दिखाता हूँ, प्रिंट में जाता हूँ, देखिए यहाँ पर कहाँ आ रहा ए बी सी डी ऐसे नहीं आ रहा, इधर रो की काउंटिंग नहीं आ रही। तो अगर आपको इन्हें भी शो करना है तो उसके लिए आपको ये हेडिंग्स के अंदर जाना और यहाँ पर देखिए प्रिंट पर क्लिक करना है। यहाँ से आप इस प्रिंट को सेलेक्ट कर लेना। अब अगर आप प्रीव्यू चेक करते हैं तो देखिए प्रिंट में जाकर देखिए preview A B column column के अंदर जो आपको ए और बी सी ऐसे दिखाई देता है वो भी यहाँ शो हो रहा है, और यहाँ पर देखिए रो की काउंटिंग भी दिखाई दे रही है। तो इस तरह से आप इस ऑप्शन से इन चीज़ों को सेलेक्ट कर सकते हैं, आपकी चॉइस है, आप दिखाना चाहें तो दिखा सकते हैं, नहीं दिखाना चाहें तो आप नहीं दिखा सकते। ठीक है, आप यहाँ से इन्हें हटा लेना, नहीं दिखेगी। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है ब्रिंग फॉरवर्ड सेंड बैकवर्ड। तो इसके लिए हमें इमेजेस की ज़रूरत पड़ेगी, तो मैं यहाँ से इंसर्ट में जाकर कोई भी दो इमेजेस ले लेता हूँ, कोई भी ले लेता हूँ, ताकि मैं बस आपको ये ऑप्शन सिखा पाऊँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक शेप बना ली, इस शेप को कलर फिल कर देता हूँ मैं ब्लैक।
और एक शेप इसकी कॉपी कर लेता हूँ और इसका कलर मैं चेंज कर देता हूँ। अब मैं आपको ये ऑप्शन सिखा पाऊँगा कौन से पेज लेआउट के अंदर। ये देखिए नाम से पता लग रहा है, पहले ये वाला देखते हैं, सेंड बैकवर्ड। अब ये मैंने सेलेक्ट कर लिया, मुझे अगर इसके पीछे भेजना है सेंड बैकवर्ड में जाऊंगा और यहाँ पर देखिए सेंड बैकवर्ड या send back, send to back, दोनों में से कोई भी सेलेक्ट कर सकता हूँ। तो मैं ये वाले पर क्लिक करता हूँ, देखिए इसके पीछे चला गया। तो फ्रेंड्स आप इन ऑप्शन से कुछ शेप को इस तरह से एडजस्ट कर सकते हैं, आगे रखना चाहें पीछे रखना चाहें, ये आपकी चॉइस है। नेक्स्ट आपके पास देखिए यहाँ पर एक सिलेक्शन का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करते हैं ना साइड में एक विंडो ओपन होगी। यहाँ से आप आपके जितने भी ऑब्जेक्ट आपने इसमें बना रखे हैं उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने रेक्टेंगल टू पर क्लिक करा तो रेक्टेंगल टू सेलेक्ट हो गया, रेक्टेंगल वन पे क्लिक करता हूँ तो रेक्टेंगल वन सेलेक्ट हो गया। कुछ इस तरह से इसका यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है अलाइन का। अलाइन के अंदर आपको इन ऑब्जेक्ट को कहाँ रखना है वो ऑप्शन मिल जाएंगे। तो आप चाहें तो लेफ्ट में रख सकते हैं, ठीक है, आप चाहे सेंटर में रख सकते हैं, ये आपकी चॉइस है कि आपको इन्हें कहाँ सेट करना है। तो आपको यहाँ पर काफ़ी सारे अलाइनमेंट के ऑप्शन मिल जाएंगे, आप इन्हें ट्राई करके देखना। इसके बाद देखिए यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है वो है ग्रुप का। अभी देखिए मैं इस ऑब्जेक्ट को मूव कर रहा हूँ तो ये वाला ऑब्जेक्ट यहीं रह जाता है। मान लीजिए इन दोनों को साथ में मुझे मूव करना है, एक ही ऑब्जेक्ट बनाना है, तो कंट्रोल बटन दबाकर मैं पहले इन दोनों को सेलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद मैं ग्रुप में जाऊँगा और यहाँ पर ग्रुप पर क्लिक कर दूंगा। अब ये दोनों ऑब्जेक्ट एक ही ऑब्जेक्ट में बदल चुके हैं। अब मैं दोनों में से किसी को भी मूव करूँगा, दोनों ही मूव होंगे। अब मुझे इन दोनों ऑब्जेक्ट को अलग अलग करना है तो यहाँ से मैंने ग्रुप में गया और अनग्रुप कर दिया, ठीक है। तो अब देखिए ये दोनों ऑब्जेक्ट अलग हो चुके हैं। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है हमारे पास रोटेशन का। तो यहाँ पर देखिए रोटेट, रोटेट में आप देखिए इस ऑब्जेक्ट को अपने हिसाब से कहीं भी मूव कर सकते हैं, जो भी डायरेक्शन में आप मूव करना चाहें, ठीक है। तो रोटेशन आप चेक कर लेना, किसी इमेज को लेकर देखना तो आपको रोटेशन अच्छे से समझ में आएगा। इसमें कोई इमेज इंसर्ट कर लेना, फिर आप रोटेशन से उसे मूव करके देखना, आपको समझ में आ जाएगा। तो यह था हमारा Page layout Menu या page layout tab. Okay friends, तो अब चलते हैं Formulas Menu के अंदर। तो यहाँ पर देखिए Formulas Menu को जैसे मैंने सेलेक्ट किया तो इसके अंदर काफ़ी सारे फंक्शंस एंड फॉर्मूलेज आ गए हैं। अब फ्रेंड्स मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि जो एक्सेल सॉफ्टवेयर है ये काफ़ी सारे कामों को करने के लिए बना है, तो इसलिए यहाँ पर डिफरेंट टाइप्स ऑफ फॉर्मूलेज हैं। अब जैसा कि Video मैं beginners के लिए बना रहा हूँ तो यहाँ पर मैं आपको सभी फॉर्मूले नहीं बता सकता, क्योंकि वैसे ही Video काफ़ी बड़ा हो चुका है। अगर मैं आपको सभी फॉर्मूले बताऊंगा तो यह Video काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, जिसे एडिट और अपलोड करने में मुझे काफ़ी टाइम लगेगा। तो मैं फार्मूला मेन्यू पर अलग से एक Video बनाऊंगा, लेकिन इस Video के अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट फॉर्मूले होते हैं वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, जिसके बिना बिल्कुल काम नहीं चलता। तो ठीक है फ्रेंड्स, तो अब हम अगर Formulas Menu के अंदर यहाँ पर इन सभी मेन्यूज़ को देखें तो जो फॉर्मूले लगाना आज मैं आपको इस Video में बता रहा हूँ उन्हें आप यहाँ से भी लगा सकते हैं। बट मैं आपको एक बात बताऊंगा कि फॉर्मूला हमेशा टाइप करना चाहिए, उससे हमें याद होता है।
ठीक है। बाकी आप यहाँ से लगाएंगे तो फॉर्मूला लग जाएगा और आप खुद टाइप करेंगे तो भी वो आगे से आगे आपको हिंट दे देगा कि आप कौन सा फॉर्मूला यूज़ करें, थोड़ा सा आपको टाइप करना होगा। तो चलिए जो फर्स्ट फॉर्मूला इस Video में मैं आपको बता रहा हूँ उसका यूज़ देखिए। उसका यूज़ बताने के लिए मैंने यहाँ पर देखिए एक टेबल बनाई हुई है और इस टेबल के अंदर ऑलरेडी मैंने कुछ डाटा को एंटर करके रखा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए टेबल है, सेल्स रिपोर्ट है ये एक्चुअल में, यहाँ पर प्रोडक्ट की लिस्ट है और यहाँ पर सेल्स अमाउंट है और यहाँ पर डेट है। अब देखिए यहाँ पर मैंने एक सिंपल फॉर्मूला लगाया हुआ है और वो है सम का, यानी ये जितना भी सेल्स अमाउंट है इनका मैंने टोटल करा हुआ है, देखिए यहाँ पर, ठीक है। और सम का फॉर्मूला तो मैंने आपको ऑलरेडी पहले ही बता दिया था। तो देखिए सम का फॉर्मूला मैंने यहाँ पर लगाया हुआ है, बहुत ही सिंपल है, फिर भी मैं एक बार और आपको बता रहा हूँ। इक्वल सम और यहाँ पर ब्रैकेट स्टार्ट किया मैंने और उसके बाद मैंने यहाँ पर ये सेल्स का जो अमाउंट है यहाँ से लेकर और नीचे तक, यानी यहाँ तक सेलेक्ट कर लिया और उसके बाद देखिए यहाँ पर ब्रैकेट को क्लोज कर दिया और एंटर कर दिया। तो यहाँ पर देखिए इनका सम आ चुका है, यानी टोटल सेल आ चुकी है। लेकिन ये मेरे को बताना नहीं था, आपको बताना क्या था वो देखिए। मुझे ये बताना था कि यहाँ पर देखिए मैंने फ़िल्टर भी अप्लाई किया हुआ है, इस टेबल पर फ़िल्टर अप्लाई किया हुआ है। और फ़िल्टर कैसे अप्लाई करते हैं ऑलरेडी मैंने आपको Home Menu के अंदर यहाँ से शॉर्ट एंड फिल्टर से अप्लाई करना बता दिया था, ठीक है। फ़िल्टर वाला यूज़ मैं आपको बता चुका हूँ। देखिए मैं यहाँ से फ़िल्टर करता हूँ, पहले तो सेलेक्ट ऑल हटा देता हूँ कि कीबोर्ड की कितनी सेल हुई। मैंने यहाँ से सिर्फ कीबोर्ड को सेलेक्ट किया और ओके कर दिया, तो यहाँ पर सिर्फ कीबोर्ड का डाटा सामने आएगा, जितने भी कीबोर्ड सेल हुए हैं और किस डेट को हुए हैं और कितने सेल हुए हैं वो अमाउंट आ जाएगा। लेकिन आप यहाँ पर देखिए जो टोटल सेल है ना उसके अमाउंट में चेंजेस नहीं हुआ। यानी मैं ये देखना चाहता हूँ कि फिल्टर करने के बाद जो भी प्रोडक्ट यहाँ डिस्प्ले हो रहा है और उसका जो भी सेल अमाउंट है उस सेल अमाउंट का अगर मैं टोटल सेल देखना चाहता हूँ तो सिंपल वाले सम फॉर्मूले से नहीं होगा। सिंपल वाला सम फॉर्मूला पूरी टेबल पर काम करता है, मतलब उस टेबल में जितना भी सेल अमाउंट है वो उसी के टोटल को दिखाएगा। मतलब फिल्टर होने के बाद जो डेटा आपको यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है सेल का, उस डाटा को इसने सम नहीं करा। सम किसको किया हुआ है इसने, जो मेन एक्चुअल डेटा है। यहाँ पर देखिए मैं सेलेक्ट ऑल करता हूँ तो यहाँ पर सेल का जो इतना भी डेटा है ना उसी को इसने यहाँ सम किया हुआ है। फिल्टर करने के बाद सम नहीं बदलेगा, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं कि जब फिल्टर करें तो उसके बाद सम भी उसी फिल्टर किए गए डेटा का दिखाए, जो डेटा फिल्टर होकर सामने आए ना उतना ही सम दिखाए, तो उसके लिए फिर देखिए एक दूसरा फॉर्मूला यूज़ करते हैं और फॉर्मूले का नाम है, यहाँ पर देखिए लगाऊंगा मैं अभी यहाँ पर सब टोटल। अब मैं सब टोटल की हेल्प से सब टोटल जो फॉर्मूला उसके अंदर मैं सम को यूज़ करूँगा और उससे फिर मैं यहाँ पर फिल्टर के बाद देख पाऊँगा जो भी सम करना चाह रहा हूँ मैं, जिसका भी सम देखना चाह रहा हूँ। तो चलिए मैं आपको लगा कर दिखाता हूँ। तो सबसे पहले लगाना इक्वल, उसके बाद लिखेंगे सब टोटल उसके बाद मैंने टैब दबा दिया तो पूरा फॉर्मूला सेलेक्ट हो गया। अब देखिए सब टोटल लिखने के बाद, ब्रैकेट स्टार्ट करने के बाद सब टोटल के अंदर आप बहुत सारे अलग अलग फॉर्मूलेज को यूज़ कर सकते हो। आप एवरेज देख सकते हो किसी पर्टिकुलर फिल्टर होने के बाद डेटा का अगर आप एवरेज देखना चाहते हो, फिल्टर होने के बाद आप डाटा को काउंट करना चाहते हो, तो यहाँ पर देखिए पूरी लिस्ट आ गई है कि सब टोटल के साथ आप अंदर और कौन-कौन से फॉर्मूले यूज़ कर सकते हो। बट अभी इस Video में मैं जो आपको दिखा रहा हूँ वो दिखा रहा हूँ सब टोटल के साथ सम करके। तो यहाँ पर आप देखना सम का जो नंबर है वो है नाइन, तो मैं यहाँ पर सम फॉर्मूले का नंबर दूंगा, ना कि सम लिखूंगा। यहाँ पर नंबर दे दिया मैंने नाइन, ठीक है। उसके बाद मैं लगाऊंगा कोमा और उसके बाद मुझे सेलेक्ट करना है कि सम किस टेबल में करना है, तो इस टेबल में करना है और इस टेबल में भी जो भी डेटा है वो डेटा आप सेलेक्ट कर लो जहाँ भी आपको सम करना है। तो मुझे इस सेल वाले डेटा को सम करना है ना, तो मैंने इस डेटा को सेलेक्ट कर लिया। तो सेल्स वाला जो डेटा है पूरा मैंने सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एड्रेस आ चुका है। उसके बाद ब्रैकेट क्लोज करके मैं एंटर कर दूंगा। तो यहाँ पर देखिए अभी तो पूरा क्या आ रहा है, टोटल आ रहा है। देखिए टोटल सेल पूरा दिखा रहा है। क्यों? क्योंकि अभी पूरी टेबल सामने है। लेकिन जैसे मैं फिल्टर करता हूँ, तो अब देखिए मैं फिल्टर करूँगा, सेलेक्ट ऑल हटाता हूँ और यहाँ से सिर्फ मैं कीबोर्ड को सेलेक्ट रहने देता हूँ और ये देखता हूँ कि कीबोर्ड का जो सेल्स है वो कितनी है। तो मैंने यहाँ पर जैसे ही फिल्टर किया तो आप नोटिस करेंगे जो नॉर्मल वाला सम था वहाँ पर तो देखिए यहाँ पर सेवेंटी सेवन थाउजेंड ही दिखा रहा है, लेकिन यहाँ पर देखिए सिक्सटीन थाउजेंड हो चुका है। यानी फ़िल्टर पर अगर आपको सम अप्लाई करना है, फ़िल्टर होने के बाद अगर आप चाहते हो कि केवल उसी डेटा का सम दिखाई दे जो फिल्टर होकर सामने आया, तो उसके लिए फिर आपको सब टोटल के अंदर सम वाला फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा। समझ में आ गया आपको? देखिए यहाँ से फिल्टर चेंज करते हैं हम, यहाँ से कीबोर्ड के जगह हम माउस को सेलेक्ट करते हैं और ओके पर क्लिक करते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो टोटल सेल है माउस की वो दिखाई दे रही है आपको कितनी है, फोर थाउजेंड और टू थाउजेंड। अगर इन दोनों को ऐड करते हैं तो कितना होता है, सिक्स थाउजेंड। तो टोटल सेल कितनी आ गई, सिक्स थाउजेंड। तो यहाँ पर मैंने सब टोटल वाला फॉर्मूला लगा दिया। समझ में आ गया आपको? सब टोटल के साथ आप सम का यूज़ कर सकते हैं, काउंट का कर सकते हैं, वो आप टेस्ट करके देखना, आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। आप एक अलग टेबल बनाना और उस पर काउंट वगैरह लगा कर देखना। अभी मैं आपको काउंट भी सिखा रहा हूँ वैसे आगे चल के इसी Video में। तो चलिए अब नेक्स्ट फॉर्मूले पे चलते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, जो नेक्स्ट फॉर्मूला है वो है इफ़ का फॉर्मूला। अब मैं इफ़ का फॉर्मूला आपको यूज़ करके दिखाऊंगा, यानी आप इफ़ की हेल्प से किसी अलग-अलग कंडीशन पर अलग-अलग डाटा को प्रिंट कर सकते हैं। मतलब आप कंडीशन बना सकते हैं और उस कंडीशन के मैच करने पर वो पर्टिकुलर डेटा प्रिंट हो जाएगा जो आपने सेट करा होगा। तो अच्छे से समझने के लिए मैं आपको यहाँ पर एक एग्जांपल देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक टेबल बनाई हुई है और इसमें मैंने सिंपली स्टूडेंट की जो मार्क्स से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है वो डाली हुई है। तो यहाँ पर टोटल मार्क्स हैं, उसके सब्जेक्ट्स मार्क्स हैं, ठीक है, उसकी परसेंटेज है। लेकिन यहाँ पर देखिए रैंक वाले जो कॉलम है वो खाली है, तो मैं रैंक भी यहाँ पर आपको निकाल के दिखाता हूँ। तो रैंक देखिए अलग अलग परसेंटेज पर अलग अलग हो सकती है। अब अलग अलग परसेंटेज पर अलग अलग होने का मतलब क्या है, अलग अलग कंडीशन पर। परसेंटेज मतलब कंडीशन हुई ना स्टूडेंट की, कि अगर स्टूडेंट के मार्क्स कम आएंगे तो कम टोटल आएगा, कम टोटल आएगा तो परसेंटेज भी कम होगी, तो ये एक अलग कंडीशन हो गई। तो अलग अलग कंडीशन पर अलग अलग हमें रैंक शो करवानी है, तो उसके लिए हम इफ़ फॉर्मूले का यूज़ करेंगे। तो देखो यहाँ पर मैं फॉर्मूला लगाऊंगा, लेकिन वो फॉर्मूला इस कोने में होने की वजह से मैं यहाँ पर लगा देता हूँ, फिर मैं यहाँ से कट करके यहाँ रख दूंगा, ठीक है, यहाँ यहाँ लगा दूंगा। तो पहले मैं यहाँ लगा देता हूँ ताकि आपको क्लियर दिखता रहे कि मैं कौन सा फॉर्मूला लगा रहा हूँ, ठीक है। चलो यहाँ लगा देते हैं हम। तो सबसे पहले हम लगाएंगे इक्वल। अब देखिए अगर हम रैंक निकाल रहे हैं तो रैंक किस पे डिपेंड करेगी, परसेंटेज पर। जितनी अच्छी परसेंटेज उतनी अच्छी रैंक। तो हमें अब देखिए परसेंटेज चेंज हो सकती है, तो परसेंटेज चेंज हो सकती है तो जो जो चेंजेस है ना उस पर मुझे कंडीशन बनानी पड़ेगी, और कंडीशन बनाने के लिए मैं इफ़ वाले फॉर्मूले की हेल्प लूँगा। तो यहाँ पर मैंने लिखा इफ़ सबसे पहले, फिर मैंने ब्रैकेट स्टार्ट कर दिया। ब्रैकेट स्टार्ट करने के बाद यहाँ से मैंने सेल को सेलेक्ट कर लिया, क्योंकि ये वही सेल है जहाँ पर परसेंटेज है। उसके बाद देखिए यहाँ पर जैसे सेलेक्ट करा तो जे ट्वेंटी नाइन ऑटोमेटिक आ गया। अब यहाँ पर आएगा, यहाँ पर हमें बनानी है कंडीशन। तो हम ऐसे बोलेंगे कि जे ट्वेंटी नाइन में जो भी परसेंटेज हो, एक्चुअल में तो वो वैल्यू है कि जे ट्वेंटी नाइन में जो भी वैल्यू है अगर वो ग्रेटर देन है, ठीक है, या इक्वल है, हमने इक्वल भी लगा लिया सेवेंटी के, तो हम ये प्रिंट करना चाहते हैं कि कोमा नीचे लगाना है, फिर आपको फिर डबल इन्वर्टेड कोमा में जो आप प्रिंट करना चाहते हैं वो लिख दें। तो अभी मैं प्रिंट करना चाहता हूँ फर्स्ट रैंक और डबल इन्वर्टेड कोमा बंद। तो ये फर्स्ट कंडीशन बन गई कि जब भी परसेंटेज वाली वो सेल है या वो पूरा कॉलम है उसमें जो भी परसेंटेज होगी अगर वो सेवेंटी से ज़्यादा होगी या सेवेंटी होगी तो ऑटोमेटिक रैंक में क्या प्रिंट हो जाएगा, फर्स्ट रैंक, ठीक है। लेकिन ये तो एक कंडीशन हुई, मान लो सेवेंटी से कम हो तो, तो फिर क्या प्रिंट करेंगे, तो उसके लिए हमें फिर से कंडीशन बनानी पड़ेगी। तो फिर से कंडीशन बनाने के लिए एक कोमा नीचे आएगा, फिर से आपको इफ़ स्टार्ट करना है, इफ़ यदि, फिर आपको ब्रैकेट लगाना है, ठीक है, फिर सेम रिपीट होगा। जे ट्वेंटी नाइन, हमने जे ट्वेंटी नाइन सेल का एड्रेस ले लिया, फिर बोला कि अगर जे ट्वेंटी नाइन की वैल्यू ग्रेटर देन इक्वल, आप जो ये कंडीशन के अंदर मैं क्राइटेरिया दे रहा हूँ ना, ये आप अपने हिसाब से बदल सकते हैं, ठीक है। अब मैंने यहाँ पर दे दिया फिफ्टी कि जे ट्वेंटी नाइन में जो वैल्यू है यानी जो परसेंटेज है वो फिफ्टी के इक्वल हो या फिफ्टी से ज़्यादा हो तो फिर प्रिंट करें, एक कोमा नीचे डबल इन्वर्टेड कोमा, इसके अंदर मैंने बोल दिया सेकंड रैंक, ठीक है। तो ये भी एक कंडीशन बन गई। अब मान लो इससे भी कम अगर परसेंटेज हो तो फिर क्या प्रिंट करेगा, तो फिर उसके लिए भी हमने हमारे इस फॉर्मूले को तैयार कर लिया, एक कोमा नीचे लगाया, फिर से हमने एक नई कंडीशन बनाई, बोले यदि, इफ़ लगाया मतलब यदि अब जो जे ट्वेंटी नाइन के अंदर, जे ट्वेंटी नाइन के अंदर जो परसेंटेज आएगी, या तो ग्रेटर देन है या इक्वल है, जो भी परसेंटेज है या जो भी वैल्यू है, वो हम क्राइटेरिया सेट कर देते हैं यहाँ पर, उम, थर्टी, ठीक है। वैसे आप अपने हिसाब से कुछ भी कर सकते हैं, मैंने थर्टी कर दी। फिर एक कोमा नीचे लगाया तो मैं यहाँ डबल इन्वर्टेड कोमा के अंदर प्रिंट कर लूँगा थर्ड रैंक। अब इससे भी अगर किसी की कम परसेंटेज हो, किससे, थर्टी से, तो फिर उसकी कोई रैंक ही नहीं होगी, ठीक है। अब जैसे अगर आप रैंक की जगह या तो डिवीज़न प्रिंट कर रहे हैं, first division, second division, third division या फेल, या फिर आप ग्रेड प्रिंट कर रहे हैं A grade, B grade, C grade, तो भी आप कर सकते हैं। बस आपको फर्स्ट रैंक की जगह ग्रेड प्रिंट कर देना है और ये क्राइटेरिया फिफ्टी, सेवेंटी आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं। यहाँ पर जो भी क्राइटेरिया मैच करेगा उसी हिसाब से प्रिंट हो जाएगा। अब देखो, अगर आप चाहते हैं कि कोई भी क्राइटेरिया मैच ना करे तो एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू प्रिंट हो जाए, तो आप कैसे प्रिंट करेंगे, एक कोमा आपको नीचे लगाना है और डबल इन्वर्टेड कोमा में वो डिफ़ॉल्ट वैल्यू प्रिंट कर देनी है। तो यहाँ पर मैं डिफ़ॉल्ट वैल्यू के रूप में फेल लिख देता हूँ, ये डिफ़ॉल्ट वैल्यू प्रिंट हो जाएगी। जब कोई भी क्राइटेरिया मैच नहीं करेगा यहाँ पर, तो ये डिफ़ॉल्ट वैल्यू फेल प्रिंट कर देगा। अब अपन ने कितने ब्रैकेट स्टार्ट किए थे, तीन ब्रैकेट स्टार्ट किए थे, हम तीन ब्रैकेट को क्लोज कर देते हैं, एक दो तीन, और एंटर कर देते हैं। तो यहाँ पर देखो फर्स्ट रैंक आ गई। फर्स्ट रैंक क्यों आ गई यहाँ पर, क्योंकि हमने ये सेलेक्ट करा था और सेवेंटी वन, सेवेंटी से ज़्यादा होता है ना, इसलिए यहाँ पर फर्स्ट रैंक आ गई। तो इस फॉर्मूले को मैं यहाँ से कट करता हूँ, कंट्रोल एक्स किया मैंने और यहाँ पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ तो मैंने इसलिए लगाया था ताकि आपको क्लियर दिख पाए, इस कोने में हो सकता है आपको ना दिखता पूरा फॉर्मूला। अब यहाँ मैं पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है, और इसकी थोड़ी सी साइज़ बढ़ा देता हूँ ताकि ये इसमें फिट हो जाए। देखिए फर्स्ट रैंक आ गई। अब मैं इस फॉर्मूले को यहाँ से ड्रैग करके नीचे तक ले जाता हूँ और इस सभी पे अप्लाई कर देता हूँ। तो ये देखिए फेल है। ये फेल क्यों है? क्योंकि इसकी परसेंटेज कितनी है, ट्वेंटी थ्री, और मैंने लास्ट जो क्राइटेरिया दिया था वो कितना दिया था, थर्टी का। तो थर्टी अगर ये हो जाए, इसका अगर मैं थोड़े से मार्क्स बढ़ाता हूँ, जैसे यहाँ पर मैं कर देता हूँ थर्टी, देखता हूँ कुछ फ़र्क पड़ता है कि थोड़ा सा और बढ़ा देता हूँ, यहाँ कर देता हूँ फोर्टी। ओके, अभी भी नहीं हो रहा, चलिए यहाँ पर कर देते हैं हम फोर्टी, यहाँ भी फोर्टी कर देते हैं, तो ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। तो इस तरह से आप इस फॉर्मूले का यूज़ करके डिवीज़न निकालिए, आप चाहो तो ग्रेड निकाल सकते हो, और आप ज़रूरी नहीं है डिवीज़न, ग्रेड और रैंक निकालें, आप इस इफ़ का यूज़ करके कोई भी कंडीशन के आधार पे कोई भी टेक्स्ट प्रिंट करवा सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट एग्जाम्पल पर चलते हैं और नेक्स्ट फॉर्मूले को देखते हैं। तो यहाँ पर मैंने नेक्स्ट फॉर्मूले को समझाने के लिए एक टेबल बनाई हुई है और इस टेबल के अंदर एम्प्लॉय का सीरियल नंबर, एम्प्लॉय का नाम, अटेंडेंस और सैलरी है। अटेंडेंस में मैंने पी और ए को यूज़ करा है और यहाँ पर सैलरी आपको दिखाई दे रही है इस टेबल के अंदर। तो देखिए नेक्स्ट जो फॉर्मूला है वो है हमारा काउंट इफ, और इस काउंट इफ वाले फॉर्मूले को मैं इस पर अप्लाई करके दिखाऊंगा। देखिए एक फॉर्मूला ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, वो था count, simple count. Simple count क्या करता है, जो भी आप उसको रेंज देंगे उस रे, रेंज के अंदर वो काउंट करके बता देगा कितनी वैल्यू है। ठीक है, जैसे मैं आपको सिंपल काउंट, पहले सिंपल काउंट दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर लगा के दिखाता हूँ, यहाँ इक्वल किया मैंने और यहाँ सिंपल लिखा काउंट, C O U N T, और मैंने यहाँ पर टैब दबाया। टैब दबाते ही देखिए ब्रैकेट लग गया है और मैं बोलता हूँ इसे काउंट करके बता दो कि टोटल कितनी वैल्यूज़ हैं। तो देखिए सिक्स वैल्यू है, यहाँ पर ही दिख जाएगा आपको सीरियल नंबर से, टोटल सिक्स है ये, तो इसने काउंट कर दिया। अब मान लो मुझे ये देखना हो कि इस टेबल के अंदर बहुत सारी एंट्री है और मुझे ये देखना है कि ऐसे कितने एम्प्लॉई है जिनकी सैलरी बीस हज़ार से कम है। अब बहुत सारे एम्प्लॉय की इसके अंदर सैलरी एंटर करके रखी हो मान लो टेबल के अंदर, तो मुझे इसे ढूंढने में बहुत टाइम लग जाएगा कि एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है जिसकी बीस हज़ार से कम है। तो उस केस में मैं काउंट इफ फॉर्मूले की हेल्प ले सकता हूँ, क्योंकि काउंट इफ फॉर्मूले का यूज़ करके आप कंडीशन के आधार पर काउंटिंग करवा सकते हैं। मतलब आप एक कंडीशन दे सकते हैं और उस कंडीशन के आधार पर ये काउंट करके आपको दे देगा। नॉर्मल काउंट कंडीशन पर काम नहीं करता, काउंट इफ कंडीशन पे काम करता है। तो देखिए कैसे काउंट इफ को यूज़ करते हैं। तो कंडीशन मैंने आपको क्या बता दी कि ऐसे कितने एम्प्लॉई है जिनकी सैलरी बीस हज़ार से कम है, तो ये कंडीशन हो गई ना, क्योंकि इसमें तो देखिए सभी तरह के एम्प्लॉई हैं जिनकी सैलरी किसी की बीस हज़ार भी है, किसी की बीस हज़ार से कम भी है, किसी की बीस हज़ार से ज़्यादा भी है। तो मुझे एक पर्टिकुलर कंडीशन पे आ, सर्च करना है, तो उसके लिए मैं काउंट इफ का यूज़ करूँगा। तो यहाँ पर मैं अप्लाई करता हूँ, यहाँ पर मैंने डिलीट बटन दबाया और यहाँ पर मैं फॉर्मूला दोबारा लगाता हूँ। ठीक है, यहाँ से भी मैं इसको हटा देता हूँ। तो देखिए मैंने सिंपल यहाँ पर एक स्ट्रक्चर बना लिया, यहाँ पर सर्च लिख लिया, यहाँ पर रिजल्ट लिख लिया, यहाँ पर कलर चेंज कर दिया है। सब मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया है सब कैसे डिजाइन करते हैं। बॉर्डर लगा रखी है, यहाँ पर कलर चेंज कर रखा है, यहाँ भी कलर चेंज करके सिंपल टेक्स्ट लिखा हुआ है। तो मैं फॉर्मूला यहाँ लगाऊंगा, जहाँ मुझे रिजल्ट देखना है ना मैं वहाँ फॉर्मूला लगाऊंगा। तो मुझे यहाँ रिजल्ट देखना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं फॉर्मूला टाइप करूँगा। फॉर्मूला टाइप करने के लिए मैंने इक्वल बटन दबाया कीबोर्ड से और टाइप करूँगा काउंट इफ, और जैसे ही मैंने टैब दबाया तो यहाँ पर देखिए फॉर्मूला जो है वो पूरा सेलेक्ट हो गया। अब काउंट इफ फॉर्मूला आप कैसे यूज़ करेंगे बिल्कुल आपको ध्यान से देखना है। सबसे पहले आपको रेंज देनी है, मतलब आपको काउंट इफ फॉर्मूला कहाँ अप्लाई करना है। तो मुझे इस जगह पर अप्लाई करना है, मतलब इस कॉलम में करना है, यानी इस डाटा पर करना है। देखिए मैंने डेटा सेलेक्ट कर लिया, मतलब काउंटिंग कहाँ करनी है, यहीं करनी है ना, तो मैंने यहाँ सेलेक्ट कर लिया, ये कॉलम सेलेक्ट हो गया। ये ऊपर से करना ज़रूरी नहीं है, आप सिर्फ डेटा डेटा सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सेलेक्ट कर लिया है मैंने। सेलेक्ट करने के बाद आपको एक कोमा लगाना है नीचे, नीचे मैंने एक कोमा लगाया। उसके बाद आप क्राइटेरिया कि आप कहाँ सर्च करना चाहते हैं। अब देखिए आप चाहें तो यहाँ पर डबल इन्वर्टेड कोमा देकर यहीं कंडीशन लगा सकते हैं। जैसे मैंने कंडीशन लगा के दिखा दिया आपको कि ग्रेट लेस देन हो जिसकी भी सैलरी ट्वेंटी थाउजेंड से वो एम्प्लॉय की काउंटिंग हो जाए, ठीक है, जिसकी भी सैलरी क्या हो ट्वेंटी थाउजेंड से कम हो। और ब्रैकेट मैंने क्लोज कर दिया। अब जैसे एंटर करूँगा तो इन्हों इसने मुझे बता दिया इस फॉर्मूले ने कि ऐसे फोर एम्प्लॉय है जिसकी सैलरी ट्वेंटी थाउजेंड से कम है। तो देखिए एक, दो, तीन और चार, ठीक है, चार जने ऐसे हैं, काउंटिंग करके बता दिया। लेकिन अब अगर मैं ये देखना चाहता हूँ कि जिसकी सैलरी फिफ्टीन थाउजेंड से कम हो ऐसे कितने जने हैं, तो उसके लिए या तो मुझे यहाँ डबल क्लिक करके फॉर्मूले में फिर से चेंजेस करना पड़े, यहीं लिखना पड़ेगा, तो ये सही हैबिट नहीं है, ठीक है। तो बार बार यहाँ पर मुझे चेंज करना पड़े, उससे अच्छा कि मैं एक ऐसा फॉर्मूला बना लूँ कि मैं यहाँ पर बस सर्च करते जाऊँ और यहाँ पर मुझे रिजल्ट मिलता जाए। तो वो काम कैसे करेंगे वो देखिए, ये भी एक तरीका है जो मैंने आपको बता दिया कि आप डायरेक्ट चाहें तो सर्च भी कर सकते हैं और चाहें तो आप जैसा मैं बता रहा हूँ ऐसे भी बना सकते हैं। तो यहाँ से मैं इसे हटा देता हूँ, ठीक है, ब्रैकेट के अंदर अंदर। चलो मैं आपको यहाँ से ब्रैकेट भी हटा के बता रहा हूँ। तो मैंने क्या करा, पहले तो रेंज सेलेक्ट कर ली कि इस रेंज के अंदर काउंट इफ फॉर्मूले को काम करना है। उसके बाद देखिए कोमा लगाना है आपको नीचे, ठीक। अब मैं क्या बोल रहा था आपको कि आप बस खाली यहाँ पर सर्च करते जाएं जो भी आपकी कंडीशन है और रिजल्ट आपको नीचे मिलता जाए। तो उसके लिए फिर आप डबल इन्वर्टेड कोमा के अंदर मत लिखना, ठीक है। फिर आप बस जस्ट यहाँ पर क्लिक कर देना, आप कहीं भी क्लिक कर सकते हैं, आप चाहे तो यहाँ क्लिक कर दें, तो फिर आपको यहीं सर्च करना पड़ेगा। तो जैसे ही मैंने यहाँ पर क्लिक करा तो यहाँ का जो सेल एड्रेस था वो यहाँ आ चुका है। अब मैं ब्रैकेट को क्लोज करूँगा और एंटर कर दूंगा। तो यहाँ भी जीरो इसलिए आ रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पर कुछ सर्च नहीं करा। तो चलिए यहाँ पर सर्च करके देखते हैं, कंडीशन लगा के देखते हैं कि ऐसे कितने एम्प्लॉई है जिनकी सैलरी फिफ्टीन थाउजेंड से कम है। तो कम मतलब लेस देन और फिफ्टीन थाउजेंड, ठीक है। अब जैसे ही मैं नीचे लाता हूँ तो देखिए इसने बोल दिया ऐसे टू एम्प्लॉयज़ हैं। देखिए टू है ना, एक ये टेन थाउजेंड, एक ये टेन थाउजेंड, तो टू एम्प्लॉयज़ ऐसे हैं जिनकी सैलरी फिफ्टीन थाउजेंड से कम है। तो यहाँ पर आप कुछ भी सर्च करेंगे ना, फटाफट सर्च हो जाएगा। जैसे मैंने सर्च किया जिनकी सैलरी थर्टी थाउजेंड से कम है, थर्टी थाउजेंड, तो देखिए फाइव एम्प्लॉई है, टोटल सिक्स एम्प्लॉई है, एक को छोड़ दो क्योंकि एक की सैलरी कितनी है थर्टी थाउजेंड, तो टोटल कितने हो गए फिर फाइव एम्प्लॉई। तो फ्रेंड्स ये फॉर्मूला काफ़ी यूज़ में आता है, तो इसकी प्रैक्टिस आप अच्छे से कर लेना और एक अलग टेबल बनाना और उसमें अलग तरह की कंडीशन पर इसको यूज़ करके देखना, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स जो नेक्स्ट फॉर्मूला है वो है सम इफ. सम करना तो मैंने आपको काफ़ी बार बता दिया है। सम की हेल्प से आप जस्ट टोटल कर सकते हैं, मतलब ऐड कर सकते हैं सभी वैल्यूज़ को, ठीक है। लेकिन अगर आप किसी कंडीशन पर सम करना चाहते हैं, किसी पर्टिकुलर कंडीशन के मैच करने पर अगर आप सम करना चाहते हैं, तो उसके लिए फिर आपको सम इफ फॉर्मूला यूज़ में लेना पड़ेगा। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक एग्जाम्पल बना के रखा हुआ है। इस टेबल के अंदर मैंने कुछ डाटा डाला हुआ है, एम्प्लॉयज़ के नाम है यहाँ पर, उनकी सेल्स है कि उन्होंने कितनी सेल करी। तो यहाँ पर देखिए कितना मुझे फ़ायदा मिलने वाला है इस फॉर्मूले से।
मुझे ये पता करना है, अब ये मिक्स डाटा है, देखिए राजेश यहाँ पर भी है, राजेश यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी राजेश है। तो राजेश ने एक सेल ये करी है, एक सेल यहाँ पर 60 की यहाँ पर भी करी है और यहाँ पर 10 की करी है। अब मैं चाहता हूँ कि इसने टोटल सेल कितनी करी वो निकालना चाहता हूँ। तो कैलकुलेटर से तो हम ऐड करने से रहे, एक्सेल यूज़ कर रहे हैं तो कैलकुलेटर तो यूज़ करेंगे नहीं कि यहाँ पर हम ऐसे ऐड करेंगे ढूंढ ढूंढ कर। तो एक फॉर्मूला है जिसका नाम है सम इफ, इसकी हेल्प से आप इस काम को कर सकते हैं। देखिए मैं यहाँ पर जैसे ही राजेश सर्च करूँगा, मैंने फॉर्मूला पहले ही लगा रखा है, अभी मैं आपको दोबारा लगा कर दिखाऊंगा। मैंने यहाँ पर राजेश सर्च किया, ओके, तो यहाँ पर देखिए राजेश ने जो टोटल सेल करी है ना वो ऑटोमेटिक ऐड होकर आ गई। किसकी हेल्प से? सम इफ की हेल्प से। तो 80 आ गया। आप काउंट कर लें, 10, 10 और 60 कितना हो गया 80। तो 80 सेल करी है इसने, ठीक। तो यहाँ पर आप किसी का भी नाम देके सर्च करेंगे उसकी सेल पता लग जाएगी, भले कितनी भी बड़ी टेबल और कितना ही मिक्स डाटा हो, ये ऑटोमेटिक सेल आपको ऐड करके बता देगा। ये तो सिर्फ एक एग्जाम्पल है, आप इस फॉर्मूले को एक नई टेबल बनाना और उस टेबल पर अप्लाई करके देखना, अपना डाटा एंटर करना, आपको मज़ा आएगा जब आप खुद से बनाएंगे, ठीक है। प्रैक्टिस के लिए सीट अवेलेबल है, डाउनलोड लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मैं एक बार मनीष और सर्च करके दिखाता हूँ आपको। ओके, मनीष की सेल कितनी है, 80 होगी। देखिए फिफ्टी और मनीष कहाँ पर है, यहाँ पर है, ठीक है। 50 और 30 कितना हो गया, 80। तो चलिए आप देखते हैं कि इस फॉर्मूले को मैंने कैसे लगाया। तो चलिए यहाँ पर मैं इस फॉर्मूले को डिलीट कर देता हूँ और आपको फिर से लगा कर दिखाता हूँ। तो यहाँ से मैंने इसे डिलीट कर दिया, ठीक है। उसके बाद सबसे पहले इक्वल लगाया और इक्वल लगाने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है सम इफ. सम इफ लिखने के बाद मैंने टैब दबा दिया, फॉर्मूले में ब्रैकेट लग गया ऑटोमेटिक। अब देखिए सबसे पहले फॉर्मूला खुद बोल रहा है कि आप वो रेंज सेलेक्ट करो जहाँ पर आप सर्च करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं क्या सर्च कर रहा हूँ, नेम। नेम सर्च करूँगा ना, नेम के आधार पर रिजल्ट बताएगा। तो सर्च कहाँ है, ये सारे नेम कहाँ लिखे हुए हैं, ये यहाँ लिखे हुए हैं ना इस वाले कॉलम के अंदर। तो आपको रेंज में वो कॉलम, वो डेटा सेलेक्ट करना है जो आप सर्च कर रहे हैं, ठीक है ना। ये बात का आपको ध्यान रखना, जो आप सर्च कर रहे हैं ना वो डेटा जिस कॉलम में लिखा हुआ है ना आप वो सेलेक्ट कर लें। तो ये यहाँ पर लिखा हुआ है ना, मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया। थोड़ा सा ध्यान से समझना है आपको, अगर आप गलत सेलेक्ट कर लेंगे ना तो फिर ये फॉर्मूला काम नहीं करेगा। जो डाटा आप सर्च कर रहे हैं ना वो डेटा जिस कॉलम में लिखा है ना आपको पहले वो सेलेक्ट करना है। तो रेंज में मैंने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद कोमा लगाना है आपको। कोमा लगाने के बाद आप जहां सर्च कर रहे हैं ना वो क्राइटेरिया देना है। तो कहाँ सर्च कर रहा हूँ मैं, यहाँ पर, यहाँ पर सर्च करूँगा तो मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया। यहाँ पर क्लिक करते ही ये सेल एड्रेस यहाँ पर आ गया। फिर कोमा लगाना है, ठीक है। कोमा लगाने के बाद आप सर्च करने के बाद दिखाना क्या चाहते हैं रिजल्ट के रूप में। मैं सर्च करने के बाद रिजल्ट के रूप में टोटल करना चाहता हूँ, लेकिन टोटल किसका, सेल्स का। तो सेल्स कहाँ पर लिखी हुई है, यहाँ पर लिखी हुई है, तो मैं इसे सेलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। इसे सेलेक्ट कर लिया और ब्रैकेट क्लोज कर दिया मैंने, ठीक है। एक बार और समझा रहा हूँ मैं आपको, फिर से ध्यान दीजिए।
ये जो एड्रेस है, ये एड्रेस क्या है, ये एड्रेस वो है जो मैं सर्च करूंगा, और जो मैं सर्च करूंगा वो कहाँ पर लिखा है वो कॉलम का डेटा आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कहाँ आप सर्च कर रहे हैं, तो मैं यहाँ पर सर्च कर रहा हूँ, तो मैंने यहाँ क्लिक करा तो सेल एड्रेस आ गया। फिर क्या आप रिजल्ट के रूप में दिखाना चाहते हैं, बोले सेल्स जो यहाँ पर है ना, इन सेल्स का एडिशन, तो मैंने इस वाले कॉलम को सेलेक्ट कर लिया तो इसका सेल एड्रेस यहाँ पर आ गया, एंटर कर दूंगा। तो देखिए मनीष की जो सेल है ना वो 80 है। चलिए नाम चेंज करते हैं, एक बार और दिखाते हैं। अरमान की सेल कितनी है, तो अरमान की सेल 120 है, ठीक है, ऑटोमेटिक आ गया। तो सम इफ फॉर्मूले से कितना हमें फ़ायदा मिल रहा है, कितनी भी बड़ी टेबल हो हम फटाफट किसी भी पर्टिकुलर कंडीशन पे सम करवा सकते हैं और सम देख सकते हैं। आगे आपको समझ में, आप इसको एक नई टेबल पर अप्लाई करके देखना, आपको और अच्छे से समझ में आएगा। आप एक खुद की टेबल बनाना, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, जो नेक्स्ट फार्मूला है वो है vlookup formula. vlookup formula बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला फार्मूला है और ये फार्मूला करता क्या है, वर्टिकली, जैसा कि नाम है vlookup, वर्टिकली टेबल में से रिकॉर्ड को सर्च करने में हेल्प करता है। आप किसी भी रिकॉर्ड को टेबल में से बहुत ही ज़्यादा फास्ट सर्च कर सकते हैं vlookup की हेल्प से, ठीक है। अब मैं आपको दो तीन एग्जाम्पल देता हूँ। ये जो टेबल बना रही है इसका मैं आपको बाद में दूंगा, पहले मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। एक मान लीजिए मैंने, मेरे पास एक मेडिकल शॉप है और मेरी शॉप में जितनी भी मेडिसिन हैं मैंने एक एक्सेल शीट बनाकर उनको फीड कर दिया और उनकी प्राइस मैंने फीड कर दी। जैसे यहाँ पर प्रोडक्ट्स हैं उनकी जगह मेरे पास मेडिसिन के नेम लिखे हुए हैं, यहाँ पर उनकी प्राइस लिखी हुई है और यहाँ पर एक्सपायरी डेट भी लिखी हुई है। चलिए ठीक है, अब मुझे किसी पर्टिकुलर मेडिसिन की रेट पता करनी है तो मैं यहाँ पर जस्ट सर्च करूँगा, सर्च करते मुझे यहाँ पर उसकी रेट दिखा देगा। जैसे इस टेबल में देखिए मुझे माउस की रेट पता करनी है, मैंने यहाँ माउस लिखा, माउस की रेट आ गई थ्री हंड्रेड रुपीज़ है। मुझे इस टेबल में ढूंढने की ज़रूरत नहीं है कि माउस की रेट देखिए यहाँ पर लिखी है, तो मुझे ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। अब छोटी सी टेबल में तो मैंने फटाफट ढूंढ लिया कि माउस की जो रेट है वो थ्री हंड्रेड है, लेकिन ये टेबल मान लो काफ़ी बड़ी होती, हज़ार दो हज़ार एंट्री होती इसके अंदर, तो मैं माउस की रेट ढूंढने में मुझे बहुत टाइम लग जाता। तो उससे बचने के लिए यहाँ पर आप vlookup फॉर्मूले का यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको मेडिसिन वाला एग्जांपल दिया, मेडिसिन का नाम यहाँ लिखना है, सीधे प्राइस और उसकी एक्सपायरी डेट भी आ जाएगी अगर आपने vlookup फॉर्मूले को एक्सपायरी डेट के साथ भी लगा रखा है। तो कैसे लगाते हैं अभी मैं आपको बता रहा हूँ, पर मैं पहले आपके माइंड में क्रिएट कर रहा हूँ कि यूज़ क्या है। तो चलिए इस एग्जांपल के जरिए समझाता हूँ कि मान लीजिए मेरी एक शॉप है और मेरे पास कंप्यूटर के बहुत सारे पार्ट्स हैं और मुझे रेट याद नहीं रहती, तो मैंने एक लिस्ट बनाकर रख ली। अब कोई भी कस्टमर मुझसे किसी भी पार्ट की प्राइस पूछता है तो मैं जस्ट यहाँ पर एक्सेल ओपन करूँगा। एक्सेल मैंने कंप्यूटर पे ओपन रहेगा हमेशा। अगर मैं एक शॉप चलाता हूँ, सीधे उसने मुझसे पूछा सर माउस कितने का पड़ेगा, मैंने यहाँ पर माउस सर्च करा, उसको बता दिया माउस इतने का है। अगर मैं एक शॉप चलाता हूँ तो मैंने पूरा प्रॉपर तरीके से बनाया होगा, बट ये तो एक एग्जाम्पल है। तो कोई भी मुझसे कस्टमर पूछेगा तो मैं जस्ट यहाँ पर सर्च कर लूँगा। जैसे किसी ने मुझसे पूछा मॉनिटर कितने का पड़ेगा, मैं मॉनिटर यहाँ पर सर्च करके दिखाता हूँ।
ओके, मैंने बता दिया मॉनिटर सर 8500 का पड़ेगा आपको, फटाफट बोल दूंगा मैं उसको। तो ये इसका बेनिफिट है। कैसे लगाते हैं vlookup फार्मूला वो समझिए, पहले मैं क्लियर कर देता हूँ। देखिए ये मैंने एक सिंपल छोटी सी टेबल बना ली यहाँ पर। तो यहाँ पर मैंने सिंपल लिख लिया सर्च प्रोडक्ट, यहाँ पर लिख लिया प्राइस, ठीक है। अब देखिए आपको जहाँ रिजल्ट डिस्प्ले करना है ना फॉर्मूला वहाँ लगेगा। तो मुझे कहाँ डिस्प्ले करना है, यहाँ क्या डिस्प्ले करना है, प्राइस। यहाँ पर मैं प्रोडक्ट सर्च करूँ, यहाँ प्राइस आ जाए, तो जहाँ आपको रिजल्ट डिस्प्ले करना हो वहाँ फॉर्मूला लगेगा। तो मैंने यहाँ इक्वल लगाया और टाइप करा vlookup और टैब दबा दिया। vlookup लिखने के बाद टैब दबाने के बाद ब्रैकेट लग जाएगा और उसके बाद देखिए फॉर्मूला बोल रहा है आपसे लुकअप वैल्यू कि आप कहाँ सर्च करेंगे, कौन सी वैल्यू आप देखना चाहेंगे। तो मैं यहाँ पर सर्च करूँगा, यहाँ जो वैल्यू आए वो मैं देखना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया। लुकअप वैल्यू में आपको वो सेल को सेलेक्ट करना है जहाँ आप सर्च कर रहे हैं। मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया। उसके बाद एक कोमा नीचे लगाना है। उसके बाद एक टेबल एरे। अब टेबल एरे का मतलब है कि आप उस टेबल को सेलेक्ट करिए जिसमें आपको सर्च करना है। तो यहाँ पर मैं ये सेलेक्ट कर लेता हूँ पूरा डाटा, ठीक है, पूरा डाटा सेलेक्ट कर लो। ये ऊपर जो हेडिंग से इन्हें सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप डेटा डेटा सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। टेबल एरे में आपको क्या करना है, अपनी टेबल के डेटा को सेलेक्ट करना है, ध्यान रखना। उसके बाद कोमा लगा देना नीचे। कोमा लगाने के बाद देखिए नेक्स्ट आगे ये बोल रहा है क्या, कॉलम इंडेक्स। तो कॉलम इंडेक्स में क्या आएगा, देखिए कॉलम इंडेक्स में वो कॉलम आएगा जिसमें डेटा अवेलेबल है जो आप यहाँ देखना चाहते हैं। तो यहाँ आप एक्चुअल में देखना क्या चाहते हैं, यहाँ आप देखना चाहते हैं प्राइस। यहाँ प्रोडक्ट सर्च करें तो यहाँ प्राइस से हो जाए, तो प्राइस वाले कॉलम का नंबर क्या है। तो देखिए ये जो मैंने सेलेक्ट किया हुआ है ना, एक बॉक्स बन गया ना, यहाँ पर एक्चुअल में दो ही कॉलम है, वन और टू। तो इस वाले कॉलम का जो नंबर है वो क्या हुआ, टू नंबर हुआ ना। अगर ये वन है तो ये टू है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, कॉलम का नंबर, कॉलम इंडेक्स नंबर लिखा है ना नीचे, तो यहाँ पर टू आ जाएगा। मान लो टेबल और बड़ी होती तो थ्री आ जाता, फोर आ जाता, जो भी मुझे सर्च करना होता। तो यहाँ पर कितना आ गया, टू आ गया कॉलम इंडेक्स नंबर। फिर कोमा लगाना है यहाँ पर नीचे, और यहाँ पर आपसे बोल रहा है ट्रू एंड फॉल्स। तो यहाँ पर एग्जैक्ट मैच के लिए हम फॉल्स पर डबल क्लिक करेंगे या जीरो भी आप टाइप कर सकते हैं कीबोर्ड से। तो मैंने फॉल्स पर डबल क्लिक कर दिया और उसके बाद मैंने यहाँ पर ब्रैकेट को क्लोज करा। आप चाहें तो फॉल्स की जगह जीरो टाइप कर सकते हैं, एक ही बात है, और एंटर कर दिया। तो एंटर करते ही ये नॉट एप्लीकेबल बता रहा है, वो इसलिए बता रहा है क्योंकि यहाँ पर हमने कुछ सर्च नहीं कर रखा। तो चलिए सर्च करके देखते हैं कि माउस की प्राइस कितनी है। तो हमने यहाँ पर माउस सर्च करा तो देखिए यहाँ पर आ गया थ्री हंड्रेड। समझ में आ गया आपको vlookup फार्मूला कैसे लगाते हैं। तो चलिए मैं आपको एक बार वो vlookup लगा के दिखाता हूँ एक दूसरी टेबल पर।
तो यहाँ पर देखिए हमने जो ये अभी स्टूडेंट रिजल्ट वाली टेबल बना रखी थी ना, जिसमें हमने इफ़ वाले फॉर्मूला का यूज़ किया था, इसी में मैं आपको vlookup लगाकर दिखाता हूँ, यहाँ लगाकर दिखाता हूँ। तो मैं कैसे लगाऊंगा वो देखिए कि मैं रोल नंबर सर्च करूँगा तो मुझे टोटल मार्क्स पता लग जाए, ठीक है। रोल नंबर से सर्च करूँ तो टोटल मार्क्स पता लग जाए, और फिर मैं एक और बार लगा के दिखाऊंगा आपको कि परसेंटेज भी पता लग जाए, ठीक है। फिर बाकी तो आप लगाना सीख ही जाओगे। तो चलिए मैं एक बार और आपको vlookup दिखाता हूँ लगा के। सबसे पहले इक्वल, फिर vlookup, टैब दबा दिया। उसके बाद आप देखिए आप क्या सर्च कर रहे हैं, आप यहाँ पर सर्च करेंगे। देखिए जहाँ फॉर्मूला लगा रहे हैं वहाँ तो रिजल्ट आएगा, तो यहाँ पर रिजल्ट क्या आएगा, सबसे पहले तो टोटल मार्क्स शो होंगे, ओके। यहाँ पर टोटल मार्क्स शो होंगे। तो टोटल मार्क्स शो कराने के लिए सर्च कहाँ करूँगा मैं, यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। एक्चुअल में मैं यहाँ रोल नंबर एंटर करूँगा, ठीक है। मैंने लिख नहीं रखा, बाद में लिख दूंगा टेक्स्ट तो मैं। तो यहाँ पर मैंने सेल एड्रेस ले लिया, उसके बाद मैंने एक नीचे कोमा लगाया। अब शो क्या कराना है मुझे, टोटल मार्क्स। तो टोटल मार्क्स किस टेबल में, इस टेबल में ना, इस टेबल को सेलेक्ट कर लो। यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ मैं रोल नंबर से। देखो स्टूडेंट नेम से मुझे अभी कोई काम नहीं है ना, इसलिए मैंने रोल नंबर से ही सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। और कहाँ तक सेलेक्ट कर लिया मैंने, परसेंटेज तक कर लिया, ठीक है। ये रैंक तक भी कर सकता था पर कोई मतलब नहीं है ना, क्योंकि चाहूँ तो मैं टोटल मार्क्स तक भी कर सकता हूँ, पर मैंने ठीक है कोई बात नहीं परसेंटेज तक कर लिया। उसके बाद एक कोमा नीचे लगाया। बस आपको ध्यान रखना है कि जो आप शो करवाना चाहते हैं ना रिजल्ट के रूप में, मैं क्या शो करवाना चाहता हूँ, टोटल मार्क्स, वो सिलेक्शन में आना चाहिए। तो सिलेक्शन में आ रहा है ना टोटल मार्क्स, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। इसके बाद एक कोमा नीचे लगाया मैंने, ठीक। उसके बाद बोल रहा है कॉलम इंडेक्स नंबर, तो कॉलम का जो इंडेक्स नंबर है वो क्या है, तो काउंट कर लो। यहाँ से सेलेक्ट कर रखा है हमने one two three four five six seven, seven number पर है तो यहाँ पर सेवन आ जाएगा। जिस कॉलम का डेटा आप शो कर रहे हो ना उसका इंडेक्स नंबर क्या है वो है ये, तो सेवन है, सेवन नंबर पे आ रहा है। उसके बाद कॉमा नीचे लगाया मैंने और यहाँ पर क्या सेलेक्ट कर लेता हूँ, फॉल्स, और ब्रैकेट क्लोज कर देता हूँ और एंटर करता हूँ। तो अभी तो ये नोट एप्लीकेबल दिखाएगा क्योंकि मैंने यहाँ पर सर्च ही नहीं करा, तो यहाँ पर मुझे रोल नंबर सर्च करना पड़ेगा ना। तो चलिए सर्च करके दिखाता हूँ। वन जीरो वन मैंने यहाँ पर सर्च किया तो देखिए आ गया। यहाँ पे लिखता हूँ रोल नंबर, ठीक है। तो यहाँ सर्च करना है बस मुझे। देखिए अब मैं वन जीरो थ्री करता हूँ तो देखिए कितना यूज़फुल है vlookup. मान लो टेबल काफ़ी बड़ी होती है और काफ़ी सारे स्टूडेंट का रिकॉर्ड एंटर होता तो आपको सर्च करने में कितना टाइम लग जाता, लेकिन अगर आपने एक बार मेहनत करके vlookup लगा लिया तो उसके बाद तो जस्ट आप रोल नंबर डालेंगे, पूरी स्टूडेंट की पूरी डिटेल बता देगा। तो मैं आपको एक बार परसेंटेज भी लगा के दिखा रहा हूँ कि हम सिर्फ रोल नंबर डालेंगे, टोटल मार्क्स और परसेंटेज दोनों बताएगा। तो यहाँ पर हम परसेंटेज शो करेंगे। इक्वल लगाता हूँ, vlookup लिखता हूँ, टैब दबाया मैंने। तो इसके बाद हम रोल नंबर से शो कराना चाहते हैं तो सर्च कहाँ पर कर रहे हैं हम, यहाँ पर, तो यहाँ क्लिक कर दिया।
फिर एक कोमा नीचे आ जाएगा। उसके बाद आप क्या करें, टेबल को सेलेक्ट कर लें। तो मैंने टेबल यहाँ से सेलेक्ट कर ली, परसेंटेज तक सेलेक्ट कर लें, ठीक है। उसके बाद एक कोमा नीचे, उसके बाद इस वाले कॉलम का नंबर कितना, एट, इसका सेवन था तो इसका एट है ना, तो यहाँ पर एट आ जाएगा। फिर एक कोमा नीचे आ जाएगा फिर से, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, फॉल्स पर डबल क्लिक कर देते हैं और ब्रैकेट को क्लोज कर देते हैं और एंटर करते हैं। तो देखिए यहाँ पर परसेंटेज भी शो हो गई। अब फ़ायदा कितना है, सिर्फ रोल नंबर सर्च करते हैं, ऑटोमेटिक टोटल और उसकी परसेंटेज बता देगा। आप चाहें तो रैंक के लिए भी लगा सकते हैं, ठीक है। रैंक के लिए आप लगा कर देखना, शीट को डाउनलोड करना और आगे आप रैंक वाला लगा कर देखना, vlookup, ठीक है। खाली रोल नंबर डालें तो टोटल, परसेंटेज और रैंक शो कर दें। तो फ्रेंड्स ये कुछ मैंने आपको इंपॉर्टेंट फॉर्मूलेज बता दिए हैं एक्सेल के अंदर। वैसे तो काफ़ी सारे फॉर्मूले हैं जिस पर मैं अलग से एक Video बना दूंगा आपके लिए। बस आप इस Video को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबा के रखना, क्योंकि जब भी वो Video अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन जल्दी मिल जाए। ओके फ्रेंड, तो अब चलते हैं हम डेटा टैब के अंदर। तो यहाँ पर देखिए मैंने डेटा टैब पर क्लिक कर दिया है और डेटा टैब के अंदर काफ़ी सारे ऑप्शन हैं। अगर आप इन सभी ऑप्शन को अच्छे से सीख लेते हैं तो आप एक्सेल में बहुत ही अच्छे से काम करना सीख जाएंगे, क्योंकि डेटा टैब के अंदर ये जो जितने भी ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं ये बहुत ही ज़्यादा काम आते हैं। तो आप डेटा टैब को अच्छे से सीखना, Video स्किप करके मत देखना। और फ्रेंड यदि आपको Video पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इस Video को लाइक कर दीजिए, यदि आपने अभी तक लाइक नहीं करा तो, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए इतना बड़ा Video बनाने में कितनी मेहनत मुझे लगी होगी, तो आप एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए डेटा टैब के अंदर जो आपको फर्स्ट ऑप्शन दिखाई दे रहा है वो है फ्रॉम एक्सेस। तो देखिए यहाँ पर इस ऑप्शन की हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, माइक्रोसॉफ्ट का जो एम एस एक्सेस होता है उसकी फाइल को इसके अंदर इंपोर्ट कर सकते हैं। अब देखिए यदि आप माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से आने वाला M S Access software use करना नहीं जानते हैं तो उस पर देखिए मैंने ये वाला डिटेल Video बना दिया है। इस Video को देखने के बाद आप एम एस एक्सेस को चलाना अच्छे से सीख जाएंगे। ये भी माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से आने वाला ही एक सॉफ्टवेयर है और इस Video का लिंक मैं आपको इस Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको यही बता रहा था कि अगर आप एम एस एक्सेस जानते हैं तो उसकी फ़ाइल को भी आप इसमें ओपन कर सकते हैं, क्योंकि एम एस एक्सेस के अंदर भी टेबल बनाई जाती है और काफ़ी कुछ किया जाता है, वो आप Video देखेंगे तो आप जान जाएंगे। तो यहाँ पर जस्ट मैं इस ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ और इस पर क्लिक करने के बाद मैं यहाँ से एम एस एक्सेस की फ़ाइल को सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसके अंदर मैंने टेबल बनाई हुई थी। तो ये जो एम एस एक्सेस की फ़ाइल है ये एक्सेल की फ़ाइल नहीं है, ये एम एस एक्सेस की फ़ाइल है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस। ओके, तो इसके अंदर टेबल है, एक्चुअल में ये तो डेटाबेस है और इसके अंदर एक टेबल है, तो वो टेबल इसके अंदर ओपन हो जाएगी, किसके अंदर, एक्सेल के अंदर। तो यहाँ पर देखिए एक विंडो ओपन होगी, काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पर मिलेंगे। फिलहाल मैं सिर्फ टेबल सेलेक्ट करके ओके करता हूँ ताकि हम मुझे एक टेबल मिल जाए। तो ये टेबल मैंने उस एम एस एक्सेस फाइल के अंदर बना रखी थी, यानी उस डेटाबेस के अंदर ये टेबल थी और ये टेबल यहाँ पर ओपन हो चुकी है। अब मैं इस टेबल को यूज़ कर सकता हूँ, क्योंकि फ्रेंड देखिए कई बार ऐसा होता है कि हम किसी कंपनी में काम करते हैं और वहाँ पर हमें टेबल एम एस एक्सेस की फाइल के रूप में मिलती है, तब हमें एक्सेल के अंदर उसे इंपोर्ट करके यूज़ करना पड़ता है, क्योंकि जो एक्सेल हमें फैसिलिटी देता है वो एम एस एक्सेस नहीं देता। तो इसलिए हमें कई बार एक्सेस की फाइल को एक्सेल में ओपन करने की ज़रूरत पड़ती है। दोनों सॉफ्टवेयर अलग अलग है, तो इस ऑप्शन की हेल्प से आप एक्सेस की फाइल को एक्सेल में ओपन कर सकते हैं। ठीक है, जैसा कि मैंने आपको करके दिखा दिया। अब देखिए यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, वो है फ्रॉम वेब। जैसा कि नाम से पता लग रहा है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर वेबसाइट को सर्च करेंगे। जिस भी वेबसाइट का डेटा अगर आपको एक्सेल में लेकर आना है, आपको जस्ट यहाँ क्या करना है, देखिए वेब ब्राउज़र ओपन हो गया है एक तरह से, आपको यहाँ पर उस वेबसाइट को सर्च कर लेना है। ठीक है, उसके बाद आपको गो पर क्लिक कर देना है। उसके बाद जब आप गो पर क्लिक करेंगे तो वेबसाइट यहाँ ओपन हो जाएगी। उसके बाद आप इंपोर्ट कर देना। जैसे आप इंपोर्ट पर क्लिक करेंगे तो वेबसाइट का डाटा एक्सेल में आ जाएगा। ठीक है, अगर आप इसको करके देखेंगे तो हो जाएगा, बहुत ईजी है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है फ्रॉम टेक्स्ट। तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, किसी भी टेक्स्ट फाइल को एक्सेल में ओपन कर सकते हैं, किसी भी टेक्स्ट फाइल को। तो देखिए कैसे करेंगे हम, वो मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने नोटपैड के अंदर एक टेक्स्ट फाइल बनाई हुई है और इसके अंदर मैंने कुछ नाम को लिख कर रखा हुआ है। अब मैं इस टेक्स्ट फाइल को एक्सेल के अंदर ओपन करूँगा, यानी उस शीट के अंदर ओपन करूँगा। तो उसके लिए देखिए मैं क्या करूँगा, यहाँ डेटा टैब के अंदर ये जो आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है फ्रॉम टेक्स्ट, इस पर क्लिक करूँगा। इस पर क्लिक करने के बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ से उस फाइल को सेलेक्ट कर लूँगा जिसे मुझे इसमें लेकर आना है। तो उस टेक्स्ट फाइल को मैंने यहाँ से सेलेक्ट कर लिया, सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर रहा हूँ मैं, नेक्स्ट पर क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ से जर्नली रहने दूंगा और उसके बाद मैं फिनिश कर दूंगा। ठीक है, और ओके कर दूंगा। तो देखिए यहाँ पर जो उस टेक्स्ट फाइल में डेटा था वो यहाँ पर एक्सेल में आ चुका है। तो देखिए इस ऑप्शन की हेल्प से आप क्या कर पा रहे हैं, टेक्स्ट फाइल का डेटा एक्सेल में लेकर आ पा रहे हैं। और इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है वो है फ्रॉम अदर सोर्स। जैसे कि नाम से ही पता लग रहा है कि आपको यहाँ पर अदर कई तरह की सॉफ्टवेयर फाइल को एक्सेल में इंपोर्ट करने की फैसिलिटी मिल जाती है। तो अगर आप MySQL की नॉलेज रखते हैं या इसके अलावा अदर किसी भी तरह के डेटा फाइल की नॉलेज रखते हैं तो आप उसको एक्सेल में ओपन कर सकते हैं। लेकिन अगर आप beginners हैं तो आपको इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और अगर आप अदर सॉफ्टवेयर की भी नॉलेज रखते हैं तो उसकी फाइल आप इसके अंदर ओपन बड़ी आसानी से कर पाएंगे। ठीक है, इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आता है एग्जिस्टिंग कनेक्शन। तो ये देखिए क्या काम आएगा, अभी मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। यहाँ जब हम कनेक्शन वगैरह देख लेंगे तब मैं आपको बताऊंगा, अभी देखिएगा थोड़ी देर में बताता हूँ। तो यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन वो है हमारा रिफ्रेश ऑल। अब देखिए ये किस केस में काम आता है। अभी जो हमने टेक्स्ट फाइल को इसके अंदर इंपोर्ट करा था, अब उसमें मान लो हम कुछ एडिटिंग करते हैं या कुछ नए नाम को ऐड करते हैं और उन नए नाम को भी हम इसके अंदर लेकर आना चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। पहले तो मैं कुछ नए नाम को ऐड करता हूं, तो लास्ट नाम देख लीजिए आप, मनीष कुमार है और उसके अंदर मैं एक नया नाम ऐड करता हूं। तो देखिए यहाँ पर मैंने टेक्स्ट फाइल ओपन कर ली और यहाँ पर मैं सुनील लिख देता हूँ, सुनील कुमार लिख देता हूँ। ओके, सुनील कुमार मैंने यहाँ पर लिख दिया है। अब मैंने इस फाइल को सेव कर दिया है, सेव जरूर करना।
तो देखिए मैंने वापस एक्सेल शीट को ओपन कर लिया है, जहाँ पर मुझे वो जो नई एंट्री मैंने उस टेक्स्ट फाइल में करी थी उसे मुझे यहाँ पर लेकर आना है, ठीक है। तो उसका जो पहला तरीका है वो तो यह है कि आप यहाँ से देखिए रिफ्रेश ऑल पर क्लिक करें। जैसे आप रिफ्रेश ऑल पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको यहाँ पर वापस वही फाइल सेलेक्ट करनी है जिसमें आपने अभी एडिटिंग करी थी और जिसे आपने पहले यहाँ पर इंपोर्ट किया था, जिस टेक्स्ट फाइल को आपने इंपोर्ट किया था, ओके। तो मैंने यहाँ पर इस टेस्ट वाली फाइल को इंपोर्ट किया था, मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया और इंपोर्ट पर क्लिक करा। तो यहाँ पर देखिए वो नाम यहाँ पर ऐड हो चुका है, ठीक। बट आप खुद बार बार ऐसे रिफ्रेश नहीं करना चाहते मैनुअली। आप क्या करना चाह रहे हैं कि मान लीजिए कोई टेक्स्ट फाइल में आप एंट्री करना चाहते हैं, मतलब आप, आप टेक्स्ट फाइल में तो ऐड कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर आकर आपको बार बार रिफ्रेश ऑल जो भी मैंने आपको करके दिखाया था ना, जिससे डेटा इसमें आया था, वो करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो उसके लिए देखिए एक तरीका है। पहले तो मैं एक नया नाम और उसमें ऐड करता हूँ, ठीक है। तो इसमें मैंने एक नया नाम ऐड कर दिया है, सूरज। तो देखिए मैंने एक्सेल शीट को वापस ओपन कर लिया है और इस डेटा को मैं सेलेक्ट कर लूँगा। सेलेक्ट करते ही यहाँ पर आप देखिए प्रॉपर्टीज़ का ऑप्शन जो है वो एक्टिवेट हो गया, ओके। पहले एक्टिवेट नहीं था। आप रिफ्रेश ऑल पर क्लिक मत करना, नहीं तो वो फिर से फाइल सेलेक्ट करने के लिए बोलेगा और हम बार बार फाइल को सेलेक्ट नहीं करना चाहते। हम तो क्या चाहते हैं कि हम तो सिर्फ टेक्स्ट फाइल में जो भी डेटा चढ़ाना है वो चढ़ा दें, या टेक्स्ट फाइल में जो भी डेटा आ रहा है वो आता जाए और एक्सेल में अपने आप इंपोर्ट होता जाए। तो अपने आप इंपोर्ट करने के लिए यहाँ पर आपको प्रॉपर्टीज़ में जाना है और यहाँ पर देखिए आपको सेकंड ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप इस वाले ऑप्शन को हटा दीजिए और इस सेकंड ऑप्शन दिखाई दे रहा है रिफ्रेश एवरी। एवरी के बाद देखिए मिनट लिखा है, तो यहाँ पर आप मिनट, जितने मिनट में आप रिफ़्रेश करवाना चाहते हैं वो आप यहाँ पर एंटर कर दीजिए। अगर आप हर एक मिनट बाद इस फाइल को रिफ़्रेश करवाना चाहते हैं तो एक मिनट बाद क्या होगा, ऑटोमेटिक डेटा टेक्स्ट फाइल से यहाँ आ जाएगा। हर एक मिनट बाद टेक्स्ट फाइल से डेटा यहाँ आता जाएगा, ठीक है। अब मैं देखिए यहाँ पर ओके कर देता हूँ और एक मिनट बाद डेटा वहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा, यानी नेक्स्ट नाम जो मैंने ऐड किया था अभी टेक्स्ट फाइल में वो आ जाएगा। और मैं देखना रिफ्रेश और पर क्लिक नहीं करूँगा और एक मिनट बाद अपने आप आ जाएगा, ठीक है। ओके कर देता हूँ। तो देखिए एक मिनट हो गया है और यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिक ये एक्सेल शीट रिफ्रेश हो गई है और जो हमने डेटा वहाँ टेक्स्ट फाइल में ऐड किया था वो डेटा ऑटोमेटिक इसमें आ चुका है। तो कुछ इस तरह से आप इन ऑप्शंस का यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर अभी देखिए एग्जिस्टिंग कनेक्शन पर हम क्लिक करते हैं तो अभी हमने किस फाइल के साथ कनेक्शन बनाया हुआ है, देखिए टेस्ट फाइल के साथ कनेक्शन बनाया हुआ है। तो ये आपको बता देगा कि आपने किन किन फाइल्स के साथ कनेक्शन बना रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कनेक्शंस दिख जाते हैं। तो ये ऑप्शन बस इसलिए यूज़ में लाया जाता है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है वो है शॉर्ट। शॉर्ट वैसे तो मैं आपको Insert Menu में बता चुका था। इस ऑप्शन का यूज़ करके आप किसी भी नाम को या किसी भी टेक्स्ट को असेंडिंग ऑर्डर में जमा सकते हैं या डिसअसेंडिंग ऑर्डर में जमा सकते हैं। कोई भी डेटा हो आपका, चाहे वो नंबर्स हो या कुछ भी, अगर आपको उसे असेंडिंग ऑर्डर में जमाना है या डिसअसेंडिंग ऑर्डर में जमाना है तो आप शॉर्ट को यूज़ कर सकते हो। वैसे तो मैंने आपको इसे बता दिया था, बट यहाँ पर हम शॉर्ट को थोड़ा सा एडवांस तरीके से यूज़ करना सीखेंगे। कैसे, उसके लिए देखिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर ये जो टेबल है इस टेबल के अंदर फेल वाले को कलर अलग दे देता हूँ। तो देखिए कलर चाहूँ तो मैं जो मैंने आपको यहाँ से होम के अंदर कंडीशनल फॉर्मेटिंग बताया था ना, इससे भी दे सकता हूँ कलर वगैरह, या फिर मैं डायरेक्ट यहीं से कलर इसका चेंज कर देता हूँ। देखिए यहाँ से इसका बैकग्राउंड कलर में जो फेल हुआ है उसको मैं रेड कलर दे देता हूँ, ठीक है। और बाकी पास वालों का कलर वैसे तो ज़्यादातर पास ही है, और इसको येलो दे देता हूँ पास वालों को, ठीक है। चलो अपन ऐसा करते हैं कि इसके अंदर, इस टेबल के अंदर कुछ स्टूडेंट्स को और फेल कर देते हैं, यानी इनके मार्क्स कम कर देते हैं कि इसमें ज़्यादा है, इसमें भी कम कर देते हैं। तो पहले मैं काम करता हूँ, कुछ स्टूडेंट्स को और फेल कर देता हूँ, फिर Video कंटिन्यू करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दो स्टूडेंट्स और मैंने फेल कर दिए हैं ताकि मैं आपको समझा पाऊँ। यहाँ पर इनका कलर मैं वही कर देता हूँ रेड, क्योंकि ये फेल हैं, इसका भी मैंने रेड कलर कर दिया, ठीक है। और चाहूँ तो मैं कंडीशनल फॉर्मेटिंग से भी कर सकता हूँ, आप इससे भी करके देख लेना, इसमें भी हो जाता है, आपको मैंने बता रखा है वैसे, ठीक है। अब वापस हम data tab में चलते हैं और यहाँ पर इस टेबल को पहले सेलेक्ट कर लेते हैं। तो इसमें हमारे पास दो तरह का डेटा है, रिजल्ट वाले अगर कॉलम की बात करें तो यहाँ पर हमारे पास दो तरह का डेटा है, एक पास है और एक फेल है, ठीक है। पास का कलर येलो है, फेल का कलर रेड है। अब अगर मैं शॉर्ट पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर हम देखिए थोड़ा सा एडवांस तरीके से शॉर्ट करेंगे। शॉर्ट बाय के अंदर हम सेलेक्ट कर लेते हैं रिजल्ट को, और इस बार वैल्यू से शॉर्ट नहीं करेंगे। वैल्यू से तो मैंने आपको बता ही दिया था असेंडिंग ऑर्डर डिसअसेंडिंग ऑर्डर करना। अब यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ सेल का कलर, सेल कलर, ठीक है, वो सेल का ही कलर है ना, चाहे तो टेक्स्ट कलर से कर सकते हैं यानी फॉन्ट कलर से कर सकते हैं, और सेल को अगर आइकन दे रखा है तो उससे भी कर सकते हैं, बट यहाँ पर मैं सिर्फ आपको सेल कलर बताऊंगा, अदर से आप करके देखना, ठीक है। उसके बाद हम करना क्या चाहते हैं, तो हम यहाँ से ऑर्डर करना चाहते हैं कि जो फेल है ना वो टॉप पर दिखाई दें, कौन कौन फेल है, ऑन टॉप, ठीक है। यहाँ से ऑन टॉप ही रहने देते हैं और कलर सेलेक्ट कर लेते हैं, दो ही कलर दिखाई देंगे क्योंकि हमने दो ही कलर दिए हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर हमें दो ही कलर दिखाई देंगे। तो हमने बोला कि जो रेड कलर है ना वो ऑन टॉप आ जाए, तो हमें ये मालूम है कि रेड कलर हमने फेल को दे रखा था, तो हमें सब पहले सभी फेल दिख जाएंगे। तो देखिए शॉर्ट को कुछ इस तरीके से भी यूज़ में लाया जा सकता है, ठीक है। यहाँ कलर सेलेक्ट करा, यहाँ ऑन टॉप रहने दिया और ओके पर क्लिक कर दिया। तो यहाँ पर देखिए शॉर्टिंग भी हो गई। यहाँ पर जो पहले फेल है ना उनका डेटा आ गया है सामने, यहाँ भी देखिए चेंज हो गया सब कुछ, सारे मार्क्स वगैरह चेंज हो गए। तो पहले सभी फेल वाले आ गए, फिर सभी पास वाले। तो इस तरह से आप डेटा को फिल्टर कर सकते हैं, किसकी हेल्प से, शॉर्ट की हेल्प से। तो थोड़ा सा एडवांस तरीके से हमने शॉर्ट को यूज़ करना सीखा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है फिल्टर। अब वैसे तो फिल्टर भी मैंने आपको ऑलरेडी Insert Menu में यूज़ करना बता दिया था, बट यहाँ पर हम फिल्टर को थोड़ा सा एडवांस तरीके से यूज़ करना सीखेंगे क्योंकि यहाँ पर फिल्टर एडवांस्ड के साथ है, ठीक है। उसके लिए यही वाली टेबल हम यूज़ करते हैं। अब देखिए फिल्टर में हम क्या कर सकते हैं, एक तो नॉर्मल फिल्टर तो कर ही सकते हैं, ठीक है। साथ में अगर हमारे पास कोई एक ऐसी टेबल है जिसमें डेटा हमारे पास सभी तरह का डेटा है, जैसे यहाँ पर देख लीजिए फेल वालों का डाटा भी है और पास वालों का डाटा भी है।
अब मान लीजिए आप जो फेल हुए हैं स्टूडेंट, उनका डेटा फिल्टर करने के बाद आप दूसरी जगह ले जाना चाहते हैं, मतलब दूसरी शीट में ले जाना चाहते हैं या दूसरी जगह पर ले जाकर प्रिंट करना चाहते हैं, मतलब इस टेबल से बाहर निकालना चाहते हैं फेल वालों को, तो उसके लिए फिर आप एडवांस फिल्टर का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आप चाहें तो कंडीशन के आधार पर फिल्टर चला सकते हैं। कैसे चला सकते हैं फिल्टर, वही है एडवांस फिल्टर। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो ये टेबल, ये जो एग्जाम्पल है, इसी के ऊपर हम एडवांस फिल्टर अप्लाई करके देखेंगे। सबसे पहले तो हम इस टेबल को सेलेक्ट कर लेते हैं और देखिए साथ ही में मैंने काम और किया हुआ है कि इस टेबल की जो हेडिंग है ना, ये वाली येलो कलर्स में जो है, इसको कॉपी करके मैंने नीचे पेस्ट कर लिया, ठीक है, क्योंकि इस बार फिल्टर हम कंडीशन पर चलाएंगे, ठीक है। तो मैंने इसको कॉपी करके पेस्ट कर लिया और यहाँ पर मैं पहली बार आपको फिल्टर करके दिखा रहा हूँ एक कंडीशन पर। वो कंडीशन है जिनके मार्क्स, जिनके टोटल मार्क्स कितने हो, 360 से ज़्यादा हो। तो यहाँ पर तो वैसे सभी तरह के स्टूडेंट हैं जिनके 360 से कम है, तो मैं फ़िल्टर की हेल्प से यहाँ से डेटा को बाहर निकालूंगा और दूसरी जगह पर लेकर आऊँगा, यानी इसी शीट में दूसरी जगह पर, ठीक है। तो पहले बार तो मैंने क्या करा, यहाँ से ध्यान दीजिए, इस पूरी हेडिंग को कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर लिया और टोटल के नीचे कंडीशन बना ली, ग्रेटर देन 360 लिख लिया, दिख रहा है आपको यहाँ पर, ठीक है। अब क्या करते हैं हम, अब चलते हैं हम पहले क्या करेंगे, एडवांस फिल्टर पर क्लिक करेंगे। एडवांस फिल्टर पर क्लिक करते ही ऑटोमेटिक हमारी मेन टेबल सेलेक्ट हो जाएगी। अगर नहीं हो तो आप यहाँ पर क्लिक करना, देखिए यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर देखिए आपको नीचे का ऑप्शन दिखाई दे रहा है कॉपी टू अनदर लोकेशन। तो यस, हम अदर लोकेशन पर ही कॉपी करेंगे, तभी तो हम एडवांस फिल्टर यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि फर्स्ट ऑप्शन को सेलेक्ट रखने से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि ये वहीं पर फिल्टर कर देगा और वहीं पर फिल्टर करना है तो हमें नॉर्मल फिल्टर भी मिला है, नॉर्मल फिल्टर से भी तो हम कर सकते हैं, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है। लेकिन एडवांस फिल्टर के लिए हमें यहाँ पर सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको जो मेन टेबल है ना आपकी, उसकी रेंज सेलेक्ट करनी है। वैसे तो बाय डिफॉल्ट ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो गया, बट ना हो तो आप क्या करना, यहाँ पर क्लिक करना, क्लिक करने के बाद अपनी मेन टेबल को सेलेक्ट कर लेना, यानी उसके डेटा को सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। उसके बाद देखिए क्राइटेरिया रेंज, यहाँ पर है मेन खेल, इसका ध्यान रखें। देखिए यहाँ पर इस विंडो के अंदर एडवांस फिल्टर की इस विंडो की बात कर रहा हूँ मैं, यहाँ पर इसको मैं हटा देता हूँ, पहले ब्लैंक कर दिया मैंने। अब यहाँ पर आप फिल्टर किसके अकॉर्डिंग करना चाहते हैं, मतलब आप इस टेबल में से फिल्टर आप किस कंडीशन पे करना चाहते हैं। तो कंडीशन देखिए यहाँ पर मैंने ऑलरेडी पहले इसलिए ही बना ली थी, मैंने आपको बोला था ना कॉपी करके पेस्ट कर लेना, वो इसलिए बोला था। तो मैं यहाँ पर इसे सेलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। तो हमारा टाइटल भी जो हेडिंग है ना, ये भी कॉपी होना चाहिए साथ में, और ये जो हमने कंडीशन बनाई है ना, ये भी कॉपी होना चाहिए। तो मैंने इन दोनों रो को सेलेक्ट कर लिया, ओके। तो यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिक आ गया। अब नीचे देखिए यहाँ पर, यहाँ पर का मतलब यह है कि आप कहाँ पेस्ट करना चाहते हैं, डेटा फिल्टर होने के बाद आप कहाँ पेस्ट करना चाहते हैं। तो मैं बिल्कुल इस वाली शीट के लास्ट में ले जाता हूँ, यहाँ पर ले गया और यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया। आप कहीं भी क्लिक कर लेना अपनी शीट में, तो मैंने यहाँ क्लिक कर दिया, तो यहाँ पर देखिए एड्रेस आ गया और मैं ओके पर क्लिक करूँगा। तो जैसे ही मैं ओके पर क्लिक करूँगा तो देखिए पहले आप 360 से जितने भी ज़्यादा हैं, तो आप एक बार यहाँ पर मेन टेबल में देख लीजिए कितने स्टूडेंट है 1 से लेकर 9 तक। अब मैं आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे ले जाके दिखाता हूँ, क्योंकि पेस्ट कहाँ पर हुआ है, नीचे। इस टेबल में से डेटा निकल कर, कौन सा डेटा निकल कर जिनके टोटल मार्क्स ग्रेटर देन है 360 से, वो कहाँ चला गया, लास्ट में, जहाँ पे हमने पेस्ट किया। तो हम लास्ट में चलते हैं, देखिए यहाँ पर आ गया वो डेटा, देख पा रहे हैं आप। तो इतने स्टूडेंट हैं और वो पास भी हैं। देखिए कितने स्टूडेंट हैं, 1 2 3 4 5, ये 5 स्टूडेंट हैं जिनके मार्क्स 360 से ज़्यादा हैं। ठीक है, तो एक तो मैंने इस तरह से फ़िल्टर कर लिया। एक बार और मैं आपको दिखाता हूँ एडवांस फिल्टर यूज़ करके। इस बार देखिए एडवांस फिल्टर को मैं इस तरह से यूज़ कर रहा हूँ कि जो भी स्टूडेंट पास है ना, केवल उनकी मुझे अलग से लिस्ट बनानी है, उनका अलग से प्रिंट आउट निकालना है। ये तो सभी तरह का है, फेल भी है इसमें। तो उसके लिए इस बार फिर मैं एडवांस फिल्टर में इस तरह से चलाऊंगा। यहाँ पर दिख रहा है आपको, ये मैंने ऑलरेडी बना रखा है रिजल्ट के अंदर पास, क्योंकि आपको क्राइटेरिया देना पड़ेगा, आपको कंडीशन बतानी पड़ेगी कि सर्च किस कंडीशन पे करे वो। तो यहाँ पर हम कहीं भी क्लिक कर लेते हैं, उसके बाद एडवांस फिल्टर पर क्लिक करते हैं, एडवांस इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर हम क्लिक कर रहे हैं तो क्लिक करते ही ऑटोमेटिक मेन टेबल सेलेक्ट हो गई। अगर ना हो तो आप खुद कर लेना। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करा, यहाँ पर क्लिक करा तो ये इसको रिमूव करना पड़ेगा पुराने एड्रेस को, और यहाँ से मैं इस कंडीशन को सेलेक्ट करूँगा। ठीक है, तो मैंने इन दोनों रो को सेलेक्ट कर लिया, रिजल्ट को और पास को। तो यहाँ पर वो ऑटोमेटिक उसका एड्रेस आ गया। उसके बाद नीचे, नीचे मतलब कहाँ पेस्ट करना चाहते हैं इस शीट के अंदर, तो पहले अपन लास्ट में जाते हैं और यहाँ पर क्लिक कर देते हैं, क्योंकि ये ऊपर वाला एग्जाम्पल तो, अ, मार्क्स के आधार पर था, टोटल मार्क्स के आधार पर, तो यहाँ पर हमने क्लिक कर दिया। ठीक है, अब ओके पर क्लिक करते हैं। तो जैसे ओके पर क्लिक करा तो हमें नीचे जाकर देखना पड़ेगा लास्ट में। स्क्रॉल करता हूँ मैं, देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर आप इस टेबल के अंदर देखिए केवल पास वाले ही स्टूडेंट दिखाई दे रहे हैं, फेल वाले नहीं आ रहे। अगर फेल वालों को बनाना है, फेल वालों का प्रिंट चाहिए आपको, तो उसके लिए फिर यहाँ आपको फेल के द्वारा ही सर्च करना पड़ेगा। ठीक है, कैसे करना पड़ेगा सिर्फ आइडिया दे रहा हूँ मैं आपको, करके नहीं दिखा रहा, वो तो आपको समझ में आ ही गया होगा। आप तो यहाँ पास की जगह फेल लिख दो और उसके बाद आप एडवांस फिल्टर को यानी इस एडवांस ऑप्शन में जाके कुछ इसी तरह से कर लेना जैसे मैंने आपको सिखाया। और हाँ, इस शीट का लिंक मैं आपको इस Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप डाउनलोड करना, उसकी प्रैक्टिस करना। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरह से आप फिल्टर ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। अब चलते हैं हम नेक्स्ट ऑप्शन की ओर, जो कि है टेक्स्ट टू कॉलम। तो यहाँ पर देखिए टेक्स्ट टू कॉलम को समझाने के लिए मैंने ऑलरेडी एक एग्जाम्पल बना रखा है।
बात समझिएगा यहाँ पर यहाँ पर देखिए इस सेल के अंदर मैंने नाम को ऐसे लिखा हुआ है राजेश 29। तो मान लीजिए आपके पास एक ऐसी एक्सेल शीट है, आप कंपनी में काम कर रहे हैं, कहीं काम कर रहे हैं और आपके पास एक ऐसी एक्सेल शीट आती है जिसके अंदर नाम के साथ नंबर मिला हुआ है, चाहे वो मोबाइल नंबर हो, चाहे एज हो, चाहे कोई भी उसका पिन कोड वगैरह हो, नाम के साथ ही साथ में ही जुड़ा हुआ है। जैसा कि यहाँ पर मान लीजिए एज है, राजेश की एज अलग कॉलम में ना होते हुए उसी के साथ है, कमल की एज उसके साथ है, अरमान की एज भी उसके साथ है। तो अब मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर एज अलग हो जाए, किससे, नाम से। तो कई बार ऐसी शीट हमें मिल जाती है जब हम कंपनी वगैरह में काम करते हैं तो ऐसा डाटा आ जाता है जिसमें नाम के साथ ही क्या है, मोबाइल नंबर है और हमें नाम को अलग करना है और मोबाइल नंबर को अलग करना है। तो उसके लिए फिर देखिए हम कैसे करेंगे, उसके लिए हम इस ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं जिसका नाम है टेक्स्ट टू कॉलम। तो देखिए इस काम को करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से सबसे पहले डेटा को सेलेक्ट कर लेते हैं और टेक्स्ट टू कॉलम पर क्लिक करेंगे। टेक्स्ट टू कॉलम पर मैंने क्लिक कर दिया। अब देखिए ये वाली विंडो कब खुली थी, जब हमने यहाँ से फ्रॉम टेक्स्ट वाले इस ऑप्शन से टेक्स्ट फाइल को इंपोर्ट किया था। उस समय तो हमने सेकंड ऑप्शन को यूज़ में लिया था, लेकिन अब हम फर्स्ट ऑप्शन को यूज़ में लेंगे। फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट रखेंगे, नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे आपको ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे टैब है, सेमी कॉलन है, कोमा है, स्पेस है। तो आपको जो नाम अलग करना है और जिसके साथ भी अलग करना है उसके बीच में देखिए क्या है, या स्पेस है या यहाँ कोमा है या टैब है। तो इस वाले एग्जाम्पल में तो नेम के बाद स्पेस है, फिर नंबर लिखा हुआ है, यानी एज लिखी हुई है, मान लीजिए एज है, लेकिन स्पेस है यहाँ पर, टैब नहीं है। टैब होता तो थोड़ा दूर और होता, सेमी कॉलन भी नहीं है, कोलोन भी नहीं है, ठीक है, कोमा नहीं है, कुछ भी नहीं है यहाँ पर, इनमें से सिर्फ स्पेस है। तो यहाँ पर मैं टैब को हटाऊंगा और यहाँ से क्या सेलेक्ट करूँगा, स्पेस, ठीक है। स्पेस हो तो स्पेस ही सेलेक्ट करना है और उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करना है, फिर फिनिश कर दें और यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिक डेटा अलग-अलग हो गया, यानी नाम अलग हो गए और एज अलग हो गई। इस तरह से आप मोबाइल नंबर को भी अलग कर सकते हैं, पिन कोड को अलग कर सकते हैं अगर आपके पास ऐसी शीट आ गई है तो। एक एग्जांपल और दिखाता हूँ। कई बार ऐसा होता है कि नेम की एंट्री करते वक्त अगर कोई ऐसी शीट आई है जिसने नेम की एंट्री के साथ कोई सिंबल भी लगा दिया है, ठीक है, आप सिंबल अलग करना चाहते हैं, नेम अलग करना चाहते हैं, या मोबाइल नंबर के साथ कोई सिंबल लगा हुआ है, मोबाइल नंबर अलग करना चाहते हैं, सिंबल अलग करना चाहते हैं, तब भी आप इसी ऑप्शन की हेल्प ले सकते हैं। कैसे, देखिए पहले डेटा सेलेक्ट कर लीजिए, यहाँ पर देखिए हैश लगा हुआ है नेम के साथ, फिर मैंने टेक्स्ट टू कॉलम पर क्लिक किया, फर्स्ट ऑप्शन ही सेलेक्ट रहने दूंगा, नेक्स्ट पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर इनमें से कुछ भी मैच नहीं कर रहा, ना तो टैब है, ना स्पेस है, ना सेमी कॉलन है, कॉमा कुछ नहीं है, स्पेस भी नहीं है। तो फिर अदर है, अदर में क्या, अदर में जो भी है, एट द रेट हो, हैश हो, जो भी सिंबल लगाओ ना आपका, वो सिंबल आप यहाँ पर एंटर कर दो। तो यहाँ पर हैश मैंने एंटर कर दिया क्योंकि क्या लगा हुआ है सिंबल के रूप में, हैश। मैंने यहाँ हैश एंटर कर दिया अदर के सामने। नेक्स्ट पर क्लिक करा और यहाँ पर लास्ट में फिनिश कर दिया। फिनिश करते देखिए हैश गायब हो गया, सिर्फ क्या रह गया, नेम नेम रह गया। सिंबल हटाना ही था हमारा पर्पस, सिंबल हटा दिया हमने।
ओके, तो इस तरह से आप इस ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है फ्लैश फिल, और ये भी बहुत ही कमाल का ऑप्शन है। देखिए आप चाहें तो टेक्स्ट टू कॉलम से भी कर सकते हैं, बट यहाँ पर एक ऑप्शन और है फ्लैश फिल, जिसे भी आपको यूज़ करना आना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर नेम के साथ सरनेम लिखा हुआ है और सरनेम मैं चाहता हूँ नेम अलग कॉलम में आए और सरनेम अलग कॉलम में आए। तो बहुत ही सिंपल है, फ्लैश फिल से आप इस काम को कर सकते हैं। और ये लिस्ट मान लो काफ़ी बड़ी होती तो आप बस एक क्लिक करेंगे और ये काम अलग अलग हो जाएगा, मतलब नेम अलग हो जाएगा और सरनेम अलग हो जाएंगे। बस आपको फर्स्ट नेम लिख लेना है। तो यहाँ पर मैंने फर्स्ट नेम लिखा राजेश, और यहाँ पर उसका लास्ट नेम अलग कॉलम में लिख दिया, ठीक है, वो तो एक ही कॉलम में। अब क्या करूँगा, सबसे पहले यहाँ क्लिक करूँगा और यहाँ पर फ्लैश फिल पर क्लिक करूँगा। ऑटोमेटिक देखिए कमल, अरमान, सोनू, मनीष अलग हो गया। यहाँ पर क्लिक करता हूँ और फ्लैश फिल पर क्लिक करता हूँ तो देखिए सरनेम अलग हो गया, हो गया ना। तो इस तरह से आप फ्लैश फिल से इस काम को कर सकते हैं। मान लो यहाँ पर मोबाइल नंबर होता नेम के साथ, आपको नेम अलग करना है, मोबाइल नंबर अलग करना है तो भी कर सकते थे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है वो है रिमूव डुप्लीकेट्स। जैसा कि नाम से पता लग रहा है कि इस ऑप्शन का यूज़ करके आप अपनी टेबल में से डेटा, जो भी डुप्लीकेट डेटा है उसको रिमूव कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक एग्जाम्पल बना के रखा हुआ है। यहाँ पर देखिए इस वाले कॉलम के अंदर, बी वाले कॉलम के अंदर आपको जो भी डेटा दिखाई दे रहा है ना वो डबल है। यहाँ पर राजेश एक बार है, एक बार राजेश यहाँ पर, एक बार यहाँ पर है, ऐसी मनीष यहाँ पर एक बार है, एक बार यहाँ पर है। तो अगर आप चाहते हैं कि जो भी डुप्लीकेट डेटा है वो रिमूव हो जाए और सिर्फ जो एक बार डेटा यूज़ हुआ है ना केवल वही दिखाई दे, वही रहे, तो उसके लिए आप सबसे पहले उस कॉलम को सेलेक्ट कर लें जिसमें भी आपको डुप्लीकेट डेटा को रिमूव करना है। तो यहाँ पर मैंने डुप्लीकेट जो एंट्रीज हुई हैं इन्हें रिमूव करने के लिए इसे सेलेक्ट कर लिया है कॉलम को। उसके बाद रिमूव डुप्लीकेट्स पर क्लिक करूंगा और बहुत ही सिंपल है, यहाँ पर ये बता देगा कौन सा कॉलम है, बोला कॉलम बी है। और यहाँ पर मैं ओके पर क्लिक करूँगा और ऑटोमेटिक देखिए इसने फाइव एंट्रीज़ को डिलीट कर दिया और केवल यहाँ पर चार नाम ही बचे हैं, यानी बाकी के जो नाम थे वो रिपीट हो रहे थे इसलिए डिलीट हो गए। नेक्स्ट एग्जाम्पल यहाँ पर आता है डाटा वैलिडेशन का, और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, ध्यान से समझना। डेटा वैलिडेशन एग्जाम्पल को बताने के लिए यहाँ पर मैंने एक छोटी सी टेबल बनाई हुई है जिसके अंदर नेम, सैलरी, एज, मोबाइल और सिटी, और यहाँ पर देखिए नेम है कुछ, पहले मैं इन्हें डिलीट कर देता हूँ डाटा को, फिर आपको समझाता हूँ, ठीक है। अब देखिए मुझे सैलरी के अंदर एक बाउंडेशन लगानी है कि जो भी शीट के अंदर एंट्री कर रहा है वो सैलरी ना तो ज़्यादा एंटर कर पाए ना कम एंटर कर पाए। जैसे मान लीजिए मेरे कंपनी के अंदर एम्प्लॉय की जो सैलरी है वो बीस हज़ार से ज़्यादा नहीं है और दस हज़ार से कम नहीं है, तो मैं इसमें एक बाउंडेशन लगा सकता हूँ कि इसके अंदर जो भी सैलरी की एंट्री होगी वो दस हज़ार से अगर कम होगी ना तो ये ऑटोमेटिक लेगा ही नहीं, इसमें दस हज़ार से कम वाली एंट्री होगी नहीं और बीस हज़ार से ज़्यादा वाली एंट्री होगी नहीं। उससे क्या होगा, गलत एंट्री होने के चांस थोड़े कम हो जाएंगे। तो आप चाहें तो ऐसे अलग अलग तरीके की बाउंडेशंस लगा सकते हैं, ऐसा वैलिडेशन लगा सकते हैं। बाउंडेशन को मैं यहाँ पर एक्चुअल वर्ड में बोलूँगा वैलिडेशन, ठीक है, ऐसा वैलिडेशन लगा सकते हैं, लेकिन मैं आपको समझाने के लिए बाउंडेशन वर्ड का यूज़ कर रहा हूँ। एक्चुअल में वो वैलिडेशन है, मतलब बाउंड कर दिया आपने कि इसके अंदर यही टाइप का डेटा जाएगा, इतना ही डेटा जाएगा, तो इस तरह से आप बाउंड कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर सैलरी में मैं आपको पहले लगा कर दिखाता हूँ। तो उसके लिए मैं डेटा वैलिडेशन में गया और यहाँ पर देखिए डेटा वैलिडेशन वाले इस ऑप्शन पर क्लिक किया। क्लिक करते एक विंडो ओपन हुई, यहाँ देखिए साइड में। इसके अंदर अगर आप यहाँ पर सैलरी में लगा रहे हैं, यानी आपको कुछ ऐसे लगाना, इससे ना तो ज़्यादा हो ना कम हो, ऐसा कुछ आपको लगाना है। अब ज़रूरी नहीं है वो सैलरी में हो, आप अपने हिसाब से कहीं भी लगा सकते हैं इस तरह का वैलिडेशन। तो उसके लिए आपको सबसे पहले तो होल नंबर सेलेक्ट करना है, उसके बाद डेटा। अब आपको डेटा दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। जो मैं बता रहा हूँ आप उससे ज़्यादा भी कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप चाहते हैं इक्वल टू, कि इसके इक्वल होना, जैसे मान लो आपको यहाँ पर थर्टी थाउजेंड की एंट्री करनी है तो आप इक्वल टू कर दो तो सिर्फ थर्टी थाउजेंड की ही एंट्री हो पाएगी, ग्रेटर देन ज़्यादा वालों की। तो यहाँ पर जो लिखा है ना उसके हिसाब से आप कर सकते हैं, बट मैं क्या बोल रहा हूँ आपको, ना तो ज़्यादा हो ना कम हो। तो उसके लिए देखिए यहाँ पर मुझे सेलेक्ट करना पड़ेगा, वो है बिटवीन। तो बिटवीन में मैंने यहाँ पर मिनिमम वैल्यू डाल दी टेन थाउजेंड, ठीक है, क्योंकि मैं बोल रहा हूँ मिनिमम टेन थाउजेंड और मैक्सिमम कितनी है ट्वेंटी थाउजेंड। तो इसी के बीच की एंट्री लेगा ये, इससे ज़्यादा की भी नहीं लेगा ट्वेंटी थाउजेंड से और टेन थाउजेंड से कम की भी नहीं लेगा। और यहाँ पर मैंने ओके कर दिया। और यहाँ पर सबसे पहले तो हम टेन थाउजेंड एंटर करते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। देखिए टेन थाउजेंड की एंट्री हो गई। और अगर जैसे हम नाइन थाउजेंड की इसके अंदर एंट्री करते हैं तो देखिए एक अलर्ट मैसेज आया, यहाँ पर अलर्ट मैसेज आया और इस अलर्ट मैसेज के अंदर आपको बोल रहा है रिट्राई करो, दोबारा ट्राई करो, दोबारा ट्राई करो, तो यहाँ पर ब्लैंक हो जाएगा। चाहे तो आप यहाँ पर टेन थाउजेंड डाल दो, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन अगर आपने यहाँ पर वापस से सेवन थाउजेंड या इस बार ट्वेंटी वन थाउजेंड, क्योंकि क्योंकि हमने यहाँ पर ट्वेंटी तक का वैलिडेशन लगा रखा है, तो यहाँ पर हम एंटर करके देखते हैं तो फिर से ही आ गया, ठीक है। तो अगर हम कैंसिल करते हैं तो यहाँ पर जो वैल्यू थी ना पहले वही रह जाएगी टेन थाउजेंड। समझ में आया आपको? देखिए मैं यहाँ पर फिर से क्लिक करता हूँ, डेटा वैलिडेशन में जाता हूँ और आपको जो यहाँ पर एरर अलर्ट दिखाई दे रहा है इसको भी आप बदल सकते हैं। टाइटल, टाइटल के अंदर आप चाहें तो यहाँ पर लिख सकते हैं। देखिए देखिए जैसे मैंने यहाँ पर लिख दिया सैलरी एरर, ठीक है। और एरर मैसेज के अंदर क्या, एरर मैसेज के अंदर आप लिख सकते हैं सैलरी जो है वो टेन थाउजेंड से कम नहीं होना चाहिए या ट्वेंटी थाउजेंड से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम एग्जाम्पल के लिए लिख देते हैं प्लीज़ एंटर वैलिड डेटा और ओके कर देते हैं। अब यहाँ पर हम देखिए ट्वेंटी वन थाउजेंड एंटर करते हैं और जैसे हमने टैब दबाया आगे बढ़ने के लिए तो देखिए वही जो हमने कस्टमाइज़ किया था ना एरर को, वही दिखाई दे रहा है, प्लीज़ एंटर वैलिड डाटा, और यहाँ पर लिखा रहा है सैलरी एरर, ठीक है। तो इस तरह से एक वैलिडेशन यहाँ पर हमने लगाया। एज के अंदर लगाते हैं हम, देखिए एज जो है वो 18 से ग्रेटर देन हो या 18 हो तो ही एज ले, 18 से कम वालों की एज की एंट्री ना हो। तो ऐसा वैलिडेशन यहाँ पर लगाकर देखते हैं। तो इसके लिए हम डेटा वैलिडेशन में जाते हैं, डेटा वैलिडेशन पर क्लिक करते हैं और यहाँ से हम वापस से होल नंबर सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पर इस बार हम रखेंगे ग्रेटर देन इक्वल टू। तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा ग्रेटर देन और इक्वल टू, हमने ये सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पर हमने डाल दिया 18, ठीक है, और ओके पर क्लिक कर दिया। सबसे पहले तो हम यहाँ पर 20 की देख लेते हैं एंट्री करके। तो यहाँ पर हमने 20 एस डाली, कोई प्रॉब्लम नहीं आई। 18 डालते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आई, लेकिन 17 डालते हैं तो यहाँ पर देखिए एरर मैसेज आ गया। इसे आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं, यहाँ पर आप इन मैसेजेस को बदल सकते हैं जो कि मैंने आपको दिखा दिया, ठीक है। यहाँ पर आप लिख सकते हैं प्लीज़ एंटर वैलिड डेट। इसके बाद देखिए मोबाइल नंबर पर भी आप वैलिडेशन लगा सकते हैं। अब आपको मालूम है कि मोबाइल नंबर टेन डिजिट से ज़्यादा का नहीं होता, तो कोई टेन डिजिट से ज़्यादा का भी मोबाइल नंबर नहीं डाल पाए और कम का भी नहीं डाल पाए, तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, देखिए कैसे लगाएंगे। थोड़ा सा लगाने का तरीका अलग है। करना क्या है, डेटा वैलिडेशन में जाना है। यहाँ से हम इस बार टेक्स्ट लेंथ को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, टेक्स्ट लेंथ सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर बिटवीन की जगह इक्वल टू ले लेते हैं। क्या ले लेते हैं, इक्वल टू, और यहाँ पर लेंथ में हम कितना डाल देते हैं, टेन, क्योंकि टेन डिजिट का होता है मोबाइल नंबर, और यहाँ पर ओके कर देते हैं। अब सबसे पहले तो हम टेन डिजिट एंटर करके देखते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। One two three four five six seven eight nine और एक टू डाल देते हैं, ठीक है। तो देखिए कोई प्रॉब्लम नहीं आई, ले लिया इसने मोबाइल नंबर। अब हम क्या करते हैं, टेन डिजिट से कम रखते हैं, यानी मैं यहाँ पर लास्ट में टू को हटा देता हूँ और अब टैब दबाता हूँ तो देखिए एरर मैसेज में आप कस्टमाइजेशन कर सकते हैं, जो कि मैंने आपको बता दिया है कैसे इन सबको बदलते हैं अलर्ट में जाकर। तो यहाँ पर देखिए टेन डिजिट से कम का जो मोबाइल नंबर है वो एंटर नहीं हो पा रहा है, ऐसे ही ज़्यादा का भी नहीं हो पाएगा। टेन डिजिट से ज़्यादा का अगर हम एंटर करेंगे ना इसमें तो वो भी नहीं हो पाएगा, क्योंकि हमने वहाँ इक्वल टू लगा रखा है। समझ में आ गया आपको? मोबाइल नंबर पर भी आप वैलिडेशन लगा सकते हैं। अब देखिए नेक्स्ट है सिटी। सिटी के अंदर भी आप वैलिडेशन लगा सकते हैं और बहुत ही कमाल का वैलिडेशन लगा सकते हैं। मान लीजिए हम एक एक्सेल शीट है हमारे पास, उसके अंदर एंट्री कर रहे हैं, कोई डेटा एंट्री ऑपरेटर है हमारा, हमारी कंपनी में हमने एक डेटा एंट्री ऑपरेटर लगा रखा है जो हमारे लिए काम कर रहा है और हमारी शीट में डेटा की एंट्री कर रहा है। अब वो गलत सिटी ना चढ़ाए तो उसमें हम उसे पहले ही बाउंड कर सकते हैं। सिटी के अंदर हम उन्हीं सिटी की लिस्ट दिखाएं जिस सिटी के लिए हम काम कर रहे हैं, यानी जिस सिटी का हम डेटा चढ़ा रहे हैं, जिस जिस सिटी का, केवल उन्हीं सिटी की लिस्ट आए, तो गलत सिटी एंटर होने के चांस थोड़े कम हो जाएंगे, ठीक है। तो उसके लिए हम यहाँ पर एक लिस्ट बना सकते हैं। हमने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया, डेटा वैलिडेशन में जाएंगे, डेटा वैलिडेशन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेंगे लिस्ट, ठीक है। और उसके बाद हम यहाँ सोर्स में जाएंगे। सोर्स में जाने के बाद देखिए कुछ सिटी के नाम यहाँ पर मैं लिख देता हूँ।
ठीक है, तो यहाँ पर मैंने कुछ सिटी के नाम लिख दिए हैं, तो आपको सिटी के नाम कैसे लिखना है, कोमा लगा लगा कर लिख देना है और उसके बाद आपको ओके कर देना है। तो देखिए यहाँ पर सिटी में आपको लिस्ट मिल जाएगी। यहाँ पर देखिए वही लिस्ट मिलेगी जो हमने वैलिडेशन के अंदर लगाई है। तो इस मतलब इस कॉलम के अंदर, सिटी वाले कॉलम के अंदर इन चार सिटी के अलावा नई सिटी की एंट्री हो ही नहीं सकती। ठीक है, तो इस तरह से आप वैलिडेशन सिटी पर लगा सकते हैं, तो गलत सिटी एंटर होने के चांस कम हो जाएंगे। तो केवल ये सिटी के लिए नहीं बना, अब ये तो एक एग्जांपल था, आप समझ ही रहे होंगे इस बात को कि आपको कहीं भी लिस्ट बनानी है और आप चाहते हैं उस लिस्ट में से ही आइटम को सेलेक्ट करा जाए, उसके अलावा कोई नया आइटम की एंट्री ना हो, तो फिर आप लिस्ट बना सकते हैं। ठीक है, तो ये था हमारा वैलिडेशन यानी डेटा वैलिडेशन, और बहुत ही काम आता है। अगर आपको पूरे कॉलम में अप्लाई करना है वैलिडेशन तो बस ड्रैग करके ड्रॉप कर दो, सभी के लिए अप्लाई हो जाएगा। यहाँ से देखिए चेंज किया जा सकता है, तो इस तरह से पूरे कॉलम के लिए अप्लाई हो जाएगा। तो इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है कंसोलिडेट। कंसोलिडेट ऑप्शन का यूज़ करके आप दो अलग-अलग शीट के डेटा को आपस में कैलकुलेट कर सकते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर देखिए एक शीट है मेरे पास जिसमें 2021 का डेटा है और यहाँ पर 2021 की सेल है और टोटल जो 2021 की सेल है वो दिखाई दे रही है। ऐसी मेरे पास एक शीट और है जिसके अंदर 2020 का डेटा है, यहाँ पर सेल है और यहाँ पर टोटल सेल है। तो मैं ये चेक करना चाहता हूँ कि 20 में और 21 में टोटल सेल कितनी हुई, तब मैं कंसोलिडेट वाले इस ऑप्शन का यूज़ कर सकता हूँ। तो चलिए कैसे करेंगे बताता हूँ। फर्स्ट शीट पर चलता हूँ और यहाँ पर मैंने कंसोलिडेट वाले इस ऑप्शन पर क्लिक करा। इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको बहुत सारे फंक्शन मिल जाएंगे। यहाँ से आप बहुत सारे फंक्शन अप्लाई कर सकते हैं। आप दो शीट के बीच में काउंट करके देख सकते हैं डेटा को, एवरेज निकाल सकते हैं, मैक्सिमम, मिनिमम, और काफ़ी सारे आपको तमाम फंक्शन मिल जाएंगे। आप अपने हिसाब से देख लेना। फिलहाल मैं आपको सम लगाकर दिखा रहा हूँ। ठीक है, तो मैं तो 20 और 21 का जो डेटा है यानी जो टोटल सेल है उसको ऐड करके देखना चाहता हूँ कि कितने की सेल हुई थी। तो मैंने यहाँ पर सम सेलेक्ट कर लिया। अब रेफरेंस में मैंने क्लिक करा और यहाँ से फर्स्ट शीट में जो टोटल सेल वाला आ, मेरे पास यहाँ पर सेल है ना, मैंने इस पर क्लिक कर दिया। ठीक है, तो यहाँ पर सेल एड्रेस आ गया। अब मैं इसे ऐड कर दूंगा। अब मैं सेकंड शीट पर जाऊंगा यानी 20 वाली शीट पर गया। यहाँ पर मैंने जो टोटल सेल है इस पर क्लिक करा और ऐड कर दिया। ठीक है, उसके बाद मैं सीधे ओके पर क्लिक कर दूंगा। तो जैसे ही मैंने ओके पर क्लिक करा तो यहाँ पर आप देखिए जो मेन शीट थी उसमें मैंने यहाँ पर सेलेक्ट किया होता ब्लैंक एरिया में शुरुआत में, तो यहाँ पर जो टोटल सेल है ना दो साल की वो मुझे मिल गई है। तो कंसोलिडेट वाले इस ऑप्शन का यूज़ आप कुछ इस तरह से कर सकते हैं, दो शीट के बीच में डेटा को कैलकुलेट कर सकते हैं। ओके, अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है what if analysis, और इसके अंदर हम जब क्लिक करते हैं तो हमें तीन ऑप्शन दिखाई देते हैं, scenario मैनेजर, गोल सीक और डेटा टेबल। और यहाँ पर सबसे पहले हम सीखेंगे scenario मैनेजर को यूज़ करना। तो देखिए scenario मैनेजर को आप कब यूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए आपके पास कोई शीट है और उस शीट के अंदर आपको क्या करना है, कैलकुलेशन करना है और उस कैलकुलेशन के आधार पर अलग-अलग रिपोर्ट तैयार करनी है।
जैसा कि यहाँ पर senario मैनेजर को समझाने के लिए मैंने एक एग्जाम्पल बना के रखा हुआ है। देखिए मान लीजिए मेरे ऑफिस का मंथली एक्सपेंस है, जो मंथली एक्सपेंस है टोटल वो है 92,000। अब ये मुझे लगता है कि यार 92,000 जो मंथली एक्सपेंसेस है वो ज़्यादा हो रहा है, मुझे थोड़ा सा एक्सपेंस कम करना है। तो मैं ये चेक करना चाहता हूँ कि यार मैं कहाँ कहाँ पर कटौती करूँ तो मेरा मंथली एक्सपेंसेस कम हो जाए। तो मैं उसके लिए मेन शीट के अंदर चेंजेस नहीं करना चाहता, मतलब मैं यहाँ पर कमी करके नहीं देखना चाहता, तो मैं senario मैनेजर की हेल्प ले सकता हूँ। तो यहाँ पर मान लीजिए आपके पास भी कोई ऐसी शीट है जिसमें आप क्या करना चाहते हो, एक्सपेंस को कम करना चाहते हो, या मान लीजिए कोई सेल शीट है तो आप अपनी सेल को बढ़ाना चाहते हो, तो बढ़ाने के लिए आप ये देखना चाहते हो कि यार मैं कहाँ कहाँ पर और ज़्यादा चेंजेस करूँ तो सेल मेरी बढ़ जाए या एक्सपेंस कम हो जाए। तो ये एक एग्जाम्पल है, आप इसे कहीं भी अप्लाई कर सकते हो, डिपेंड करेगा कि आपकी शीट में आप क्या करना चाहते हो। तो यहाँ पर मैं एक्सपेंस कम करना चाहता हूँ तो मैं दो senario बनाकर देखूंगा कि मैं कहाँ कहाँ पर चेंजेस कर सकता हूँ, ठीक है, senario मैनेजर की हेल्प से। तो यहाँ पर करेंगे क्या हम, व्हाट इफ एनालिसिस में जाएंगे, senario मैनेजर पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर हम ऐड पर क्लिक करेंगे। ऐड पर क्लिक करने के बाद हम senario को एक नाम देंगे। मैंने इसको नाम दे दिया लोएस्ट एक्सपेंसेस वन, ओके। यहाँ पर लिखा हुआ है चेंजिंग सेल्स, तो यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा तो ये बोल रहा है आप कहाँ पर चेंजिंग करना चाहते हैं, तो मैंने बता दिया भाई इस इसकी जगह पर, ठीक है, मैं यहाँ चेंजेस करना चाहता हूँ। उसके बाद ओके पर क्लिक कर दूंगा, ठीक है। ओके पर क्लिक करते ही देखिए यहाँ पर एक अलग से विंडो खुलेगी और इस विंडो में ये हमें बता देगा कि आप कहाँ कहाँ कटौती कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो फर्स्ट सेल है इसका अमाउंट भी आपको यहाँ पर नज़र आ रहा होगा। तो मैं यहाँ पर देखिए थोड़ा सा जूम कर देता हूँ और यहाँ पर देखिए अब मैं टू थाउजेंड रुपीज़ जो मेरा इंटरनेट का खर्चा हो रहा है, मैं सोचता हूँ कि यार मैं इसको कहाँ तक कम कर सकता हूँ। मैंने बोला कि मैं कोई वन थाउजेंड रुपीज़ वाला मंथली प्लान ले लूँगा, यानी एक हज़ार रुपये की मैं यहाँ कटौती कर सकता हूँ। उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी, यहाँ पर फाइव थाउजेंड रुपीज़ इलेक्ट्रिसिटी में जा रहा है, तो मैं कोशिश करूँगा कि कम से कम मैं जैसे एसी का यूज़ करूँ या जहाँ तक इलेक्ट्रिसिटी बच सकती है मैं बचाऊँगा। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर इसको मान लेता हूँ कि मैं इलेक्ट्रिसिटी का जो बिल है वो थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक ले आऊँगा, ठीक है। तो उसके बाद स्टाफ सैलरी, इसमें कटौती फ़िलहाल तो पॉसिबल नहीं है, अगर यहाँ कटौती करी तो स्टाफ जो है वो छोड़ के चला जाएगा। तो वैसे मैं यहाँ पर स्टाफ के अंदर कटौती नहीं करूँगा, ये तो एक एग्जाम्पल है, ऐसा कुछ नहीं है। तो करना चाहें तो करने वाले करते हैं। जब कंपनीज घाटे में चलती है तो यहाँ पर सबसे पहला काम किया जाता है स्टाफ की सैलरी में कटौती, बाकी काम हो ना हो स्टाफ की सैलरी पहले काटी जाती है। लेकिन मैं तो एक एग्जांपल बता रहा हूँ, इसलिए स्टाफ की जो सैलरी है वो एज इट एज रहने देंगे। ऑफिस रेंट, ऑफिस रेंट में कटौती पॉसिबल नहीं है। अगर ऑफिस रेंट पर है तो भले रेंट बढ़ सकता है, कम नहीं हो सकता, इसलिए यहाँ पर भी चेंजेस पॉसिबल नहीं है। लेकिन इसके बाद देखिए नेक्स्ट यहाँ पर अदर, और अदर जो है वो मेरे हाथ में ये अदर एक्सपेंसेस को कम करना, तो मैं यहाँ पर अदर एक्सपेंसेस में थ्री थाउजेंड एंटर कर देता हूँ कि यार मैं अदर एक्सपेंसेस थ्री थाउजेंड तक ले आऊँगा, मुझे मालूम है। उसके बाद मैंने क्या करा, ऐड कर दिया, ठीक है। तो मैंने एक जो senario बना लिया उसे मैंने ऐड कर दिया। अब मैं लोएस्ट senario एक और बनाता हूँ, लोएस्ट senario टू बनाता हूँ, ठीक है, और कम करने की कोशिश करता हूँ कि यार मैं और कम कहाँ कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं इसको नाम दे देता हूँ लोएस्ट एक्सपेंस और टू, और यहाँ पर बाय चेंजिंग सेल में तो यही आएगा, यही चेंजेस करने, और उसके बाद मैं ओके पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर फिर से वही विंडो आ गई। तो देखिए वापस से बोल रहा है कि पहले मैंने वन थाउजेंड करके देख लिया था, मैंने बोला कि यार चलो मैं और कम से कम वाला इंटरनेट प्लान ले लूँगा। तो देखिए यहाँ पर जो इंटरनेट का खर्चा है और कितना कम कर सकता हूँ, तो मैंने सोचा कि यार क्यों ना मैं सेवन हंड्रेड रुपीज़ वाला मंथली प्लान ले लूँ, थोड़ा और कम हो जाएगा। ये मैं सोच रहा हूँ और मैं अपने हिसाब से बना रहा हूँ इसको। इसके बाद देखिए आता है इलेक्ट्रिसिटी। इलेक्ट्रिसिटी का जो एक्सपेंस है मैं इसको कोशिश करूँगा थ्री थाउजेंड तक लेके जाने की। इसके बाद स्टाफ सैलरी, तो स्टाफ सैलरी इसको एज इट एज रहने देता हूँ। ऑफिस रेंट में भी कोई चेंजेस नहीं होगा और अदर खर्चे को मैं बिल्कुल यहाँ पर वन थाउजेंड पर ले आता हूँ, ठीक है। मिनिमम से मिनिमम मैंने एक और senario तैयार कर लिया। उसके बाद मैंने ऐड पर क्लिक करके इसे ऐड कर दिया। अब मैं आपको बताता हूँ, देखिए यहाँ पर आ, मेरे पास दो senario तैयार हो चुके हैं। ओके, अब मैं देखिए कैंसिल करता हूँ इसे। कैंसिल करते ही यहाँ पर देखिए अगर मैं फर्स्ट senario पर रखता हूँ और इसे शो करता हूँ, देखना शो करूँगा तो यहाँ पर बता देगा कि अगर आप फर्स्ट senario के साथ जाते हैं तो आपका जो एक्सपेंस है वो 87,500 तक पहुँच जाएगा, और अगर आप सेकंड senario के हिसाब से चलते हैं तो आपका जो एक्सपेंस है वो 84,700 तक आ जाएगा। तो यहाँ पर दो senario तैयार हो चुके हैं, ठीक है। अब चाहूँ तो मैं इन्हें अप्लाई कर सकता हूँ इसी शीट पर, यानी इसी इसी के अंदर, बट जैसा कि आपको दिखाई भी दे रहा है ओके कैंसिल करते ही अप्लाई हो जाएगा, बट मैं इसमें चेंजेस नहीं करूँगा, एक नई रिपोर्ट बनाऊँगा, ठीक है। तो नई रिपोर्ट बनाने के लिए क्या करेंगे हम, यहाँ पर इसे तो मैं भी कंट्रोल जेड करके वापस सही कर लूँगा, बट देखिए नई रिपोर्ट बनाने के लिए यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है ना समरी, इस पर आपको क्लिक कर देना है। समरी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए आपको दिखाई दे रहा है senario समरी, इसको सेलेक्ट रहने देना और ओके पर क्लिक कर देना। ओके पर जैसे आपने क्लिक करा तो देखिए यहाँ पर अलग से एक शीट बन गई senario समरी के नाम से, दिख रही है आपको शीट, देखिए। बट यहाँ पर देखिए सेल के एड्रेस आ रहे हैं जो कि अच्छे नहीं लग रहे हैं, तो इसकी जगह भी हम क्या लेकर आ सकते हैं, नेम। पहले मैं नेम लेकर आता हूँ फिर आपको बताता हूँ, तो इसे मैं डिलीट कर देता हूँ। तो देखिए फ्रेंड यहाँ पर जो ये वैल्यूज़ थी, अमाउंट था, ये अमाउंट का वहाँ पर क्या दिखाई दे रहा था, सेल एड्रेस दिखाई दे रहा था। तो मैं यहाँ पर क्लिक करके इनको नाम दे देता हूँ। तो यहाँ पर मैं इसको नाम दे देता हूँ इंटरनेट, इसको नाम दे देता हूँ इलेक्ट्रिसिटी, और इन सभी को भी ऐसे नाम दे देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने इन सभी सेल को नाम दे दिया है, ठीक है। आपको एक बात का ध्यान रखना है, नाम देते वक्त यहाँ पर यहाँ पर स्पेस नहीं आएगा। जैसे यहाँ लिखा है स्टाफ स्पेस सैलरी, लेकिन आपको स्टाफ या तो यहाँ पर स्पेस नहीं देना या अंडर स्कोर लगाना है, ठीक है। और नाम कैसे देना, बस यहाँ क्लिक करना है, यहाँ पर टाइप करना है आपको और उसके बाद एंटर कर देना। एंटर करते ही ये ऐड हो जाएगा, ठीक है। एंटर जरूर करना। तो मैंने यहाँ पर सभी सेल को नाम दे दिया है। अब मैं वापस से क्या करूँगा, यहाँ पर वॉट इफ एनालिसिस में जाऊँगा, senario मैनेजर पे क्लिक करूँगा। senario तो हमने पहले ही बना लिया था, इस बार मैं केवल समरी पर क्लिक करूँगा, ओके कर दूंगा।
तो जैसे ही मैंने ओके करा तो देखिए यहाँ पर एक रिपोर्ट बन के आ गई है। इस रिपोर्ट को आप ध्यान से देखिए, यहाँ पर जो आपको ये डाटा दिखाई दे रहा है, इस डेटा का मतलब है कि ये तो है ओरिजिनल, मतलब 92,000 एक्सपेंस तो मेरा हो ही रहा है अभी। तो मैंने जो फर्स्ट senario बनाया था उसके अकॉर्डिंग, तो यहाँ पर इससे पता लग रहा है कि अगर मैं senario वन के साथ जाता हूँ, यानी लोएस्ट एक्सपेंस वन के साथ जाता हूँ, तो मैं इतना एक्सपेंस कम कर लूँगा, और लोएस्ट एक्सपेंस टू के साथ जाता हूँ तो मैं इतना एक्सपेंस कम कर लूँगा। तो इससे एक रिपोर्ट बना ली मैंने। तो फ्रेंड्स ये जो senario मैनेजर से रिपोर्ट बनाना ये बहुत काम आता है जब कंपनी में टारगेट अचीव करना होता है, यानी सेल वगैरह ज़्यादा बढ़ानी होती है तो कहाँ कहाँ चेंजेस किए जाएं जिससे सेल और बढ़ जाए, तो इस तरह की रिपोर्ट तैयार की जाती है senario मैनेजर की हेल्प से। जिसे मैं सेव कर देता हूँ और इस शीट को डाउनलोड करने के लिए मैं आपको फैसिलिटी दे दूँगा। इस Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप इसे चेक कर लेना। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है व्हाट इफ एनालिसिस के अंदर, वो है गोलसिक। और, और गोलसिक को समझाने के लिए मैंने यहाँ पर एक फॉर्मेट तैयार किया हुआ है और इस फॉर्मेट के अंदर देखिए सिंपल काम हो रहा है, ये हो रहा है कि यहाँ पर ईएमआई कैलकुलेट कर रखा है मैंने। कोई भी यहाँ पर मोबाइल का मॉडल डाला जाएगा, यहाँ पर प्राइस आएगी, यहाँ डाउन पेमेंट कस्टमर कितनी दे रहा है। मान लीजिए ये फॉर्मेट किसी शॉप ओनर ने तैयार कर रखा है और उसके पास कोई कस्टमर आता है और वो ईएमआई पर फ़ोन मांगता है, तो देखिए वो किस हिसाब से कैलकुलेशन करके उसे बता सकता है। यहाँ पर वो फ़ोन का मॉडल नंबर डालेगा, यहाँ पर वो फ़ोन की एक्चुअल प्राइस डालेगा, कस्टमर जो है वो कितनी डाउन पेमेंट देने के लिए रेडी है तो वो यहाँ पर डाउन पेमेंट डालेगा, जो इंटरेस्ट है वो यहाँ पर डालेगा और ईएमआई कितनी मंथ की वो बना सकता है वो यहाँ पर एंटर कर देगा और उसके बाद जो ईएमआई निकल के आएगी वो यहाँ पर शो हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए मैं आपको अमाउंट चेंज करके दिखाता हूँ, ट्वेंटी थाउजेंड की जगह थर्टी थाउजेंड कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ईएमआई बढ़ चुकी है, बढ़ गई। तो यहाँ पर मैं वापस ट्वेंटी थाउजेंड कर देता हूँ। लेकिन ये फॉर्मेट को गोल सिक्स से कोई लेना देना नहीं है, ये चीज़ करना अलग है, तो ईएमआई को कैलकुलेट करना हुआ। लेकिन मैं देखिए आपको क्या समझा रहा हूँ, गोल सिक। अब गोल सिक को समझाने के लिए मुझे फॉर्मेट बनाना पड़ा। अब देखिए कोई कस्टमर शॉप पर आता है और वो ये फ़ोन लेना चाहता है और वो चाहता है कि जो मंथली ईएमआई उसको बताई गई है चौदह सौ अट्ठारह रुपये, वो ये नहीं दे सकता। वो बोल रहा है कि मैं तो ज़्यादा से ज़्यादा हज़ार रुपये महीना दे सकता हूँ, मतलब हज़ार रुपये पर मंथ दे सकता हूँ। तो जो शॉप ओनर है वो चेक करेगा कि हज़ार रुपये पर मंथ अगर कस्टमर देना चाहता है तो उसके लिए डाउन पेमेंट कितनी पड़ेगी। तो इस बार जो शॉप ओनर है ना वो कैसे कैलकुलेशन करेगा, वो कैलकुलेशन को करने के लिए गोलसिक की हेल्प लेगा। अब गोलसिक की हेल्प कैसे लेते हैं देखिए, व्हाट इफ एनालिसिस में गए, गोलसिक पे क्लिक करा। गोलसिक पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सेट सेल, तो यहाँ पर आपको वो सेल को सेलेक्ट करना है जहाँ पर आपको इफेक्ट देखना है। तो इफेक्ट मुझे यही देखना है ना, उसने क्या बोला कि मैं हज़ार रुपये महीना दे सकता हूँ, तो यहाँ पर ही मुझे चेंज करना होगा। तो उसने जितना बोला, उसने जितना बोला वो मैं यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। हज़ार रुपये कहाँ जाएगा, यहाँ पर, ठीक है, टू वैल्यू में। और यहाँ पर क्या आएगा, वहाँ जहाँ पर चेंजेस होना है, तो चेंजेस यहाँ पर होना है, इसका सेल एड्रेस है सी वन जीरो फोर, तो ठीक है यहाँ पर वो एड्रेस है। और टू वैल्यू में वो अमाउंट है जो मुझे चेंजेस करना है वन थाउजेंड।
अब बाय चेंजिंग सेल, अब बाय चेंजिंग सेल के अंदर आ, मैं रख लूँगा कि भाई कहाँ चेंजेस किया जा सकता है। तो मैंने यहाँ पर बोल दिया डाउन पेमेंट को सेलेक्ट कर लिया कि डाउन पेमेंट बढ़ेगी ऑब्वियसली, अगर वो जो ईएमआई है वो कम की देगा तो डाउन पेमेंट बढ़ेगी। तो मैंने यहाँ पर डाउन पेमेंट को सेलेक्ट कर लिया और ओके पर क्लिक करा। तो ओके पर क्लिक करते ही देखिए इसने मुझे कैलकुलेट करके बता दिया गोलसिक ने कि जो कम से कम डाउन पेमेंट आएगी ना, अगर वो हज़ार रुपये की ईएमआई देना चाहता है तो कम से कम कितने की डाउन पेमेंट आएगी, मान लीजिए आप साढ़े नौ हज़ार के आसपास की डाउन पेमेंट आएगी। गोलसिक ने मुझे कैलकुलेट करके बता दिया। तो मैं कस्टमर को भी कैलकुलेट करके बता दूंगा कि आपको कम से कम डाउन पेमेंट साढ़े नौ हज़ार रुपये देनी पड़ेगी जब जाके आप हज़ार रुपये महीने की ईएमआई दे सकते हैं। ठीक है, अब देखिए मान लीजिए कस्टमर जो है वो केवल सेवन हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ ही दे सकता है, तो उसके लिए कैसे कैलकुलेट करेंगे दोबारा से बता रहा हूँ मैं आपको। गोलसिक पर क्लिक करा, यहाँ पर यही सेलेक्ट रहेगा सेल का एड्रेस, टू वैल्यू में हमने यहाँ पर डाल दिया सेवन हंड्रेड रुपीज़ और यहाँ पर बाय चेंजिंग सेल में हमने डाउन पेमेंट को सेलेक्ट कर लिया और ओके पर क्लिक करा। ओके पर क्लिक करा तो देखिए डाउन पेमेंट बता दी गई है। आप इसको बारह हज़ार छः सौ रुपये मान लीजिए, कम से कम इतनी उसको डाउन पेमेंट देनी पड़ेगी एग्जैक्ट। ठीक है, और उसके बाद मैंने ओके पर क्लिक करा तो यहाँ पर यही डाटा सेलेक्ट हो जाएगा। अगर ओके पर क्लिक करते हैं तो कैंसिल करेंगे तो वापस पुराना वाला आ जाएगा। तो यहाँ पर कंट्रोल जेड करके मैंने वापस सही कर दिया। तो इस तरह से गोलसिक काम करता है। समझ में आया आपको? चलिए मैं आपको एक और गोलसिक का एग्जांपल दिखाता हूँ और अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए इस टेबल को तो मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूँ। यहाँ पर स्टूडेंट का रिकॉर्ड एंटर करके रखा हुआ है। यहाँ पर देखिए एक स्टूडेंट फेल हो रहा है, तो मैं चाहता हूँ कि इसकी जो परसेंटेज है ना वो कम से कम फोर्टी परसेंट तो ये आ ही जाए, मतलब फोर्टी परसेंट से पास हो जाए। तो मैं ये चेक करना चाहता हूँ कि मैं कहाँ पर नंबर बढ़ाऊँ जिससे कम से कम फोर्टी परसेंट तक आ जाए। तो यहाँ पर पहले मैं क्या करता हूँ, दो जगह यहाँ पर हिंदी में और साइंस में थोड़े इसके मार्क्स कम है, तो यहाँ तो मैंने मैनुअली टाइप कर दिया थर्टी फाइव, लेकिन यहाँ पर मार्क्स कम है क्योंकि गोलसिक केवल एक ही सेल पर काम कर सकता है, इसलिए मैं यहाँ पर चेक करूँगा। तो यहाँ पर देखिए अभी जो इसकी परसेंटेज है ट्वेंटी एट परसेंटेज है। ठीक है, तो मैं इस परसेंटेज को फोर्टी परसेंटेज में बदलना चाहता हूँ, तो उसके लिए कितने मार्क्स हिंदी में बढ़ाने चाहिए मुझे, ये मुझे पता नहीं लग रहा, तो मैं गोलसिक की हेल्प ले सकता हूँ। तो मैंने यहाँ पर क्लिक करा पहले तो जहाँ पर बढ़ाने, यहाँ पर गया गोलसिक में। गोलसिक में जाने के बाद देखिए विंडो ओपन हुई। इस विंडो को थोड़ा सा ध्यान भी देखना और यहाँ भी ध्यान देना इस वाले रिकॉर्ड पे, सी वाले रिकॉर्ड पर। अब मुझे यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है, टू वैल्यू में, टू वैल्यू में कम से कम मैं फोर्टी परसेंट चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पर फोर्टी टाइप कर दिया। कहाँ चाहता हूँ वो तो पहले ही सेलेक्ट है ऊपर परसेंटेज। अब बाय चेंजिंग सेल, अब बाय चेंजिंग सेल में मैं यहाँ पर हिंदी के मार्क्स देखिए ट्वेल्व है ना, मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ कि हिंदी के मार्क्स कितने बढ़ाए जाए कि ये फोर्टी परसेंट से पास हो जाए। ओके पर क्लिक करके देखा तो गोलसिक ने बोला कि हिंदी में सेवेंटी वन अगर इसके मार्क्स आते हैं तो फोर्टी परसेंट से पास हो जाएगा। ठीक है, तो हमें पता लग गया कि अगर इसको सेवेंटी, सेवेंटी वन मार्क्स मिल जाएंगे तो ये फोर्टी परसेंट से पास हो जाएगा।
तो अगर स्कूल का एक्चुअल रिजल्ट होता तो स्कूल वाले चाहें तो इस तरह से बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ गई। गोल सीक कुछ इस तरह से काम करता है, किसी एक सेल के आधार पर आप चेंजेस वगैरह ऐसे करके देख सकते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पर व्हाट इफ एनालिसिस के अंदर जो नेक्स्ट और लास्ट ऑप्शन है वो है डेटा टेबल। डेटा टेबल की हेल्प से आप टेबल क्रिएट कर सकते हैं। कैसे, देखिए यहाँ पर शुरुआत में मैंने वन लिखा, यहाँ पर वन लिखा, आपको ध्यान देना यहाँ वन है, यहाँ वन लिखा और यहाँ पर वन को वन से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। तो अगर हम वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा रिजल्ट, वन ही आएगा ना। मल्टीप्लाई करना मैंने आपको बता रखा है, आप यहाँ फॉर्मूले में भी देख सकते हैं। ये चलिए मैं आपको लगाकर दिखा देता हूँ दोबारा, नहीं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर मैंने डिलीट कर दिया, उसके बाद देखिए कीबोर्ड से इक्वल दबाया, यहाँ पर क्लिक करा, कीबोर्ड से मल्टीप्लाई का साइन दबाया, उसके बाद मैंने यहाँ पर दोबारा से इसको सेलेक्ट किया और एंटर कर दिया, जिससे देखिए यहाँ पर वन आ गया, आ गया। अब क्या करना है, यहाँ पर मैंने टू थ्री लिखा, जितनी भी बड़ी आपको टेबल चाहिए आप आगे तक ले जाएं। मैंने यहाँ पर टू थ्री करा और आगे तक इसको खींच लिया, कम से कम मैं यहाँ पर नाइन तक की टेबल ले लेता हूँ। ऐसी मैंने यहाँ पर वन से लेकर टेन तक की काउंटिंग लिख दी है। अब देखिए बेनिफिट समझिए, बेनिफिट ही तो है। यहाँ पर मैंने क्लिक करा और इसे सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। यहाँ से जहाँ पर फॉर्मूला लगाया था वहाँ पर आपको सेलेक्ट करना जरूरी है। यहाँ फॉर्मूला लगाया था ना, तो यहाँ से मैंने यहाँ तक सेलेक्ट कर लिया, ओके। अब क्या करूँगा मैं, व्हाट इफ एनालिसिस में जाऊंगा और डेटा टेबल पर क्लिक करूंगा। अब देखिए यहाँ पर हमसे बोल रहा है रो इनपुट सेल, तो रो इनपुट सेल में आ, ये हमारी रो है, ठीक है, और कॉलम, कॉलम भी हमारा यही है, तो हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया। तो देखिए क्या हुआ, ऑटोमेटिक यहाँ पर कंप्लीट टेबल आ चुकी है। देखिए नाइन तक की पूरी टेबल है, अगर आगे भी होता तो और टेबल आ जाती। क्या करा हमने, पर मैं कंट्रोल जेड करके दिखाता हूँ आपको। जहाँ फॉर्मूला लगाया था ना हमने, वहाँ से हमने सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद यहाँ तक सेलेक्ट कर लिया। फिर हम व्हाट इफ एनालिसिस में गए और यहाँ से डेटा टेबल पे क्लिक करा और उसके बाद रो इनपुट सेल, तो रो कौन सी है, ये रो है। हमने बोला कि जो हमने यहाँ पर फर्स्ट वैल्यू लिखी थी ये रो है, और कॉलम, कॉलम हमारा नीचे वाली वैल्यू है, क्योंकि हमने इन दोनों की कैलकुलेशन करी थी ना, तो ये इन दोनों के हिसाब से इन सभी की कैलकुलेशन कर देगा और टेबल हमें मिल जाएगी। देखिए टेबल मिल गई। एक एग्जाम्पल और मैं आपको डेटा टेबल का बताता हूँ। मान लीजिए कि हम क्या करते हैं, एक बार फॉर्मूला क्रिएट कर लेते हैं और उस फॉर्मूले को हम बार बार अप्लाई करना चाहते हैं, तब भी हम डेटा टेबल की हेल्प ले सकते हैं। सिंपल इंटरेस्ट में कैलकुलेट करता हूँ बारह महीने के लिए। देखिए तो मान लीजिए पाँच हज़ार रुपये का बारह महीने के लिए पाँच परसेंट की रेट से सिंपल इंटरेस्ट में यहाँ पर कैलकुलेट कर लेता हूँ, ठीक है। तो सिंपल इंटरेस्ट कैलकुलेट करने का जो फॉर्मूला होता है बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले इक्वल, इक्वल लगाने के बाद सबसे पहले principal amount into time into rate upon hundred. अगर इसको हिंदी में बोले तो साधारण ब्याज निकालने का फॉर्मूला है ये, मूलधन इंटू समय इंटू दर बटे सौ, हिंदी के लिए, ओके।
और उसके बाद जैसे ही मैंने एंटर किया तो यहाँ पर सिंपल इंटरेस्ट निकल के आ गया, वो है थ्री थाउजेंड रुपीज़। अगर ईयरली हमें ये इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा इस अमाउंट का, ठीक है। ये बारह महीने का सिंपल इंटरेस्ट है। अब अगर मैं चाहता हूँ अलग अलग अमाउंट को मैं चेक करना चाहता हूँ कि अलग अलग अमाउंट का सिंपल इंटरेस्ट क्या होगा, तो मुझे फॉर्मूला फिर से लिखने की ज़रूरत नहीं है और मैं एक बार में ही डाटा टेबल की हेल्प से सभी अमाउंट के लिए इंटरेस्ट कैलकुलेट कर लूँगा अलग अलग टाइम पर। देखिए आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले हम यही वाला फॉर्मूला, सिंपल इंटरेस्ट वाला फॉर्मूला यहाँ पर दोबारा अप्लाई कर लेते हैं। इक्वल ये लगाया प्रिंसिपल अमाउंट, यहाँ पर सेलेक्ट किया, into rate into time divided hundred, enter, यहाँ आ गया। यहाँ पर मैं ले लेता हूँ, जैसे हो गया हमारा ट्वेल्व मंथ के लिए, twenty four month, thirty six month, forty eight month, forty eight month यानी चार साल, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, ठीक है। और यहाँ पर ये अमाउंट है, यहाँ पर मैं अमाउंट बदल भी सकता हूँ। जैसे मैंने ये तो जो अमाउंट है इंटरेस्ट निकल के आया है वो इसके हिसाब से आया है फाइव थाउजेंड के हिसाब से। और मैं यहाँ पर चेक करना चाहता हूँ कि मान लो कोई टेन थाउजेंड लेता है इंटरेस्ट पे, वो भी एक साल के लिए, और इंटरेस्ट रेट फाइव परसेंट ही लगने वाली है, तो उसका जो इंटरेस्ट है वो कितना होगा, तो ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो जाएगा। ट्वेंटी थाउजेंड अगर कोई लेता है तो उसका भी कैलकुलेट हो जाएगा, थर्टी थाउजेंड कोई लेता है तो सिर्फ बस मैं अभी देखना डेटा टेबल की हेल्प लूँगा, और अलग अलग साल के लिए भी कैलकुलेट हो जाएगा। कैसे होगा, मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ, सेलेक्ट कर लिया। देखो समझना, आप ध्यान देना, वीडियो अगर आपको नहीं समझ में आ रहा थोड़ा सा पीछे करके दोबारा से देखना। यहाँ पर मैंने फॉर्मूला एक बार लगा लिया, फॉर्मूला लगाना जरूरी है एक बार। और यहाँ पर मैंने मंथ लिख लिए, जो भी मुझे कैलकुलेट करने थे मंथ के हिसाब से, यहाँ पर इंटरेस्ट, और यहाँ पर मैंने अमाउंट लिख लिया, तो ये अमाउंट है, ये मंथ है। अब मैं गया व्हाट इफ एनालिसिस में, डेटा टेबल पे क्लिक करा। अब रो इनपुट, तो रो इनपुट के रूप में मैं दूंगा रो इनपुट सेल, तो यहाँ पर अमाउंट आएगा और कॉलम के रूप में यहाँ पर आ जाएगा मेरा टाइम, ठीक है। कॉलम में क्या है, ये कॉलम है ना, टाइम में ना, कॉलम में तो क्या है टाइम, और रो में क्या है मेरे पास अमाउंट, इसलिए मैंने पहले अमाउंट सेलेक्ट कर लिया। दोबारा बताऊं, देखो यहाँ पर रो इनपुट सेल में मैंने अमाउंट क्यों सेलेक्ट करा, क्योंकि रो में क्या है अमाउंट है, फिर उसके बाद कॉलम में मुझे आगे बढ़ाना है, तो कॉलम में क्या है देखिए मंथ है ना, तो यहाँ पर मैंने इसलिए टाइम वाला ये सेलेक्ट कर लिया, क्योंकि फॉर्मूला इसके आधार पर लग रहा है ना, इसलिए यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया और ओके पर क्लिक करा। तो देखिए ऑटोमेटिक इसने मुझे कैलकुलेट करके दे दिया कि अगर कोई दस हज़ार रुपये लेता है।
बारह महीने यानी एक साल के लिए, तो उसको फाइव परसेंट के हिसाब से जो इंटरेस्ट पड़ेगा वो होगा छः हज़ार रुपये। यहाँ पर देखिए बारह हो गया, यहाँ अट्ठारह हो गया, चौबीस हज़ार रुपये हो गया। ऐसे बीस हज़ार का हो गया कैलकुलेट, ऐसे तीस हज़ार का हो गया। तो देखिए डेटा टेबल की हेल्प से कितना फास्ट हम काम कर पा रहे हैं। तो कुछ इस तरह से इसका यूज़ किया जाता है। आई होप आपको समझ में आया हो, नहीं आया हो तो आप वीडियो थोड़ा सा पीछे करके अपना एक एग्जाम्पल बनाकर फिर आप अप्लाई करके देखना, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। सीट तो आपके लिए अवेलेबल है ही। अब देखिए फ्रेंड, यहाँ पर जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है रिलेशनशिप, और इस ऑप्शन की हेल्प से आप दो या उससे ज़्यादा शीट को आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, यानी उनके बीच में रिलेशनशिप क्रिएट कर सकते हैं, और उसके बाद आप उन शीट के डेटा को एक दूसरे के साथ कंपेयर करके देख सकते हैं। बट इस ऑप्शन को एक्टिवेट करने के लिए, अभी देखिए ऑप्शन डिसेबल है, आपको अपनी शीट के डाटा को पहले टेबल फॉर्मेट में बदलना पड़ेगा। अभी एक नॉर्मल फॉर्मेट में आप इसे टेबल में जब तक कन्वर्ट नहीं करेंगे रिलेशनशिप का ये ऑप्शन एक्टिवेट नहीं होगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक एग्जाम्पल बना के रखा हुआ है। इस एग्जाम्पल के अंदर मेरे पास एक टेबल है जिसमें एम्प्लॉय के नाम है और यहाँ पर उनकी सेल्स है। एक एग्जाम्पल और है, शीट नंबर टू है। इन दोनों शीट को मैं आपस में कनेक्ट करूँगा और फिर क्या करूँगा मैं, और इस वाली शीट के अंदर जो दूसरी शीट है इसके अंदर जो मेरे पास डेटा है वही एम्प्लॉय के नाम है, लेकिन यहाँ पर प्रोडक्ट्स भी हैं, उन्होंने कौन कौन से प्रोडक्ट सेल करे और किस डेट को करे। यानी इस वाली टेबल में क्या है, सेल है, और इस वाली टेबल में क्या है, डेट है। अब मैं देखिए क्या चाहता हूँ, अब मैं सेल को डेट वाइज देखना चाहता हूँ और दोनों शीट अलग अलग है। तो दोनों शीट को मैं पहले क्या करूँगा, रिलेशनशिप से कनेक्ट करूँगा, फिर मैं सेल के डेटा को डेट वाइज कंपेयर कर सकता हूँ, डेट वाइज देख सकता हूँ। ठीक है, तो ऐसे काम को करने के लिए आप रिलेशनशिप की हेल्प ले सकते हैं, ऐसी ज़रूरत भी पड़ती है तो आपको रिलेशनशिप वाला ऑप्शन यूज़ में लेना आना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले तो हम इसे एक्टिवेट करेंगे। इसे एक्टिवेट करने के लिए इसे टेबल में कन्वर्ट करते हैं। टेबल में कन्वर्ट करने के लिए Insert Menu में जाऊंगा और यहाँ पर टेबल वाले इस ऑप्शन पर क्लिक करूंगा और ओके कर दूंगा। अब ऐसे ही मैं दूसरी वाली टेबल यानी जो दूसरी शीट है इसे भी पहले टेबल में कन्वर्ट कर लेता हूँ। इंसर्ट में जाता हूँ, टेबल पर क्लिक करता हूँ, ओके करता हूँ, तो ये भी टेबल में कन्वर्ट हो गई है। ठीक है, अब मैं वापस से अपनी फर्स्ट शीट पर जाता हूँ जिसमें सेल्स की एंट्री है। अब देखिए मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ डेटा टैब में जाकर कि रिलेशनशिप वाला ये ऑप्शन एक्टिवेट हो चुका है, बट ये अभी काम नहीं करेगा। इसे काम में लेने के लिए आपको अपने टेबल की pivot table बनानी पड़ेगी, यानी ये जो अभी आपने टेबल बनाई है ना, इसको pivot table में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तब आपका रिलेशनशिप वाला ये ऑप्शन काम करेगा। तो दोनों टेबल की हम क्या करते हैं, दोनों शीट के अंदर जो डेटा है उनकी pivot table बना लेते हैं। ठीक है, तो पहली शीट ये है, Insert Menu में जाता हूँ, pivot table पर क्लिक करता हूँ। अब pivot table के अंदर जो ये ऑप्शन है ना, इसके अंदर बस आपको ये सेलेक्ट करना बिल्कुल नहीं भूलना है, add this data to the data module, इस पर ज़रूर क्लिक करें, फिर ओके कर दें। जैसे ओके करा तो देखिए pivot table के लिए यहाँ पर एक नई शीट बन गई है, शीट नंबर वन। अब मैं ऐसी ही जो दूसरी शीट थी इसको भी pivot table में बदल लेता हूँ।
सेलेक्ट किया मैंने, इंसर्ट में गया, pivot table पर क्लिक करा। अब यहाँ पर मुझे एक बात का ध्यान रखना है, इस ऑप्शन को तो सेलेक्ट करना ही है, लेकिन इस बार मैं न्यू वर्कशीट पर नहीं डालूंगा, इसको उसी वाली pivot table पे लेके जाऊंगा जहां पर फर्स्ट वाली टेबल के लिए यानी फर्स्ट वाली शीट के लिए pivot table क्रिएट हुई थी। उसके लिए मैं यहाँ पर एग्जिस्टिंग वर्कशीट पर क्लिक करूंगा। कब? जब मैं सेकंड वाली शीट के लिए pivot table क्रिएट कर रहा हूँ। ओके, इसको सेलेक्ट करा तो अभी देखिए pivot table कहाँ बनी है, यहाँ पर शीट नंबर वन पे बनी है ना, यहाँ देख लीजिए शीट नंबर वन लिखा आ रहा है, ये रही pivot table, इसी पर लेकर आऊँगा। तो यहाँ क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर क्लिक करते ऑटोमेटिक यहाँ पर एड्रेस आ गया, ओके कर देता हूँ। अब देखिए इसमें जाता हूँ मैं शीट नंबर वन पे, जिसमें pivot table है दोनों की, टेबल वन की और टेबल टू की। अब दोनों टेबल को सामने रखना है, उसके लिए आपको ऑल पर क्लिक करना है। अब कौन कौन सा डाटा मैं कंपेयर करूंगा, तो यहाँ पर टेबल वन में से मैं एम्प्लॉय की सेल के साथ, तो सेल मैंने यहाँ पर ले लिया, सेल आ गया, सेल के साथ टेबल टू में से डेट को कंपेयर करके देखना चाहता हूँ। टेबल टू में से मुझे डेट चाहिए, तो डेट को मैं ड्रैग करके यहाँ से और ड्रॉप कर दूंगा रोज़ के अंदर, ठीक है। अब आप यहाँ पर देखिए जो डेटा है ना वो सही नहीं आ रहा, सेल के डेटा के अंदर 350 350 आ रहा है। तो ये इसलिए आ रहा है क्योंकि अभी दोनों टेबल के बीच में रिलेशन क्रिएट नहीं हुआ। अब दोनों टेबल के बीच में रिलेशन क्रिएट करने के लिए मुझे रिलेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके उसे एक्टिवेट करना पड़ेगा, उसे काम में लेना पड़ेगा। तो आप चाहें तो एनालाइज के अंदर जाके भी कर सकते हैं, आप चाहें तो डेटा वाले स्टेप पर क्लिक करिए और यहाँ से आप चाहें तो रिलेशन वाले इस ऑप्शन पर क्लिक करिए और यहाँ से न्यू पर क्लिक करिए, ये विंडो सामने आएगी। यहाँ से कर सकते हैं, चाहे तो आप डायरेक्ट यहाँ पर क्रिएट कर दीजिए, तब भी यही विंडो ओपन होगी। अब देखिए आपको क्या करना है, उन दोनों टेबल में जो कॉमन फील्ड थी ना आपको उसे सेलेक्ट करना है। तो आपकी टेबल में भी दोनों टेबल के अंदर जितनी भी टेबल को, जितनी भी शीट को आप आपस में कनेक्ट करें ना, उसके अंदर एक कॉमन फील्ड होना चाहिए। तो मेरे वाली इस शीट के अंदर यानी इस टेबल के अंदर, दोनों टेबल के अंदर सीरियल नंबर वाली फील्ड है, दोनों कॉमन है, ठीक है। तो यहाँ से मैं टेबल वन सेलेक्ट करूँगा, टेबल वन के अंदर यहाँ से मैं सीरियल नंबर सेलेक्ट कर लूँगा। ऐसे मैं यहाँ से टेबल टू सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से मैं सीरियल नंबर सेलेक्ट करूँगा, बट यहाँ देखिए अपने आप आ गया। तो सीरियल नंबर मतलब कम से कम एक फील्ड कॉमन होनी चाहिए, तो यही कॉमन थी तो मैंने यहाँ से सेलेक्ट कर लिया। अब मैं ओके कर दूंगा। ओके करते ही यहाँ पर देखिए डेटा सही हो जाएगा। देखिए यहाँ पर डेटा ऑटोमेटिक सही आ गया। इसे मैं कैंसिल कर देता हूँ। देखिए pivot table में डेट वाइज अरेंज हो गया। यहाँ पर देखिए फिफ्टी नंबर, फिफ्टी नंबर यानी इस सेल, ये जो सेल हुई है वो पाँच तारीख के दिन हुई है, पता लग गया मुझे। तो इस तरह से मैं देख सकता हूँ। प्रोडक्ट को भी देखना चाहता हूँ तो प्रोडक्ट की एंट्री मेरे पास साइड टेबल टू में है, तो मैं यहाँ से प्रोडक्ट पर क्लिक करता हूँ। देखिए प्रोडक्ट के नाम भी आ गए। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप रिलेशनशिप वाले इस ऑप्शन को यूज़ में ले सकते हैं। तो यहाँ पर जो शीट वन है ना, इसे रिनेम करके मैं एक नाम दे देता हूँ रिलेशनशिप pivot table, ठीक है। आप जब डाउनलोड करेंगे तो आपको ये मिल जाएगी। इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर ग्रुप, और ग्रुप की हेल्प से आप कॉलम को और रो को ग्रुप कर सकते हैं।
अब मान लीजिए कि आपने क्या करा है, यहाँ पर देखिए कॉलम्स हैं सारे के एल एम। अब आपने बहुत आगे तक कॉलम में काम कर लिया है। जैसे एक नई शीट आपने एम से बनाना स्टार्ट कर दी है, उसके आगे फिर और बनाना स्टार्ट कर दिए, तो आप, आप क्या चाहते हैं कि ये आपको ऐसे बहुत दूर तक स्क्रॉल करके जाना पड़ता है। तो आप क्या कर सकते हैं, अपने कॉलम को ग्रुप कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे मैं आपको बताता हूँ। उसके लिए सबसे पहले हम कॉलम ग्रुप करना सीखेंगे। तो कॉलम ग्रुप करने के लिए मैं यहाँ से इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ पूरी टेबल को, ओके, और ग्रुप में जाता हूँ, ग्रुप पर क्लिक करता हूँ और यहाँ से कॉलम पर क्लिक करता हूँ। अब देखिए ये पूरी टेबल यहाँ पर ग्रुप हो चुकी है। मैं इस माइनस पे क्लिक करता हूँ, देखिए वो टेबल हाइड हो गई। अब मैं यहाँ से नया काम करना स्टार्ट कर सकता हूँ, नया काम करना कुछ भी मैं स्टार्ट कर सकता हूँ। वो यहाँ पर थी, हाइड हो गई। वापस मुझे उसे सामने लाना है, यहाँ पर क्लिक करा, ये देखिए आ गई, देखिए हट गई। वापस लाना है, वापस आ गई। तो हमने क्या करा, कॉलम को ग्रुप कर दिया। अब इसके आगे से मैं काम कर सकता हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ग्रुप करने से यह है कि यहाँ पर ये छोटा हो जाता है, फिर आपको आगे जो भी काम है ना उसको भी आप चाहे तो इसे ग्रुप में बना बना के रख सकते हैं। हटाना है आपको ग्रुप, तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर सेलेक्ट करना है वापस। सेलेक्ट करने के बाद यहीं आना है, अनग्रुप में जाना है, अनग्रुप पर क्लिक करना है, कॉलम को ग्रुप अनग्रुप करना है हमें, कॉलम सेलेक्ट करा, कॉलम अनग्रुप हो गया, देखिए हट गया। इस तरह से आप अनग्रुप कर सकते हैं। अब ऐसे आप रो को भी ग्रुप में बदल सकते हैं। जैसे आप नीचे बहुत सारा काम कर चुके हैं। अब मैं चाहता हूं कि ये वाला एग्जाम्पल जो है ना, ये मैं अलग दिख रखना चाहता हूँ, फिर मैं इसके बाद इसको अलग रखना चाहता हूँ, तो मैं रो वाइज भी अनग्रुप ग्रुप कर सकता हूँ। तो पहले ग्रुप करते हैं, इसे सेलेक्ट करते हैं, इस टेक्स्ट से ही कर लेते हैं, ठीक है, यहाँ से और यहाँ तक मैंने इस टेबल को सेलेक्ट कर लिया, पूरा ही कर लेता हूँ यहाँ तक, ठीक है। इसके बाद मैं जाऊँगा ग्रुप के अंदर और यहाँ पर मैं ग्रुप पर क्लिक करूँगा और रो को सेलेक्ट करके ओके कर दूँगा। तो यहाँ पर देखिए एक माइनस बन गया। तो ये देखिए अब वो वाला एग्जाम्पल यहाँ पर नहीं है, देखिए नहीं है ना, दूसरा वाला एग्जाम्पल आपके सामने आ रहा है। तो इससे बेनिफिट होता है कि मैं दूसरा जो मैंने यहाँ पर शीट बनाई है, दूसरा जो भी काम करा है उसको मैं देख पा रहा हूँ। जब मुझे उसकी ज़रूरत है तो मैं प्लस पर क्लिक करूँगा तो वो सामने आ जाएगा। जब आपकी शीट काफ़ी बड़ी हो जाए या आप अपनी शीट में बहुत सारा काम कर लें, इधर बहुत सारा डाटा एंटर कर लें, तब आप चाहें तो ग्रुप की हेल्प ले सकते हैं, ठीक है। अब मैं ग्रुप हटा देता हूँ, जो भी मैंने रो को ग्रुप करा था, तो पहले मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर अनग्रुप में जाके अनग्रुप और रो पर क्लिक करके ओके कर देता हूँ, हट गया ग्रुप। इसके बाद देखिए यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है, वो है सब टोटल। बहुत ही ज़्यादा काम का और बहुत ही ज़्यादा कमाल का ऑप्शन है और इस ऑप्शन की हेल्प से आप क्या कर पाएंगे वो देखिए मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक फॉर्मेट तैयार किया हुआ है, इसके अंदर कुछ डेटा को एंटर करके रखा हुआ है और यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे स्टूडेंट के नेम हैं और यहाँ पर उनके द्वारा सेलेक्ट किए गए कोर्स हैं। और देखिए स्टूडेंट ने अलग-अलग कोर्स को सेलेक्ट किया हुआ है।
और कुछ कोर्स वापस रिपीट भी हुए हैं, जैसे बीसीए, यहाँ पर भी बीसीए, यहाँ पर भी बीसीए, बीसीए। तो किसी कॉलेज के अंदर कई स्टूडेंट एडमिशन लेते हैं और वो एक जैसे कई सारे कोर्सेज को सेलेक्ट कर सकते हैं। मतलब काफ़ी स्टूडेंट बीसीए के भी हो सकते हैं, कुछ एमसीए के हो सकते हैं, कुछ पीजीडीसीए के हो सकते हैं, और उनके पास एक ऐसी शीट है जो मिक्स है जिसमें स्टूडेंट्स के नेम है और उनके द्वारा लिए गए कोर्सेज हैं। अब मान लो ऐसी शीट में आपको ऐसी काउंटिंग करनी है कि कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने बीसीए में एडमिशन लिया है, उन स्टूडेंट की काउंटिंग करनी है। कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने एमसीए में एडमिशन लिया है या पीजीडीसीए में एडमिशन लिया है, तो आपको उन स्टूडेंट की काउंटिंग करनी है। तो कितने बीसीए वाले स्टूडेंट हैं, कितने एमसीए वाले और कितने पीजीडीसीए वाले। तो ऐसे तो देखिए अभी तो आप करके दिखा देंगे छोटी सी शीट में से, ऐसे ही कैलकुलेट कर लेंगे गिन के, बट मान लीजिए बहुत लार्ज डाटा होता तो फिर आप ऐसे गिनने बैठते तो बहुत टाइम लग जाएगा। जब आप एक्सेल यूज़ कर रहे हैं तो ऐसे तो गिनने से रहे, तो उसके लिए फिर आप सब टोटल फॉर्मूले का यूज़ कर सकते हैं या सब टोटल इस ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। वैसे तो एक फॉर्मूला भी होता है सब टोटल, बट हम यहीं से यूज़ करना सीखेंगे अभी। तो कैसे करेंगे, अब देखिए इस ऑप्शन को यूज़ में लेने से पहले मैं क्या करूँगा, इस टेबल को सेलेक्ट करूँगा। सेलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पर इसे पहले असेंडिंग ऑर्डर में जमा लूँगा। तो असेंडिंग ऑर्डर में जमाने के लिए मैं शॉर्ट पर क्लिक करूँगा। शॉर्ट पर क्लिक करने के बाद शॉर्ट बाय में मैं कोर्स सेलेक्ट करूँगा, क्योंकि मैं कोर्स देखना चाहता हूँ कि एक जैसे कोर्स वाले कितने स्टूडेंट हैं, मतलब उनकी काउंटिंग करना चाहता हूँ। तो मैंने यहाँ से कोर्स सेलेक्ट कर लिया और यहाँ से वैल्यूज़ रहने दूंगा और मैं यहाँ से ए टू जेड करके इसे असेंडिंग ऑर्डर में जमा लूँगा। तो उससे क्या हुआ, बी सी ए, बी सी ए वाले ऊपर आ गए, फिर एम सी ए वाले आ गए, फिर पी जी डी सी ए वाले हो गए। तो असेंडिंग ऑर्डर में ये डेटा जम चुका है। अब मैं इसे सेलेक्ट करूँगा। सेलेक्ट करने के बाद सब टोटल पर क्लिक करूँगा। सब टोटल पर क्लिक करने के बाद अब मैं यहाँ पर कोर्स को सेलेक्ट करूँगा। तो यहाँ से देखिए मैंने कोर्स सेलेक्ट कर लिया। तो जो भी टेबल के अंदर आपकी हेडिंग्स थी वो यहाँ पर आपको शो हो जाएंगी। तो यहाँ से मैंने कोर्स सेलेक्ट कर लिया। यूज़ फंक्शन के अंदर मैंने काउंट वाला फंक्शन सेलेक्ट करा क्योंकि मुझे काउंटिंग करनी है, यहाँ से कोर्स की करनी है, इसलिए मैं कोर्स सेलेक्ट रहने दूंगा। उसके बाद ओके कर दूंगा। तो यहाँ पर देखिए कितना अच्छा इसने मुझे करके बता दिया। बीसीए के अंदर जो एडमिशन हुए वो हैं फोर, ठीक है, एमसीए के अंदर दो एडमिशन हुए और पीजीडीसीए के अंदर भी मेरे दो एडमिशन हुए, टोटल एडमिशन आठ हुए। तो ऐसे मुझे पहले ही पता लग गया। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, इसका यूज़ कर सकते हैं। मैंने एक एग्जाम्पल बनाया था जिसके अंदर मैंने काउंट फंक्शन की हेल्प से सेम कोर्सेज को काउंट करवा लिया। तो अब आपको ये देखना है कि आप इस ऑप्शन का यूज़ अपने लिए किस तरह से कर सकते हैं। जब आपको ज़रूरत पड़े तो आप इस ऑप्शन को अपने वाले एग्जाम्पल के साथ यूज़ करके देखना, ठीक है। तो यहाँ पर तो मैंने आपको सिर्फ काउंट फंक्शन चलाकर दिखाया है, तो एक जैसा डाटा यहाँ पर इसने मुझे काउंट करके दे दिया है। ओके फ्रेंड्स, तो अब चलते हैं हम Review Menu के अंदर, यानी रिव्यू टैब के अंदर। तो यहाँ पर मैंने रिव्यू टैब पर क्लिक करा, उसके बाद रिव्यू टैब के जितने भी ऑप्शन थे यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएंगे। यहाँ पर देखिए स्पेलिंग से लेकर ट्रांसलेट तक ये जो आपको ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं ये इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑप्शन नहीं है, आ, फिर भी मैं आपको बेसिक इंट्रोडक्शन दे देता हूँ।
स्पेलिंग वाले इस ऑप्शन का यूज़ करते हुए अगर आपको एक स्पेलिंग में प्रॉब्लम आती है, आप थोड़ा बहुत स्पेलिंग को जानते हैं तो लिखिए, उसके बाद अगर आप करेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप स्पेलिंग से करेक्ट स्पेलिंग चेक कर सकते हैं। रिसर्च से आप किसी भी वर्ड को फाइंड कर सकते हैं, मतलब अगर आपको इंटरनेट से कोई रिसर्च करनी है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। थिसोरस का यूज़ करते हुए आप एक वर्ड से रिलेटेड अन्य वर्ड देख सकते हैं, जैसे कंप्यूटर अगर आप टाइप करते हैं तो उससे रिलेटेड जो जो वर्ड होंगे वो दिखा देगा। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है वो है ट्रांसलेट, और ट्रांसलेट की हेल्प से आप अदर लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट को, जैसे स्पेनिश में, फ्रेंच में, तो आप ट्रांसलेट ऑप्शन का यूज़ अदर लैंग्वेज की अगर नॉलेज रखते हैं तो कर सकते हैं। तो इन ऑप्शन को भी वैसे मैंने बताया है अपने एम एस वर्ड वाले Video में, अगर आप वो Video देखते हैं तब आप इन ऑप्शन का यूज़ करना भी सीख जाएंगे। वैसे आप इनको खुद भी यूज़ करके देख सकते हैं और इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके बाद देखिए यहाँ पर जो नेक्स्ट ऑप्शन है यह है न्यू कमेंट, और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। और इसको समझाने के लिए यहाँ पर मैंने एक फॉर्मेट तैयार किया हुआ है। मान लीजिए जो फॉर्मेट है इसमें जो डेटा है वो किसी तरह की सर्विस को सेल करने का डेटा है। तो यहाँ पर कस्टमर के नाम है या उनके मोबाइल नंबर है और वो इंटरेस्टेड है या नहीं है वो यहाँ पर मेंशन करके रखा हुआ है। अब यहाँ पर कुछ पर्सन हैं जो इंटरेस्टेड तो हैं, बट अभी जब उनको कॉल किया गया है उनने उस समय बोला है कि हमें थोड़ी देर से कॉल करना या इतने बजे कॉल करना या दो दिन बाद कॉल करना। इंटरेस्टेड हैं पर वो अभी पूरी तरह से इंटरेस्टेड नहीं हुए। तो हम अपनी याददाश्त के लिए यहाँ पर कमेंट लगा सकते हैं ताकि हमें पता लग जाए कि कौन ऐसे पर्सन है। देखिए जिनके सामने कमेंट नहीं है तो वो तो इंटरेस्टेड है पूरी तरह से आपकी सर्विस लेने में, ठीक है, वो या तो ले चुके हैं या इंटरेस्टेड हैं। लेकिन जिन्होंने ये बोला है कि हम इंटरेस्टेड तो हैं बट अभी आप थोड़ी देर बाद कॉल लगाना या फिर आप कल कॉल लगाना, हम पूछ कर कंफर्म करके जवाब देंगे। तो जो भी इस तरह के डेटा पर कॉल कर रहा है तो वो देखिए इस तरह से अपने लिए एक फैसिलिटी क्रिएट कर सकता है। जैसे कमल है, इसने यूँ बोला है कि दो दिन बाद हमें कॉल करना, तो जो भी इस डाटा पर कॉल कर रहा है वो यहाँ पर एक कमेंट लगा सकता है कि इंटरेस्टेड है पर अभी ये कन्वर्ट नहीं हुआ है, तो उसके लिए वो यहाँ कमल के सामने कमेंट लगा सकता है। तो कमेंट कैसे लगाते हैं, देखिए कमल पर क्लिक करा और न्यू कमेंट पर क्लिक करा। अब कमल ने क्या बोला है, कमल ने बोला है कि दो दिन बाद कॉल करना, ठीक है, तो यहाँ पर वो कमेंट में लिख सकता है। तो उसने यहाँ पर एक सिंपल कमेंट टाइप कर दिया। ऐसे मान लीजिए मनीष ने भी यही बोला था कि मुझे, जैसे मान लीजिए अभी जो टाइम हो रहा है उसके दो घंटे बाद उसने कॉल करने के लिए बोला है। जिस समय उसको कॉल किया गया है उसके दो घंटे या तीन घंटे बाद उसने कॉल करने के लिए बोला है। वो हो सकता है कार ड्राइव कर रहा हो, तो यहाँ पर मेंशन किया जा सकता है न्यू कमेंट में जाकर। यहाँ पर देखिए मनीष पर एक कमेंट लगा दिया गया है। तो यहाँ पर देखिए इन नाम पर कमेंट लग गया है। जब माउस का पॉइंटर इन नाम पर ले जाया जाएगा तो कमेंट भी शो हो जाएगा और उससे याद आ जाएगा कि इसने बोला था तीन घंटे बाद कॉल करना है, इसने बोला था टू डेज़ बाद कॉल करना है, ठीक है। तो इस तरह से कमेंट लगा सकते हैं। तो ये तो मैं आपको एक एग्जांपल देके समझा रहा हूँ।
आप इसको अपने हिसाब से किसी भी काम के लिए यूज़ कर सकते हैं। कुल मिला के इस तरह का एक बॉक्स बन जाता है, उसमें मैसेज लिखकर आप रख सकते हैं, इसे ही कहते हैं कमेंट लगाना। अब मान लीजिए बहुत सारे कमेंट लगा रखे हैं, सभी कमेंट्स को एक साथ देखना है कि कमेंट कमेंट कहाँ कहाँ लगाए गए थे शीट में। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है शो ऑल कमेंट्स का, तो यहाँ पर सभी कमेंट एक साथ शो हो जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट कमेंट का ऑप्शन है, बहुत सारे कमेंट है तो आप नेक्स्ट कर करके आगे बढ़ सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, देखिए ऐसे दो ही कमेंट थे इसलिए नेक्स्ट पर क्लिक करा तो यहाँ पर रुक गया। डिलीट कमेंट से आप वापस कमेंट को डिलीट कर सकते हैं, एडिट कमेंट से आप कमेंट में एडिटिंग कर सकते हैं। ठीक है, बहुत ही सिंपल सा ऑप्शन था कमेंट और बहुत ही काम का था, काम भी बहुत आता है ये। कमेंट लगाकर आप एक्स्ट्रा मैसेज दे सकते हैं सेल के ऊपर। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप कमेंट का यूज़ कर सकते हैं। और देखिए अगर इस पे कमेंट लगा हुआ था और कमेंट को शो कराकर जो भी बोला गया था उस हिसाब से कॉल कर लिया जाएगा। तो ये मैंने आपको एक एग्जांपल देके समझा दिया कमेंट का यूज़ क्या है। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन आता है, वो है प्रोटेक्ट शीट का। आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप अपनी शीट को यानी इस शीट को, इसके डेटा को देखिए प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो लिखा है ना, आप उसी ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं। और देखिए मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ डिलीट रोज़। देखिए मैंने सिर्फ डिलीट रोज़ सेलेक्ट करा और यहाँ पर जो पासवर्ड है, यहाँ पर लिखा है पासवर्ड, तो मैं यहाँ पर पासवर्ड टू अनप्रोटेक्ट शीट, तो यहाँ पर मैं एक पासवर्ड एंटर कर दूंगा। तो मैंने यहाँ पर one two three four five enter किया और ओके करता हूँ। ठीक है, यहाँ पर फिर से पासवर्ड कन्फर्म करता हूँ और ओके करता हूँ। अब ये होगा कि अगर मैं किसी रो को डिलीट करने की कोशिश करूँगा ना तो रो डिलीट नहीं होगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस पर रखा और डिलीट करने के लिए मैं होम पे जाऊंगा और यहाँ पर देखिए डिलीट का ऑप्शन है और यहाँ पर देखिए ये सारे ऑप्शन जो है डीएक्टिवेट हो चुके हैं। इसका मतलब मैं रो डिलीट नहीं कर सकता। तो अगर वापस से हमें पासवर्ड हटाना है यानी रो को डिलीट करना है तो उसके लिए रिव्यू में जाना है, अनप्रोटेक्ट शीट पर क्लिक करना है, लेकिन पासवर्ड से गुजरना पड़ेगा। तो अगर आप अपने डाटा को प्रोटेक्ट करना चाहते हो, अपनी शीट के डाटा को प्रोटेक्ट करना चाहते हो तो कर सकते हो। जिसको पासवर्ड याद होगा वही रो को डिलीट कर पाएगा, क्योंकि हमने रो पर लगाया है प्रोटेक्शन, इसलिए रो ही डिलीट नहीं होगी। ठीक है, अब हो जाएगी क्योंकि हमने पासवर्ड से अनलॉक कर दिया है। ठीक है, तो यहाँ पर जब आप क्लिक करते हैं प्रोटेक्ट शीट पर तो आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। तो आप यहाँ से जो ऑप्शन सेलेक्ट करके पासवर्ड लगाएंगे ना वही काम नहीं होगा, बाकी सारे काम होंगे। और अगर सारे ऑप्शंस को यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं और फिर पासवर्ड लगाते हैं तो जो भी यहाँ लिखा है ना वो काम नहीं होगा आपकी शीट में। ठीक है, जब तक कि पासवर्ड एंटर नहीं किया जाए यानी शीट को अनलॉक नहीं किया जाए। तो समझ में आ गया आपको प्रोटेक्ट शीट से क्या होता है। एक एग्जांपल मैंने दे दिया, रो डिलीट नहीं हो रही थी, बाकी के ऑप्शंस को आप सेलेक्ट करके देखना, वही काम नहीं होगा जो आपने सेलेक्ट करा होगा। इसके बाद देखिए यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है, वो है प्रोटेक्ट वर्कबुक। इस ऑप्शन की हेल्प से आप अपनी पूरी वर्कबुक को यानी इस एक्सेल शीट को ही प्रोटेक्ट कर सकते हैं। इसमें तो आपको पर्टिकुलर ऑप्शन के द्वारा प्रोटेक्ट करने की फैसिलिटी मिलती है, लेकिन यहाँ पर आप पूरी ही वर्कबुक को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। कैसे? उसके लिए आपको प्रोटेक्ट वर्कबुक पर क्लिक करना है और यहाँ पर पासवर्ड को एंटर कर देना है। तो यहाँ पर मैंने पासवर्ड को एंटर कर दिया, सिंपल पासवर्ड डालता हूँ मैं one two three four five, okay करता हूँ और यहाँ पर फिर से पासवर्ड रिपीट करता हूँ और ओके पर क्लिक करता हूँ।
Now you can see कि मैं यहाँ पर एक तो नई कोई भी शीट ऐड नहीं कर पाऊँगा। देखिए यहाँ पर ये प्लस बटन काम नहीं कर रहा नीचे से नई शीट ऐड करने का। साथ ही आप यहाँ पर देखिएगा कोई भी ऑप्शन काम नहीं कर रहा है, इसके अंदर फॉर्मेट के अंदर कोई भी चेंजेस पॉसिबल नहीं है। कोई भी डेटा देखिए मैं डिलीट नहीं कर सकता, मतलब कुल मिलाकर पूरी तरह से शीट प्रोटेक्ट हो गई है, इसके अंदर कोई चेंजेस नहीं किया जा सकता। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप इस ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। अब वापस से आपको अगर इसे अनप्रोटेक्ट करना है यानी पासवर्ड हटाना है तो उसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करिए, यानी इसी ऑप्शन पे क्लिक करिए प्रोटेक्ट वर्कबुक पर, और जो पासवर्ड आपने एंटर करा था उसे अप्लाई करिए, ओके पर क्लिक करिए। तो देखिए यहाँ पर अब सब कुछ पॉसिबल है, आप नया डाटा भी एंटर कर सकते हैं। बट पहले यहाँ पर एक बार अनप्रोटेक्ट शीट पर भी क्लिक कर लेना, उसके बाद आप कोई भी नया डेटा इसमें ऐड कर पाएंगे, जैसे कि मैंने करके आपको दिखा दिया। ओके फ्रेंड, तो ये थे हमारे Review Menu के कुछ इंपॉर्टेंट ऑप्शन जिसे मैंने आपको बता दिया है। इसके बाद चलते हैं हम View Menu के अंदर। तो यहाँ पर देखिए View Menu के अंदर जैसे हम आते हैं तो हमें फर्स्ट ऑप्शन दिखाई दे रहा है, वो है normal. Normal view by default जो आपको दिखाई दे रहा है ये नॉर्मल व्यू ही है। इसके बाद आता है page break preview. Page break preview पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास जितने भी पेज होंगे वो एक साथ दिखाई दे जाएंगे। जैसे देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, सबसे पहले मैं पेज ब्रेक पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए अभी मैं जूम करता हूँ तो केवल एक पेज ही दिखाई दे रहा है ना, पेज वन। क्यों दिखाई दे रहा है? वापस हम नॉर्मल पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर देखिए एक लाइन आ गई है, यानी इस लाइन के इधर इधर लिखा गया तो वो एक ही पेज में आएगा, यानी इसके इस तरफ लिखा जाएगा तब वो सेकंड पेज माना जाएगा। तो देखिए मैं इसी टेबल की कॉपी करता हूँ और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। तो अब देखना, मैं इसको भी जूम कर देता हूँ, आपको पता लग जाएगा कि देखिए इसका मतलब क्या है। तो यहाँ पर मैं दोबारा आपको क्लिक करके दिखाता हूँ। देखिए दोनों पेज का डाटा एक साथ दिखाई दे रहा है। इस तरह से आप दोनों पेज का डाटा एक साथ देख सकते हैं। ठीक है, सेम आप नीचे भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको नीचे भी एक लाइन मिल जाएगी, यहाँ नीचे आएंगे तो देखिए यानी यहाँ तक ये एक ही पेज है पूरा ऊपर से लेके यहाँ तक। इसके बाद अगर आप नीचे काम करते हैं तो फिर वो नीचे की तरफ आपको नए पेज पे दिखाई देगा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट जो ऑप्शन है यहाँ पर वो है Page layout. Page layout पर क्लिक करके आप अपने पेज का लेआउट देख सकते हैं कि जो भी पेज है आपका उस पर जो डेटा है वो किस तरह का दिखाई दे रहा है, क्या आपका डाटा कहीं कट तो नहीं रहा। प्रिंट निकालने से पहले आप कुछ इस तरह से चेक कर सकते हैं, हेडर वगैरह देख सकते हैं। हेडर यहाँ से आप हेडर भी दे सकते हैं। ठीक है, हेडर में कुछ लिखना चाहे तो यहाँ पर लिख सकते हैं, अपनी शीट का नाम लिख सकते हैं, पेज नंबर दे सकते हैं। तो यहाँ पर आप बहुत कुछ लिख सकते हैं। ठीक है, हेडर ऑप्शन में सेम आप फूटर में भी लिख सकते हैं, फूटर भी मिल जाएगा आपको। नीचे जब आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर देखिए फूटर मिल जाएगा, तो आप फूटर में लिख सकते हैं। तो ये सब आप काम कर सकते हैं। कहाँ पर View Menu में जाएंगे और यहाँ पर आप Page layout ऑप्शन से ये सभी काम कर पाएंगे। तो वापस हम नॉर्मल व्यू पर क्लिक करते हैं। इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है वो है ग्रिड लाइन। तो यहाँ पर आपको ये जो लाइंस दिखाई दे रही हैं एक्सेल की बाय डिफ़ॉल्ट, देखिए रो एंड कॉलम जो है ये सेल है, इनके बीच में आपको लाइंस दिखाई देनी है, ये यहाँ से आ रही है। अगर आप इस पे से सिलेक्शन हटा देते हैं तो देखिए ब्लैंक हो गया, अब लाइंस दिखाई नहीं देंगी। तो अगर आपको लाइंस नहीं देखना है तो आप यहाँ से इस ऑप्शन को हटा दीजिए, लेकिन अच्छा लगता है अगर लाइंस आती है तो। उसके बाद यहाँ पर फार्मूला बार है, अगर इस पे से आप टिक हटा देते हैं तो देखिए फार्मूला बार, इसे कहते हैं फार्मूला बार, जहाँ आपको ये एफ यानी फंक्शन का साइन दिखाई दे रहा है, तो ये फार्मूला बार है। हेडिंग्स है, ये जो आपको कॉलम दिखाई दे रहा है A column, B column, C column, D column, इधर से one two three four five six, तो इसे भी आप हटा सकते हैं हेडिंग्स पर क्लिक करके। देखिए हट गया। चाहे तो आप वापस ला सकते हैं, हेडिंग पर क्लिक करिए वापस आ जाएगा हेडिंग्स पर जैसे आपने क्लिक करा तो। इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर जूम का। इस ऑप्शन से भी आप चाहें तो शीट को जूम कर सकते हैं, या फिर आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल बटन दबाकर माउस के व्हील को आगे बढ़ाएंगे तो जूम हो जाएगा, वापस पीछे करेंगे तो जूम से बाहर आ जाएगा। देखिए इस तरह से आप जूम इन जूम आउट कर सकते हैं। कंट्रोल बटन बस कीबोर्ड से दबा के रखना और माउस का जो व्हील होता है उसे आगे पीछे आप करना, उससे ये जूम इन जूम आउट हो जाएगा। ठीक है, वापस आपको फिट करना है हंड्रेड परसेंट पर क्लिक करिए तो जैसी आपकी शीट नॉर्मल दिखाई देती है हंड्रेड परसेंट पर वैसी ही दिखाई देगी। किसी पर्टिकुलर सिलेक्शन को जूम करना चाहते हैं, जैसे मैंने केवल इतना ही सेलेक्ट कर लिया, इसको जूम करना है तो सेलेक्ट करने के बाद जूम टू सिलेक्शन पर क्लिक करिए, उतना ही डेटा सेलेक्ट होकर जूम हो जाएगा। वापस मैं हंड्रेड परसेंट पर क्लिक करता हूँ। इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन आता है, वो है न्यू विंडो का। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो ये जो डेटा है ना, ये एक नई शीट में कॉपी हो जाएगा ऑटोमेटिक। अगर आप एक शीट का डाटा दूसरी शीट में कॉपी करना चाहते हैं एज ए टेस्ट पूरा, तो जस्ट आप न्यू विंडो पर क्लिक कर दीजिए। देखिए एक और नई शीट यहाँ पर क्रिएट हो गई है। नीचे देखिए, देखिए इस वाली शीट का नाम था एक्सेल ट्यूटोरियल वन, यहाँ पर देखिए एक्सेल ट्यूटोरियल टू, ऑटोमेटिक कॉपी होकर एक नई शीट बन गई और सेम शीट है दोनों। नेक्स्ट ऑप्शन है अरेंज ऑल। तो मान लीजिए आपने एक से ज़्यादा शीट को ओपन कर रखा है, अगर आप सबको एक साथ अरेंज करके देखना चाहते हैं या कंपेयर करना चाहते हैं दोनों का डाटा, तो आप अरेंज ऑल पर क्लिक कर दीजिए, ओके करिए। ठीक है, देखिए दोनों शीट सामने ओपन हो गई है। अब इसमें डाटा आप अलग कर सकते हैं चाहे तो, देखिए आपको मैं बता देता हूँ। अब अगर आपको दोनों में एक साथ काम करना है तो भी कर सकते हैं, और दोनों का डाटा कंपेयर करना है तो सामने दोनों शीट को रख सकते हैं। जैसे मैंने एक यहाँ पर रखा हुआ है, एक यहाँ पर शीट को ओपन करके रखा हुआ है, दोनों का डाटा मैं सामने देख पा रहा हूँ। ठीक है, तो इस ऑप्शन से कुछ ऐसा कर सकते हैं आप। इसके बाद देखिए यहाँ पर जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है फ्रीज पेन्स का। यहाँ पर फ्रीज का मतलब है कि आप किसी भी कॉलम को या किसी भी रो को फ्रीज कर सकते हैं। और कब कर सकते हैं, मान लीजिए मेरी जो ये जो टेबल है काफ़ी बड़ी है, मुझे स्टूडेंट नेम के साथ उनके यहाँ पर जो रिजल्ट है उसे देखना है कि वो पास है या फेल है। तो अगर मैं इधर स्क्रॉल करता हूँ तो इधर देखिए स्टूडेंट के नाम जो है वो दिखना बंद हो गए, यानी स्टूडेंट नेम वाला कॉलम नहीं दिखाई दे रहा। और अब मैं अगर इधर करता हूँ तो रिजल्ट वाला कॉलम नहीं दिखाई दे रहा। तो उस केस में मैं क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ पर स्टूडेंट नेम को फ्रीज कर सकता हूँ, यानी इस कॉलम को फ्रीज कर सकता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, इस कॉलम को फ्रीज करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इससे आगे वाला एक कॉलम सेलेक्ट करना पड़ेगा, यानी रोल नंबर को सेलेक्ट करना पड़ेगा।
फ्रीज तो मुझे इसे करना है, लेकिन सेलेक्ट मुझे रोल नंबर को पड़ेगा, यानी इस कॉलम को मैंने सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद मैंने फ्रीज पेन पर क्लिक करा और यहाँ से देखिए आपको फर्स्ट ऑप्शन दिखाई दे रहा है फ्रीज पेन्स का, इस पर मैं क्लिक कर दूंगा। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए अब मैं स्क्रॉल करता हूँ, जैसे ही मैंने इसको आगे बढ़ाया तो देखिए स्टूडेंट नेम और सीरियल नंबर आगे नहीं बढ़ रहा है। तो अब मैं देखिए रिजल्ट को बड़े ही आराम से इसके साथ कंपेयर करके देख सकता हूँ कि जो ए स्टूडेंट है वो पास है और देखिए सी स्टूडेंट फेल है। पहले क्या हो रहा था, जब मैं इसको आगे बढ़ा रहा तो ये भी हाइड हो रहा था। तो इस तरह से आप किसी भी कॉलम को क्या कर सकते हैं, फ्रीज कर सकते हैं। अब वापस आपको इसको अगर अनफ्रीज करना है तो देखिए यहाँ पर मैं फ्रीज पेन में ही जाऊँगा और यहाँ पर जो मुझे ऑप्शन मिलेगा अनफ्रीज पेन्स का, इस पर मैं क्लिक कर दूंगा। अभी अनफ्रीज हो गया। अनफ्रीज होते ही देखिए ये पूरा एक साथ स्क्रॉल होने लग गया, यानी जब मैं इसे मूव करता हूँ तो देखिए हाइड हो जाता है। तो ये तो हुआ कॉलम को फ्रीज करना, पर अगर चाहें तो आप रो को भी फ्रीज कर सकते हैं। जैसे मुझे मान लीजिए इस वाली रो को फ्रीज करना है, बी वाली को, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, इससे एक आगे वाली सेलेक्ट करूँगा मैं रो को, यानी मैंने सी वाली रो को सेलेक्ट करा। मुझे जिसमें बी वाला नाम है ना, यानी टू वाली रो को मुझे, जिसमें सीरियल नंबर टू है ना, इसको मुझे क्या करना है, फ्रीज करना है। तो मैंने इससे आगे वाली एक रो पर क्लिक कर लिया। इसके बाद मैं फ्रीज पेन में जाऊँगा और यहाँ से देखिए फ्रीज पेन पर क्लिक कर दूंगा, ठीक है। इस पर क्लिक करते ही अब ये फ्रीज हो जाएगी। स्क्रॉल कर रहा हूँ लेकिन ये ए और बी देखिए इसके आगे का डाटा मूव हो रहा है, लेकिन वो दोनों मूव नहीं हो रहे, वो बिल्कुल सामने के सामने है। इस तरह से आप रो को भी फ्रीज कर सकते हैं, ठीक है। वापस अनफ्रीज कर देते हैं। अब अगर मैं देखिए इसको नीचे की ओर स्क्रॉल करता हूँ तो पूरा डाटा मूव होते जा रहा है। इसके बाद देखिए आपको इसके अंदर दो ऑप्शन बाय डिफॉल्ट मिलते हैं। अगर आप फ्रीज टॉप रो पर क्लिक करते हैं तो जो भी पहली रो होगी वो ऑटोमेटिक फ्रीज हो जाएगी। ऐसे अगर फ्रीज फर्स्ट कॉलम पर क्लिक करते हैं तो जो पहला कॉलम होगा ना वो फ्रीज हो जाएगा। तो समझ में आ गया फ्रेंड्स आपको फ्रीज पेन्स का यूज़ काफ़ी यूज़ में आता है। जब शीट काफ़ी बड़ी होती है तो इसे बहुत ज़्यादा यूज़ में लिया जाता है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है स्प्लिट का। जैसे आप स्प्लिट पर क्लिक करते हैं और आप अपनी एक्सेल शीट में जहाँ भी क्लिक करते हैं वहाँ से आपकी शीट अलग हो जाएगी और ये वो वाला पार्ट मूव नहीं करेगा। उसके बाद देखिए आपकी एक्सेल शीट के दो पार्ट हो गए, यानी जो डेटा है वो यहाँ पर भी अलग है और यहाँ पर भी अलग हो गया है। देखिए यही वाला डेटा नीचे भी दिखाई दे रहा है, यहाँ भी दिखाई दे रहा है, तो आपको दोनों तरफ काम करने की फैसिलिटी मिल जाती है। वापस से आप चाहें तो इसे हटा सकते हैं, यहीं पर क्लिक करिए स्प्लिट पर, ये वापस से सही हो जाएगा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है हाइड का। आप पूरी शीट को हाइड कर सकते हैं, यानी डेटा हाइड हो जाएगा, शीट ब्लैंक हो जाएगी। जैसे मैंने हाइड पर क्लिक करा तो देखिए पूरा डेटा हाइड हो चुका है शीट का। वापस अगर आपको लाना है तो अनहाइड पर क्लिक करिए। यहाँ से आप क्या करेंगे, शीट को सेलेक्ट करेंगे, ओके करेंगे तो वापस से आपकी शीट के अंदर का डाटा दिखाई देने लग जाएगा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर स्विच विंडो का। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपने जितनी भी एक्सेल की फाइल ओपन कर रखी होगी सभी यहाँ पर दिखाई दे जाएगी। लेकिन अभी मैंने केवल एक ही एक्सेल की फाइल ओपन कर रखी है, इसलिए यहाँ पर एक ही आ रही है। तो आप यहाँ से विंडोज़ को स्विच कर सकते हैं, ठीक है, अगर एक से ज़्यादा फाइल ओपन है तो। इसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है वो है मैक्रोज। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला ऑप्शन है, बिल्कुल ध्यान से समझना। देखिए मैक्रोज की हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, जो भी आप एक्सेल में काम कर रहे हैं ना उसे रिकॉर्ड कर सकते हैं, और जब आपको सेम काम की दोबारा ज़रूरत पड़े ना तो आपको फिर से करने की ज़रूरत नहीं है। आप जस्ट मैक्रो को रन करिए, वो सभी काम जितना भी टाइम आपने उस पहले वाले काम को करने के लिए लिया था वो केवल एक क्लिक पर आ जाएगा। मान लीजिए आपको पंद्रह मिनट लगे हैं फॉर्मेट को बनाने में, लेकिन उस समय आपने मैक्रो को रिकॉर्ड के लिए ऑन कर दिया था, फिर आपको भले ही चाहे पंद्रह मिनट लगे हो फॉर्मेट को बनाने में, आधा घंटा लगाओ, वो पूरा रिकॉर्ड कर लेगा। उसके बाद अगर आपको सेम फॉर्मेट की ज़रूरत पड़ती है तो जस्ट आपको एक बार क्लिक करना और मैक्रोस को रन करना है, सिर्फ एक सेकंड के अंदर पूरा फॉर्मेट बन जाएगा, भले आपको पहले बनाने में एक घंटा लगाओ। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे करते हैं। यहाँ पर मैंने क्लिक कर लिया है, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पर मैक्रोस पर क्लिक करा, उसके बाद यहाँ पर रिकॉर्ड मैक्रो पर मैंने क्लिक करा। रिकॉर्ड मैक्रो पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर मैक्रो का नाम रख देना है, तो मैं यहाँ मैक्रो का नाम रख देता हूँ डेमो, ठीक है। और उसके बाद मैं यहाँ पर चाहूँ तो शॉर्टकट भी दे सकता हूँ, जैसे मैंने कंट्रोल के साथ मान लो यहाँ पर के दे दिया, तो जैसे मैं कंट्रोल के साथ के दबाऊंगा तो वो जो भी मैंने रिकॉर्ड किया था मैक्रो वो चल जाएगा। चाहे तो आप मैनुअली भी चला सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने कंट्रोल के इसका शॉर्टकट दे दिया। यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। देखिए अगर आप जो आपने मैक्रोज रिकॉर्ड करा है उसे आप किसी भी शीट के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ से आप पर्सनल मैक्रोज वर्कबुक रख लीजिए। डिस्क्रिप्शन में आप उस मैक्रोज के बारे में लिख सकते हैं, थोड़ा सा आपको याद रह जाएगा कि क्यों बनाया था आपने मैक्रो, ठीक है, वो आप लिख लेना अगर आप बना रहे होंगे जब। उसके बाद ओके कर देना। तो अब आप देखें यहाँ पर रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो चुकी है, यहाँ पर रेडी लिखा आ गया है। अब आपको जो भी फॉर्मेट बनाना है आप वो फॉर्मेट बना सकते हैं। तो चलिए मैं एक फॉर्मेट बनाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, पहले इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से एक छोटा सा फॉर्मेट बना लेता हूँ। देखिए आपके सामने ही बना रहा हूँ, ठीक है। थोड़ा सा जूम भी कर देता हूँ। यहाँ पर मैं नाम दे देता हूँ, इसके बाद मैंने दे दिया class, roll number, age, mobile, ठीक है। और इसको येलो कलर दे देता हूँ, बोल्ड कर देता हूँ, सेंटर अलाइनमेंट कर देता हूँ। अब देखिए मान लीजिए तो मैंने छोटा सा फॉर्मेट बनाया और जल्दी से बना दिया। अब ये बहुत बड़ा फॉर्मेट होता और मुझे काफ़ी टाइम लगा होता तो भी मैक्रोस तो रिकॉर्ड कर रहा है, बैकग्राउंड में मैक्रोस इस काम को रिकॉर्ड कर रहा है, ठीक है। फिर मैंने यहाँ पर लास्ट में ऐसे रोक दिया, यहाँ पर बस बस क्लिक कर दिया, मेरा काम खत्म हो गया। आप भी ऐसे क्लिक कर देना जब आपका फॉर्मेट बन जाए। फिर आप क्या करना, व्यू मेन्यू में जाना और मैक्रोज में जाकर आप यहाँ से भी स्टॉप कर सकते हो, चाहे तो नीचे से भी कर सकते हैं। मैं यहाँ से स्टॉप कर देता हूँ, स्टॉप हो गया मैक्रोज। अब मुझे इसी फॉर्मेट को किसी दूसरी शीट पर बनाना है और ये काफ़ी बड़ा फॉर्मेट है। मान लीजिए मेरे को बहुत टाइम लगा इसे बनाने में और ये काफ़ी बड़ा फॉर्मेट मैंने बनाया होता तो एक सेकंड में बन जाएगा। अब ये दूसरी शीट पर गया मैं, देखिए यहाँ पर शीट फोर ले ली मैंने, नीचे आप देख पा रहे हो तो जूम कर लिया थोड़ा सा। अब मैं मैक्रोज में जाऊँगा और जो मैक्रोज अभी मैंने रिकॉर्ड करा है उसे व्यू मैक्रोज पे जाके मैक्रोज को नाम क्या दिया था मैंने यहाँ पर, देखिए पर्सनल दिया था ना, पर्सनल जो भी अभी मैंने सेलेक्ट करा था और डेमो नाम रखा था मैंने मैक्रो का, ठीक है।
और यहाँ से मैं रन कर दूंगा। रन करते ही आप देखिए ऑटोमेटिक वो फॉर्मेट बन गया केवल एक क्लिक पर। तो देखिए मैक्रोस की हेल्प से एक सेकंड से भी कम समय के अंदर यहाँ पर ये फॉर्मेट बन गया है। तो इस तरह से आप मैक्रोस को रिकॉर्ड कर सकते हैं। रिकॉर्डिंग के दौरान आप इसमें डेटा एंटर करिए, जो चाहे वो करना चाहे वो कर लीजिए। उसके बाद आप मैक्रोस को स्टॉप कर दीजिए और जब आपको रन करने की ज़रूरत पड़े, जहाँ भी ज़रूरत पड़े वहाँ रन कर दीजिए, आपका पूरा फॉर्मेट एज इट इज़ आ जाएगा। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल और दिखाता हूँ मैक्रोस का। देखिए फॉर्मूला शीट है अपनी, जिस पे अपन ने फॉर्मूला मेन्यूज़ के अंदर फॉर्मूला को यूज़ करना सीखा था। ये वाली शीट है, इसमें काफ़ी सारे फॉर्मूले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए नीचे जाता हूँ मैं स्क्रॉल करके, तो यहाँ पर मुझे एक फॉर्मूला मिलेगा और ये फॉर्मूला है सम इफ फॉर्मूला. मुझे इस फॉर्मूले पर शुरुआत से आने की ज़रूरत है, बार बार मुझे इस फॉर्मूले पर आना पड़ता है। ये मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ। मान लीजिए आपके पास एक ऐसी शीट है जिसके अंदर नीचे तक काफ़ी सारा डाटा है, आपको किसी पर्टिकुलर सेल पर जाना है या किसी कॉलम में जाना है तो आप मैक्रोस की हेल्प से भी डायरेक्ट जा सकते हैं। कैसे, मैं आपको यहाँ पर जाकर बता देता हूँ, ठीक है। मैं क्या करूँगा, पहले तो शुरुआत में चला जाऊँगा। मुझे शुरुआत से कहाँ आना है, यहाँ आना है, तो मैं शीट के बिल्कुल शुरू में चला गया। देखिए यहाँ आ गया। यहाँ आने के बाद मैं इंसर्ट में जाके एक शेप बना दूंगा कोई भी, जैसे मैं एक बटन बना देता हूँ सिंपल सा, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, मैं मैक्रोस को रिकॉर्ड करूँगा। मैं यहाँ से कहाँ जाऊँगा, वहाँ पर, पर उससे पहले मैं मैक्रोस को ऑन कर लूँगा, क्योंकि मैं जाऊँगा ना तो उस समय मैक्रोस भी रिकॉर्ड होना चाहिए। तो देखिए मैंने यहाँ से मैक्रोस में गया, रिकॉर्ड मैक्रो पर क्लिक किया, ठीक है। नाम दे देता हूँ मैं यहाँ पर इसको कोई भी, जैसे मैं इसका नाम रख देता हूँ डेमो टू, ओके कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं नीचे जाता हूँ, उस फॉर्मूले तक गया, मैं यहाँ पर आ गया और यहाँ आके बस मैं क्लिक कर दूंगा यहाँ पर, ठीक है। और मैं मैक्रोस को स्टॉप कर दूंगा, इतना ही करना था मुझे। आप देखिए क्या करूँगा, वापस शुरुआत में जाऊँगा और इस बटन को सेलेक्ट करके राइट क्लिक करूँगा। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा हमें असाइन मैक्रो, दिख रहा है आपको, इस पर मैं क्लिक कर दूंगा असाइन मैक्रो पर। इस पर क्लिक करने के बाद जो भी मैंने मैक्रो का नाम रखा था वही मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लूँगा इस बटन के लिए। तो यहाँ पर सारे मैक्रो के नाम आ जाएंगे, बट आप यहाँ से वही सेलेक्ट करना जो आपने रिकॉर्ड करते समय नाम दिया था। तो यहाँ पर हमने क्या नाम दिया था, डेमो टू, तो यहाँ से हम डेमो टू को सेलेक्ट कर लेंगे, ओके कर दिया, सेलेक्ट हो गया। अब देखिए बेनिफिट क्या है, हमें उस फॉर्मूले पे जाना है, हम जस्ट इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे इस बटन पर क्लिक करेंगे ना तो देखिए यहाँ पर आ गया ना मैं ऑटोमेटिक। तो शुरुआत से मैं कहाँ पर जंप कर पा रहा हूँ, इस पर। तो ये किसकी हेल्प से फटाफट हो गया है, मैक्रोज की हेल्प से। तो अगर आपकी शीट भी काफ़ी बड़ी है, आपको बार बार किसी पर्टिकुलर जगह पर जाने की ज़रूरत पड़ती है शुरुआत से या कहीं से भी, तो आप मैक्रोज को रिकॉर्ड कर लीजिए और अलग अलग जगह पर बटन बना दीजिए, आप पूरी शीट में मूव कर पाएंगे कहीं से भी कहीं पर, ठीक है। बस आपको मैक्रोज रिकॉर्ड करना है और ऐसे डिफाइन कर देना है बटन के ऊपर। अब देखिए फ्रेंड, मैं आपको एक्सेल के अंदर कुछ बेसिक टिप्स देता हूँ। जैसे मान लीजिए आपको कहीं पर ऐसे लिखना है, जैसे आपने लिखा ट्वेंटी रुपीज़, तो रुपीज़ के लिए अगर आप ऐसे आर एस लिखना चाहते हैं यहाँ पर आपने लिखा थर्टी रुपीज़ और रुपीज़ के लिए आप यहाँ पर आर एस ऐसे लिखना चाहते हैं, ठीक है। भले आप यहाँ पर स्पेस दे दीजिए, ठीक है, यहाँ पर भी मैंने स्पेस दे दिया। अब अगर आप यहाँ पर इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं ट्वेंटी और थर्टी को, तो देखिए मल्टीप्लाई नहीं होगा। यहाँ पर मैंने क्लिक करा, इंटू का साइन लगाया, यहाँ पर क्लिक करा, ठीक है, और एंटर करता हूँ तो देखिए यहाँ पर कुछ भी आउटपुट नहीं आया। क्यों? क्योंकि अल्फ़ाबेट भी मिक्स हो गया है, तो टेक्स्ट के साथ करेक्टर मिक्स हो गया तो कैलकुलेशन पॉसिबल नहीं है। तो अगर आप ऐसे शो करना चाहते हैं, ये देखिए ऐसे आर एस लिखना चाहते हैं, यानी टेक्स्ट भी लिखना चाहते हैं, अब आर एस की जगह कुछ भी हो सकता है। यहाँ पर देखिए मैं आपको लिख कर दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए आपको लिखना है टू यूनिट ऐसे लिखना है आपको, या फिर आपको लिखना है ट्वेंटी के जी ये लिखना है आपको। यहाँ आपको लिखना है one zero two four G B, ठीक है, ये आपको कैलकुलेट करना है। तो इस तरह से अगर आपको लिखना है, या फिर आपको इंडियन रुपीज़ का साइन लगाना है, जैसे मैंने लगाया है यहाँ पर, और आपको यहाँ पर लिखना है फिर टू थाउजेंड रुपीज़ टू थाउजेंड। तो ये सब कब पॉसिबल है, और इन पर कैलकुलेशन भी अगर आपको करनी हो तो कैसे करेंगे। देखिए अभी ये लिखा हुआ तो दिखाई दे रहा है बट कैलकुलेशन पॉसिबल नहीं है। जैसे मैं थ्री यूनिट से मल्टीप्लाई करूँगा या ऐड कर दूंगा, कुछ भी करूँगा बट होगा नहीं। ऐसे मैंने यहाँ पर ट्वेंटी के जी को टू से मल्टीप्लाई करना चाहा तो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। ऐसे मैंने अगर यहाँ पर इसको हटा देता हूँ, टू से मल्टीप्लाई करा तो ये नहीं होगा। ऐसे मैं यहाँ पर रुपीज़ का साइन लगाता हूँ पहले, और यहाँ पर मैंने टू थाउजेंड लिखा, और यहाँ पर फिर मैं फिर से मैंने रुपीज़ का साइन लगाया, और यहाँ पर मैंने थ्री थाउजेंड लिखा, और यहाँ पर मैं एडिशन करूँगा तो नहीं होगा, ठीक है। तो पहले मैंने यहाँ पर मल्टीप्लाई करा था, नहीं हुआ था। ऐसे मैं यहाँ पर मल्टीप्लाई करूँगा नहीं होगा, यहाँ पर भी नहीं होगा, यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ भी नहीं होगा, क्योंकि इन सभी के साथ क्या है, अल्फ़ाबेट मिक्स है, और अल्फ़ाबेट के साथ अगर नंबर है तो नंबर काम नहीं करेंगे, ठीक है, अल्फ़ाबेट पर कैलकुलेशन पॉसिबल नहीं है। तो कैसे करेंगे इनके साथ हम अल्फ़ाबेट को ऐड और कैलकुलेशन भी पॉसिबल हो पाए, तो उसके लिए देखिए सबसे पहले तो मैं आपको ट्वेंटी रुपीज़ लिख कर दिखाता हूँ कैसे लिखेंगे। तो मैं यहाँ पर पहले राइट क्लिक करूँगा, इसको तो हटा दूंगा मैं। देखिए यहाँ पर जो आर एस लिखा है ना, इसको हटा देता हूँ यहाँ से, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऑटोमेटिक वो तो आ जाएगा अपने आप। ऐसे में यहाँ पर ये लिखा है मैंने आर एस, इसको हटा देता हूँ। यहाँ पर मैंने राइट क्लिक करा, राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर जाऊँगा मैं फॉर्मेट सेल्स के अंदर। फॉर्मेट सेल्स पर मैंने क्लिक करा, इसके बाद यहाँ पर मैं जाऊँगा कस्टम के अंदर। कस्टम के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ जीरो दिखाई दे रहा है, यहाँ से आप जीरो सेलेक्ट कर लेना। जीरो के बाद अगर आपको नंबर के बाद कुछ अल्फ़ाबेट लिखना हो तो फिर आप जीरो के बाद स्पेस दें, डबल इन्वर्टेड कोमा में आपको जो लिखना है ना वो लिख दें। तो अपन को क्या लिखना है, आर एस, तो अपन ने यहाँ पर आर एस लिख दिया, डबल इन्वर्टेड कोमा अपन ने बंद कर दिया, ठीक है, ओके कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पर ट्वेंटी रुपीज़ यानी आर एस आ गया है। अगर आर एस लिखना हो तो सिंबल लगाना है तो भी कुछ ऐसे ही करना पड़ेगा। अब देखिए यहाँ पर भी लगाना है तो यहाँ पर भी हम राइट क्लिक करते हैं और यहाँ पर जाएंगे हम किस में, फॉर्मेट सेल में। यहाँ से हम कस्टम, कस्टम से हम जीरो सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर स्पेस देंगे, डबल इन्वर्टेड कोमा के अंदर हम लिख देंगे आर एस और ओके कर देंगे। ठीक है, अब देखिए मैं यहाँ पर मल्टीप्लाई करके दिखाता हूँ। इक्वल लगाया, इसको मल्टीप्लाई किया, इससे एंटर किया तो देखिए आ गया 600। ऐसे यहाँ पर भी सेम करना है। अब तो आपको समझ में आ गया, यूनिट लिखना है तो आप कहाँ लिखेंगे, राइट क्लिक, ठीक है, और यहाँ पर जाएंगे आप फॉर्मेट सेल में, यहाँ से आप कस्टम पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आप जीरो सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर देखिए यूनिट लिखा है ना, तो आपको तो जीरो के बाद स्पेस देकर और डबल इन्वर्टेड कोमा में यूनिट लिख देना है। अब आपको कोई भी टेक्स्ट लिखना हो नंबर के साथ तो ऐसे लिखेंगे तभी उस पर कैलकुलेशन हो पाएगी। मैं आपको यहाँ पर और करके दिखा देता हूँ, जहाँ पर ये रुपीज़ का साइन लगा है ना, यहाँ पर और मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो पहले मैंने रुपीज़ का साइन कॉपी कर लिया। देखिए आप रुपीज़ का साइन गूगल पर जाकर लिखिए इंडियन रुपीज़, तो आपके सामने रुपीज़ का साइन कहीं ना कहीं आ जाएगा। साइड में देखिएगा, आप कहीं भी देखिएगा आपको रुपीज़ का साइन अगर दिखाई दे जाए किसी भी वेबसाइट पे, आप वहाँ से कॉपी कर लेना, ठीक है। फिर आप पेस्ट तो कर ही सकते हैं यहाँ पर आके। तो यहाँ से पहले तो मैं डिलीट कर देता हूँ। अब देखिए मैं यहाँ पर जो भी डाटा एंटर करूँ उसके साथ रुपीज़ का साइन ऐड हो जाए, तो राइट क्लिक करूँ और यहाँ पर मैं जाऊँगा फॉर्मेट सेल में और यहाँ से कस्टम, कस्टम में यहाँ पर जीरो, और अब मुझे पहले चाहिए रुपीज़ का साइन, तो जीरो से पहले डबल इन्वर्टेड कॉमा लगाकर उसमें मैं पेस्ट कर दूंगा रुपीज़ का साइन जो मैंने इंटरनेट से गूगल से कॉपी करा था। फिर उसके बाद मैंने स्पेस दिया, उसके बाद ओके कर दिया। तो यहाँ पर जब मैं नंबर डालूंगा, जैसे मैंने यहाँ 5000 लिखा तो ऑटोमेटिक उसके आगे रुपीज़ का साइन आ जाएगा, रुपीज़ 5000। आगे आपको समझ में? तो इस तरह से जब आप लिखेंगे, यानी आपको अगर नंबर के साथ टेक्स्ट लिखना है तो आप इस तरह से लिख सकते हैं, तभी कैलकुलेशन पॉसिबल हो पाएगी। अदरवाइज नंबर के साथ अगर टेक्स्ट नॉर्मल तरीके से लिखा है तो कैलकुलेशन पॉसिबल नहीं हो पाएगी। तो ये एक छोटी सी एक्स्ट्रा टिप्स थी जो मैंने आपको दे दी है, ठीक है। ओके फ्रेंड्स, तो यह था एक्सेल का कंप्लीट Video ट्यूटोरियल। आपको ये Video कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। साथ ही आप मेरे द्वारा बनाए गए माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के अदर सॉफ्टवेयर जैसे M S Word, M S PowerPoint, M S Access और एम एस आउटलुक के भी कंप्लीट Video ट्यूटोरियल देख सकते हैं। मैं आपको इन सभी वीडियोस के लिंक इस Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ओके फ्रेंड्स, तो मैं मिलता हूं आपको ऐसे ही किसी एक और नए Video में। Thanks for watching.